सुरेंद्र मोहन पाठक। बीस लाख का बकरा। थ्रिलर। फर्स्ट एडिशन 1988। डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल्स साइंस की साउंड्स सुनाई देते होंगे, जैसे कि वर्टिकल बार, प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स है, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्ट्रिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। तो आइए सुनते हैं बीस लाख का बकरा थ्रिलर, सुरेंद्र मोहन पाठक। वे ब्लैकमेल के खेल के शातिर खिलाड़ी थे और न जाने कितने ही शिकारों को बकरा बना चुके थे, लेकिन ये उनकी बदकिस्मती थी कि उनका नवीनतम बकरा राणा हालत से घबराकर हथियार डालने वाला शख्स नहीं था। अर्थात आखिरकार एक बकरा बेकाबू होकर खुद शिकारियों पर ही सींग चलाने का ख्वाहिशमंद हो उठा था। चैप्टर एक। दादर मेन रोड पर स्थित उस इमारत का ग्राउंड फ्लोर का फ्लैट एक गैरेज से जुड़ा हुआ था, जिसमें ले जाकर रणबीर राणा ने अपनी कॉन्टेस कार खड़ी की। फ्लैट में गैरेज के रास्ते दाखिल होना उसे बहुत सुरक्षित लगता था। उसने कार से निकलकर गैरेज के पिछवाड़े के एक बंद दरवाजे को चाबी लगाकर खोला। खुला दरवाजा लांघकर उसने किचन में कदम रखा और अपने पीछे दरवाजा बंद कर लिया। उसने किचन का भीतर की ओर का दरवाजा खोला और आवाज लगाई, सीमा। जवाब नदारद। रणबीर राणा की पेशानी पर बल पड़ गए। साधारणतया जब वह वहां कदम रखता था तो वातावरण में उत्तेजक पाश्चात्य संगीत की स्वर लहरियां तैर रही होती थीं। हर तरफ सीमा के नौजवान जिस्म की सोंधी सोंधी खुशबू फैली होती थी और खुद सीमा उसके पसंदीदा जाम के साथ उसका स्वागत करती थी। उस रोज ऐसा कुछ न था जबकि हमेशा की तरह सीमा को उसके वहां आगमन की खबर थी। जरूर वह अपनी सजधज में लगी हुई थी।
रणबीर राणा के होठों पर एक मुस्कराहट खेल गई और उसकी आँखों में गुलाबी डोरे तैर गए। बीस साल की अत्यंत रूपवती युवती सीमा उसकी रखैल थी और वह फ्लैट उनका प्रेम घरौंदा था। किचन के एक रैक पर से उसने एक गिलास और ओल्ड स्मगलर की एक बोतल बरामद की। उसने रेफ्रिजरेटर में से बर्फ और सोडा निकाला और आने वाले वक्त की रंगीनियों की कल्पना करते हुए अपने लिए एक जाम तैयार किया। पहला घूंट पीते ही उसके चेहरे पर तृप्ति के भाव आए। रेफ्रिजरेटर के ऊपर एक टेलीफोन रखा हुआ था। उसने फोन उठा लिया और चैम्बूर के इलाके में स्थित बिजली के उपकरण बनाने वाली अपनी फैक्ट्री में अपने वर्क्स मैनेजर तेंदुलकर को फोन किया। मैं अभी भी होटल में ही हूँ, वह अपने वर्क्स मैनेजर से बोला, कॉन्फ्रेंस अभी भी जारी है। ऊपर से लंच हैवी हो गया था। ढेर सारा लोबस्टर मसाला, साथ में चार पांच ड्रिंक, ऊपर से कॉन्फ्रेंस की चकचक। मैं समझ गया, तेंदुलकर की हल्की सी हंसी सुनाई दी, आपकी फैक्ट्री लौटकर आने की मर्जी नहीं है। हाँ, लेकिन अगर मेरा कोई फोन आए तो बराए मेहरबानी यही कहना कि मैं फैक्ट्री में ही कहीं हूँ। आप फोन करने वाले को थोड़ी देर में रिंग कर लेंगे। हाँ, मैं तुम्हें फिर फोन करूंगा। संबंध विच्छेद करके उसने बंबई के दूसरे सिरे कोलाबा पर स्थित अपनी कोठी पर फोन किया। जैसा कि अपेक्षित था, फोन उसकी बीवी ने उठाया। रश्मि, मैं बोल रहा हूं। नहीं, होटल से नहीं, फैक्ट्री से। कॉन्फ्रेंस टाइम पर खत्म हो गई थी, अभी लौटा हूं फैक्ट्री में। रश्मि, यहाँ एक मशीन में मेजर ब्रेकडाउन हो गया है जिसकी मरम्मत के लिए मुझे तेंदुलकर के साथ रुकना पड़ेगा, इसलिए आज रात शायद मैं घर न लौट पाऊं। मैं मशीन के सिरहाने हैंगर में होऊंगा, इसलिए अगर तुमने यहाँ फोन किया तो मुझे खबर नहीं लगेगी। बहरहाल फोन जो भी उठाए तुम उसे मैसेज दे देना। मैं बाद में तुम्हें वापस फोन कर लूंगा। ओके, अच्छा, मैं बंद करता हूँ। उसने फोन रख दिया, अपना जाम खत्म किया और किचन से निकलकर फ्लैट के बड़े फिल्मी अंदाज से सजे हुए ड्राइंग रूम में पहुंचा। ड्राइंग रूम खाली था। पीछे बेडरूम था जिसके अधखुले दरवाजे में से उसे वहां बिछे शहंशाही डबल बेड का एक भाग दिखाई दे रहा था। सीमा, उसने आवाज लगाई, अरे भाई कहाँ हो? कोई उत्तर न मिला। रणबीर राणा के चेहरे पर उलझन के भाव आए।
क्या बात थी? कहाँ थी सीमा? वह फ्लैट में थी भी या नहीं? और इमारत का सन्नाटा उसे अजीब सा क्यों लग रहा था? चेहरे पर पूर्ववत उलझन के भाव लिए वह बेडरूम के दरवाजे पर पहुँचा। उसने दरवाजे को धक्का दिया और न जाने क्यों तनिक हिचकते हुए भीतर कदम रखा। भीतर कोई बत्ती नहीं जल रही थी, लेकिन फिर भी वहाँ पर्याप्त रोशनी थी। रोशनी का साधन एक ओर पड़े कलर टीवी की स्क्रीन थी जिस पर उस घड़ी कोई वीडियो फ़िल्म चल रही थी। अजीब बात थी। वीडियो चल रहा था लेकिन कमरा खाली था। तभी एकाएक उसे एहसास हुआ कि कमरा खाली नहीं था। अपने पीछे हुई हल्की सी आहट सुनकर वह वापस घूमा तो उसने पाया कि उसके पीछे दरवाजे के दाएँ बाएँ दो आदमी खड़े थे। दोनों के चेहरे नकाबों से ढके हुए थे। एक के हाथ में एक रिवाल्वर थी और उसका रुख राणा की तरफ़ था। बैठ जा, सेठ, रिवाल्वर वाला बोला, ये सिनेमा अन तेरे वास्ते ही शुरू किएला है। राणा का सांस सूखने लगा। उसकी व्याकुल निगाह कभी रिवाल्वर पर तो कभी उसके मालिक के नकाब से ढके चेहरे पर तो कभी उसके साथी पर फिरने लगी। उसका साथी अपेक्षाकृत पतला और लंबा आदमी था और उसके हिप्पीनुमा लंबे बाल उसकी नकाब के नीचे से गर्दन पर बिखरे दिखाई दे रहे थे। कौन हो तुम लोग? वह रुधे स्वर में बोला, सी, सीमा कहाँ है? सवाल जवाब बाद में, सेठ। रिवाल्वर वाला बोला, पहले सिनेमा देख। मैं कोई सेठवेठ नहीं हूँ। राणा हिम्मत करके बोला, मैं तो कोई वांदा नहीं, हमेरा बकरा तो है, लेकिन जास्ती बात नहीं माँगता। रिवाल्वर वाला घुड़क कर बोला। वह लंबे डग भरता हुआ राणा के करीब पहुँचा और उसने उसे जबरन टीवी के सामने पड़ी एक सोफा चेयर पर धकेल दिया, मुंडी उधर बक्से की तरफ। तेरा अपना पिक्चर चलेला है, गौर से देख। मेरी पिक्चर? हाँ, तेरा और तेरी छोकरी का। देख। तभी टीवी स्क्रीन पर राणा को अपनी सूरत अपनी तरफ झांकती दिखाई दी। उसी क्षण उसने महसूस किया कि टीवी के पीछे खिड़की के करीब एक तीसरा नकाबपोश भी खड़ा था। स्क्रीन की चमक की वजह से पीछे खड़ा वह नकाबपोश पहले उसे दिखाई नहीं दिया था। किसी अज्ञात आशंका से राणा का दिल लर्जने लगा। आसार अच्छे नहीं थे। आसार यकीनन अच्छे नहीं थे।
स्क्रीन पर उसने स्वयं को समुद्र तट पर मात्र अंडरवियर पहने लेटे पाया। फिर कैमरा तनिक पैन हुआ तो स्क्रीन पर एक बहुत ही संक्षिप्त बिकिनी स्विम सूट पहने सीमा प्रकट हुई। कैमरा लांग शॉट में पहुँचा, सीमा ने करवट बदली और वह एकदम उसके ऊपर लेट गई। दोना वाला बीच, गोवा। रिवाल्वर वाले मवाली की आवाज आई, जुलाई सत्रह से जुलाई इक्कीस तक। साला बीवी को बोला, बिजनेस वास्ते दिल्ली जाने का है। पट्टा पहुँच गया गोवा। क्या बढ़िया बिजनेस होएला है मानसून का मौसम में। क्या? स्क्रीन पर राणा और सीमा गुत्थम गुत्था होते दिखाए जाते रहे। छोकरी शानदार है, लंबे बालों वाला नकाबपोश बड़े हसरत भरे स्वर में बोला, कैसी भारी छातियाँ हैं तरबूज की माफिक। वैसे ही भारी कूल्हे हैं घड़े जैसे। पर कमर बहुत पतली है। बहुत ज्यादा पतली है। मेरे को तो लगता है कि दो झटके ज्यास्ती लगे कि कमर टूटी। दो टुकड़े खलास। वह बड़े अश्लील भाव से हंसा। अबे हलकट। रिवाल्वर वाला बोला, साले, ऐसी हाई क्लास छोकरी को कहीं फारस रोड की बीस रुपया वाली बाई की माफिक हैंडल करना माँगता है। ऐसी बाइयों को हैंडल करने का तरीका होता है, और देख, अपना सेठ कितना बरोबर जानता है वो तरीका। क्यों सेठ? राणा के मुँह से बोल न फूटा। ऐसा और कितना छोकरी हैंडल किएला है, सेठ। तुम्हेरी अपनी लड़की भी तो इतनी ही उम्र की है न। खबरदार राणा बिफरा। नहीं है तो होने वाली होएगा। खबरदार जो। अरे क्या खबरदार? साला नारी उद्धार समिति को चंदा देता है। खुद कितना बढ़िया उद्धार कर रहा है छोकरी का। राणा ने जोर से थूक निगली, उसने बेबसी से गर्दन हिलाई और फिर स्क्रीन की तरफ देखने लगा। स्क्रीन पर दर्शाए गए बीच के पृष्ठभाग में कई काटेज थे, जिनमें से एक की तरफ वे उठकर जाते दिखाई दे रहे थे। वे काटेज में दाखिल हुए तो स्क्रीन पर काटेज के दरवाजे का क्लोज अप उभरा और दरवाजे पर लगा पीतल का अंक सात पूरी स्क्रीन पर दिखाई दिया। राणा सहम गया। अब क्या स्क्रीन पर वह सब कुछ भी आने वाला था जो कि काटेज के बंद दरवाजे के पीछे उसमें और सीमा में हुआ था।
लेकिन ऐसा न हुआ। शॉर्टकट के साथ सीन तब्दील हुआ। अब शानदार सूट पहने राणा और एक सल में सितारों जड़ा गाउन पहने सीमा एक अत्यंत वैभवशाली रेस्टोरेंट में दाखिल होते दिखाई दिए। Hotel Mandvi, Panjim, blue room. Rana ने जोर से थूक निगली। उसी प्रकार टीवी स्क्रीन पर सीमा के साथ उसकी तफरीह की दस्तावेज के तौर पर सीन पर सीन उभरते रहे। कई दृश्यों में उसे सीमा का चुंबन लेते या उसके जिस्म के किसी नाजुक खम पर हाथ फेरते जूम की सहायता से क्लोज अप में दिखाया गया। अंत में स्क्रीन पर उसी बेडरूम का दृश्य उभरा जिसमें कि वह उस घड़ी मौजूद था। सेठ रिवाल्वर वाला बोला, अब तुम्हेरी इस फिल्म का क्लाइमैक्स आयला है। पहले पलंग के पहलू में एक एक करके अपने जिस्म से कपड़े अलग करती सीमा प्रकट हुई। फिर वह पलंग पर चढ़ी और बड़े चुहल भरे अंदाज से राणा को निर्वसन करने लगी। फिर दो मादरजात नंगे जिस्म पलंग पर गुत्थम गुत्था। तीनों मवालियों की बेडरूम में गूंजती हंसी। राणा खौफजदा और पसीने से सरोबार। फिर फिल्म खत्म। एक मवाली ने आगे बढ़कर टीवी बंद किया, वीडियो से कैसेट निकालकर अपने अधिकार में किया और बेडरूम की एक खिड़की पर पड़ा पर्दा केवल इतना हटा दिया कि वहां हल्की सी रोशनी हो जाए। क्या सोचेला है सेठ? रिवाल्वर वाला बोला। राणा ने उत्तर न दिया। हमारा सेठ सोच रहा है। खिड़की के करीब खड़ा नकाबपोश बोला कि यहाँ की इतनी कम रोशनी में वीडियो फिल्म कैसे बन गई। मुंह से कुछ बोला, लेकिन हकीकतन जो बेशुमार बातें वह सोच रहा था उनमें से एक वह भी थी। सेठ अपना बकरा है। रिवाल्वर वाला बोला, बताने में क्या वांदा है। सेठ फिल्म पहले मूवी कैमरे से बनायला है, उसके बाद उसे वीडियो पर ट्रांसफर किएला है। सीमा भी तुम लोगों में शामिल है। राणा पूछे बिना न रह सका। फुल नहीं तो थोड़ा बहुत तो होएगा ही, वरना इधर तुम्हारे लव नेस्ट के बेडरूम में शूटिंग कैसे होने का था। अब वो कहाँ है? इधर नहीं है। कहाँ गई? गई कहीं। पीछू हमेरे को इतना अच्छा प्रोग्राम करने को छोड़कर उसको इधर से जाना तो मांगता ही था। तुम चाहते क्या हो? लोग रिवाल्वर वाला जोर से हंसा, कैसा बच्चा लोग की माफिक पूछता है कि हमेरे को क्या मांगता है। अरे रोकड़ा मांगता है, क्या मांगता है?
काहे का रोकड़ा? तुम्हेरी सर्विस का रोकड़ा जो यह वीडियो टेप तुम्हेरे को बेच कर अपुन करेगा। तुम लोग मुझे ब्लैकमेल करना चाहते हो। ब्लैक और मेल तो अपुन को मालूम नहीं बाप, पर अपुन को यह जरूर मालूम है कि अपुन तेरे को ये वीडियो टेप बेचना मांगता है। कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। तेरे को राजी से ये टेप खरीदना मांगता है तो ठीक, नहीं मांगता तो भी ठीक। मैं न खरीदूं तो तुम क्यों करोगे? तो ऐसा एक टेप तुम्हेरी बीवी को प्रेजेंट में पहुंचेगा, एक तुम्हेरी फैक्ट्री के स्टाफ के वास्ते, एक नारी सुधार समिति के चीफ के वास्ते जिसका कि तू जिगरी है, एक हॉस्टल में पढ़ती तुम्हेरी बेटी के वास्ते, तुम्हेरी बेटी को तो हो यह टेप दिखाने अपुन खुद पूना जाएगा। बहुत खुश जाएगा वो अपने डैडी की हीरो के रोल वाली फिल्म देखकर। कितने साल की है तुम्हारी बिटिया? पंद्रह की या सोलह की? शट अप। रिवाल्वर वाले मवाली ने जोर से अट्टाहास किया। क्या कीमत चाहते हो तुम इसकी? राणा कठिन स्वर में बोला। जास्ती नहीं, बहुत कम। अपुन को लालच बिल्कुल नहीं है। कीमत बोलो। बीस लाख। सिर्फ बस। पागल हुए हो इस फिल्म के लिए? यह मामूली कीमत है। तुम्हारे जैसे बड़े सेठ के लिए यह रकम नाखून का मैल है बा। वहम है तुम्हारा। अरे सेठ, तू इतनी बड़ी फैक्ट्री का मालिक है, उससे क्या होता है? बड़ी फैक्ट्री का मालिक होना बड़ी कमाई का सबूत नहीं होता। होता है। रिवाल्वर वाले ने जिद की। फैक्ट्री का क्या है, वो तो घाटे पर चलती भी हो सकती है। तुम्हेरी तो नहीं चल रही न घाटे पर। नहीं चल रही, लेकिन बीस लाख। बोला न तेरे लिए यह रकम नाखून का मैल है। मेरे पास इतना पैसा नहीं है। विश्वास न हो तो मैं तुम्हें अपने बैंक की पासबुक दिखा देता हूं। पासबुक दिखा देता हूं। रिवाल्वर वाला उसके स्वर की नकल करता हुआ जोर से हंसा, सेठ, वो अंटी दिखा जिसमें दो नंबर का रोकड़ा दबायला है। मैं दो नंबर का धंधा नहीं करता। आज की दुनिया में कौन सा सेठ साहूकार है जो दो नंबर का धंधा नहीं करता? मैं नहीं करता। साला बंडल मारेला है।
मैं सच कहता हूं, मेरे पास बीस लाख रुपया एक मुश्त नहीं है तो किश्तों में दे। किश्तों में? लेकिन अब ज्यास्ती बात मत कर। रुपया कहाँ पहुंचाना होगा? अपन बोलेगा तेरे को फैक्ट्री में फोन करके बोलेगा। मुझे फिल्म कब मिलेगी? जब हमेरे को पूरा रोकड़ा मिलेगा। बीसवें लाख के। तब तक तो तुम इसकी दर्जनों कापियां तैयार कर लोगे। ऐसी बेईमानियां तुम्हारे जैसे सेठ साहूकार व्यापारी करते हैं, हमेरे जैसे मवाली नहीं मालूम। राणा खामोश रहा। अब तू इधर बैठ के अपनी माशूक को याद कर और अनको छुट्टी दे, उठ के हमेरे पीछू आने का नहीं है। क्या? राणा ने सहमति में सिर हिलाया। तीनों वहां से विदा हो गए। पीछे कितनी ही देर राणा हाथों में माथा थामे खामोश बैठा रहा। हाँ, पण एक लाख मेरे को कल ही मांगता है। अंत में वह उठकर पलंग के सिरहाने रखे टेलीफोन के करीब पहुंचा और अपने वकील सुशील खेतान का नंबर डायल करने लगा। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। Asterisk asterisk asterisk. Rashmi breakfast table पर अपने पति का इंतजार कर रही थी। वह उन खुशकिस्मत गृहिणियों में से थी जो चालीस के पेटे में पहुंचकर अपनी नौजवानी के दिनों से भी ज्यादा खूबसूरत लगने लगती थीं। दो बच्चे पैदा कर चुकी थी, लेकिन उसके जिस्म के कोई भी कस बल कतई ढीले नहीं पड़े थे। सोलह साल की लड़की, अट्ठारह साल का लड़का, लड़की ना के स्कूल में, लड़का जर्मनी के एक मेडिकल कॉलेज में। वह अपनी जबानी न बताती तो कोई कबूल न करता कि वह इतने बड़े बड़े बच्चों की मां थी। तभी उसे अपना पति सीढ़ियां उतरकर नीचे आता दिखाई दिया। उस घड़ी वह कार्डराय की पेंट, खुले गले की कमीज और कोहनियों पर चमड़े के पैबंदों वाला विड़का वह भूरा कोट पहने था जो कि उसे बहुत ही ज्यादा पसंद था। वह बड़ी हसरत भरी निगाहों से करीब आते अपने पति को निहारती रही। कितना शानदार मर्द था उसका पति। कामदेव का अवतार। पचास के पेटे में पहुंच चुका था, लेकिन जोशोखरोश और तुर्ती फुर्ती में छोकरों को मात करता था। राणा डाइनिंग टेबल पर अपनी पत्नी के पहलू में बैठ गया। रश्मि ने उसे चाय सर्व की और एक टोस्ट पर मक्खन लगाने लगी। आज कुछ परेशान लग रहे हैं आप, एकाएक वह बोली, क्या बात है?
कोई खास बात नहीं। राणा तनिक हड़बड़ाए स्वर बोला, वो क्या है कि रात के ढाई बजे तक तो मैं मरम्मत होती मशीन के ही सिरहाने खड़ा रहा। फिर ऑफिस के सोफे पर सोया जहां ठीक से नींद तो आई नहीं। घर आ जाना था। हाँ, वही अच्छा रहता। लेकिन थक बहुत गया था न, इसलिए। क्यों इतना काम करते हैं आप? करना पड़ता है। आपके कर्मचारी कुछ नहीं करते। करते हैं, लेकिन कोई कोई काम ऐसा होता है कि सिर पर खड़े हुए बिना नहीं कराया जा सकता। ऐसे तो बीमार पड़ जाएंगे आप। कुछ नहीं होता। हर रोज थोड़े ही रात को फैक्ट्री में रुकना पड़ता है। हर चौथे पांचवें दिन तो रुक जाते हैं। राणा खामोश रहा। आपकी बेटी की चिट्ठी आई है। चिट्ठी? राणा ने हड़बड़ाकर सिर उठाया, क्या लिखा है? आपने पढ़ी नहीं? बेडरूम में आपके सिरहाने तो रखी थी। मेरी निगाह नहीं पड़ी, वहां सोता तो पढ़ता। क्या लिखा है? खास कुछ नहीं, बस राजी खुशी ही लिखी है। गुड। वह एक क्षण ठिठका और फिर बोला, एक बात बताओ, छोटी के हॉस्टल में कोई गैर आदमी घुस सकता है? गैर आदमी? कैसे? कैसे भी? कैसे घुस सकता है? वहां तो गैर आदमी के घुसने पर सख्त मनाही है। वहां रहते बच्चों से वही लोग मिल सकते हैं, दाखिले के वक्त हॉस्टल के रजिस्टर में जिनका नाम लिखवाया गया होता है। याद नहीं अपना लड़का बहन से मिलने गया था तो हॉस्टल वालों ने उसे भगा दिया था क्योंकि उनके रजिस्टर में लड़के का नाम नहीं था। हाँ, ओह हाँ। राणा को तनिक राहत महसूस हुई। आमलेट तो आपने छुआ भी नहीं। बस एकाएक वह उठ खड़ा हुआ, आज दिल नहीं आमलेट खाने का, मैं चलता हूँ। आज खेतान से मेरी अपॉइंटमेंट है, वह फैक्ट्री में बैठा मेरा इंतजार कर रहा होगा। सारी दास्तान सुनाकर राणा चुप हुआ तो सुशील खेतान यूं भौंचक्का सा उसका मुंह देखता रहा जैसे राणा कोई अजूबा हो।
सुशील खेतान उसी की उम्र का, उसी जैसा हंसमुख और खूबसूरत व्यक्ति था। दोनों की पच्चीस साल की यारी थी। आई। बड़े छुपे रुस्तम निकले, उस्ताद। खेतान बोला। राणा खामोश रहा। अपने यार से चोरी छुपे यूँ कितनी छोकरियों का मानमर्दन कर चुके हो? तुम मुझे गलत समझ रहे हो, मैं वैसा आदमी नहीं हूँ। अच्छा। खेतान व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। मेरा मतलब है इस एक घटना को छोड़कर। इससे पहले मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं किया। किया नहीं या दाव नहीं लगा। किया नहीं। इस बार ही क्यों किया? सितारों की गर्दिश ने करवाया। हालात ही ऐसे बन गए कि कि सब कुछ अपने आप ही होता चला गया। एक इतनी कम उम्र लड़की के साथ जो तुम्हारी अपनी बेटी से जरा ही बड़ी है। अब मैं क्या कहूँ? उसे फ्लैट भी दे दिया। लवनेस्ट बना लिया। कबूतरी पक्की पाल ली। अरे, मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है, राणा झल्लाया, कि तुम मुझे आकर शर्मिंदा करो। अच्छे यार हो। बजाय इसके कि मुझे कोई माकूल राय दो इस दुश्वारी से निजात पाने की, तुम उसे दोबाला कर रहे हो। My dear friend, you are in serious trouble. यह राय दी है तुमने मुझे? तुम्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है। बच्चे को समझा रहे हो? उन तीनों मवालियों को तुमने पहले कभी नहीं देखा। पहले क्या, अब भी नहीं देखा। मैंने कहा नहीं कि वो चेहरों पर नकाब ओढ़े थे। चेहरों पर ही तो। सारे जिस्म पर लबादा तो नहीं ओढ़े टी आदमी की शिनाख्त सूरत देखे बिना भी हो सकती है। मैं ऐसी कोई शिनाख्त नहीं कर सका। किसी की आवाज ही पहचानी हो? वो तीनों मेरे लिए एकदम अजनबी थे। लड़की से मुलाकात कैसे हुई? बताया तो है। फिर से बताओ। तफसील से। मैं उससे तीन महीने पहले मिला था। धारावी के एक चलताऊ बारकम कैबरे जायंट में। नाम क्या था उस जगह का? याद नहीं, लेकिन जरूरत पड़ने पर तलाश कर सकता हूँ। रास्ता याद है मुझे। गए क्यों थे? शुक्ला ले गया था। शुक्ला, सचिन शुक्ला उन दोनों का यार था। जबरदस्ती।
यही समझ लो उस रात खा पी कर पूरा नशा पानी करके हम सेंतूर होटल से लौट रहे थे कि शुक्ला ने गाड़ी उस कैबरे जायंट पर ले जाकर रोक दी। कहने लगा, वहां बड़ा हाय हाय करा देने वाला माहौल होता था। जहां भी नौजवान छोकरियों की भरमार हो, उसके लिए वहां हाय हाय करा देने वाला ही माहौल होता है। राणा ने सहमति में सिर हिलाया। तो वहां तुम्हें सीमा मिली? पहले तो शुक्ला को ही मिली, बाद में मुझे मिली। मतलब? शुक्ला को हाल में छोड़कर मैं टॉयलेट में चला गया था। जब मैं वापस लौटा था तो मैंने उसे सीमा के पास बैठे बतियाते पाया था। वह उसे अपनी वही स्टैंडर्ड पुड़िया दे रहा था जो वह हमेशा से देता चला आ रहा है। कि वह कितनी बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी का मालिक था। खंडाला में उसका आलीशान बंगला था। विक्टोरिया हार्बर पर उसका पचास फुट का याट खड़ा था और ऐशो इशरत के इस साधनों को एंजॉय करने के लिए उसका कोई हसीन साथी नहीं था। एग्जैक्टली। लड़की ने क्या कहा? उसने कहा कि उसे इतना मोटा बकरा जिबह कहने का तजुर्बा नहीं था। लड़की ने शुक्ला को बकरा कहा। हाँ, यही लफ्ज उस रिवाल्वर वाले ने तुम्हारे लिए इस्तेमाल किया था। तो क्या हुआ? तो यह हुआ कि जरूर उनकी टीम थी जिसका काम तुम्हारे जैसे बकरे फंसाना और उन्हें जिबह करना ही था। राणा खामोश रहा। उसकी पेशानी पर चिंता की सिलवटें उभरी। लड़की थी क्या बला? Cabaret dancer, call girl. क्या? वो फैशन मॉडल थी। उस बार में मॉडलिंग होती थी आधी रात को। बार में नहीं, माहिम में कहीं। वह बोरीवली में रहती थी। बार की एक कैबरे डांसर भी बोरीवली में रहती थी। इतनी रात गए सीमा अकेली नहीं जाना चाहती थी, इसलिए वो अपनी सहेली के पास वहां बार में पहुंच जाती थी जहां से वह इकट्ठी बोरीवली जाती थी। सहेली कौन थी? कहा न वहां की कैबरे डांसर थी। वह तो हुआ, कोई नाम धाम नहीं था उसका। अनिता, अनिता नाम था उसका। साउथ इंडियन लड़की थी। अपनी कैबरे परफॉर्मेंस के बाद कैबरे के कॉस्ट्यूम।
कि वह हमारी टेबल पर पहुँच गई थी। उसे देखते ही शुक्ला की लार टपकने लगी थी। वह सीमा को छोड़कर उसकी लल्लो चप्पी करने लगा था और उसे अपनी ऑटोमोबाइल कंपनी, अपने खंडाला के बंगले, अपने हार्बर पर खड़े याद और अपनी तन्हाई के बारे में पुड़िया देने लगा था। तभी उसने पता नहीं अनिता को क्या पट्टी पढ़ाई कि वह उठकर उसके साथ चल दी। पीछे टेबल पर मैं और सीमा रह गए। पता नहीं कैसे हमारे में लंबी लंबी बातें शुरू हो गईं। तभी मुझे पता नहीं क्या सूझा कि मैं उसे कह बैठा कि क्यों न कहीं चलकर डिनर करें। खेतान, यह बात मैंने उसे तब कही जबकि मैं सेतूर से डिनर करके आया था। बढ़ो। ऐसे हालात में यूँ ही अक्ल मारी जाती हैं। तुम आगे। डिनर से उसने इनकार न किया, अलबत्ता यह एतराज़ किया कि उसे बहुत देर हो जाएगी और उसे इतनी दूर बोरीवली जाना था। मैंने कहा बाद में उसे बोरीवली में छोड़ आऊंगा। वह मान गई। मैं उसे वहाँ से बाहर ले आया। तब शुक्ला कहाँ था? क्या पता कहाँ था। कार उसकी थी इसलिए मैंने सीमा के साथ टैक्सी कर ली। मेरे आदेश पर टैक्सी बांद्रा की तरफ चल पड़ी। वहां रेस्टोरेंट के सामने पहुंचकर पता नहीं मुझे क्या सूझी कि मैं सीमा से कहने लगा कि क्यों न हम डिनर पैक करवा लें और किसी तन्हा जगह पर जाकर खाए। उसने तन्हा जगह की बाबत सवाल किया तो मैंने अपने दादर वाले खाली फ्लैट का जिक्र कर दिया। वह झट मान गई। डिनर पैक करवाकर हम दादर पहुंचे। वो बोरीवली कब पहुंची? पहुंची ही नहीं। यानी कि सारी रात ऐश की तुमने उसके साथ? मैंने क्या किया, सब कुछ अपने आप होता चला गया, बहुत ही सहज और स्वाभाविक ढंग से, जैसे नई ब्याही दुल्हन के साथ सुहागरात में होता है। देखो, राणा झुंझला कर बोला, या तो बात सुन लो या रिमार्क पास कर लो। बात ही सुनाओ। मुर्गी तो तुमने हलाल कर ली, अब यह बताओ कि मॉडलिंग में क्या करती थी वो? कुछ भी प्रति घंटा फीस की एवज में जो कुछ भी उसे करने को कहा जाए। ठुक ठुक भी नहीं, नहीं नहीं। राणा ने तुरंत एतराज किया, वो तुम्हें क्या पता? मैंने खास तौर से पूछा था। आई सी, वो सिर्फ तस्वीरें खिंचवाती थी। With or without? With or without क्या? क्लोथ्स।
कपड़े तो उतारती थी वो। राणा यूं बोला जैसे वह बात कबूल करना उसे नागवार गुजर रहा हो। वो कहती थी, इसमें क्या हर्ज था जब खुदा ने उसे निहायत खूबसूरत, साचे मेंढला, निहायत फोटोजेनिक जिस्म दिया था तो उसके कलात्मक प्रदर्शन में क्या खराबी भी। कलात्मक प्रदर्शन, माई फुट। खेतान, वो वैसी लड़की नहीं थी। होती तो मैं उस पर यूं न झा होता। वह कम उम्र थी, नातजुर्बेकार थी, आगे जाकर बिगड़ जाती तो बात दूसरी थी, लेकिन तब। राणा, राणा, यह तुम ऐसी लड़की के बारे में कह रहे हो जो तुम्हें ब्लैकमेलिंग का शिकार बनाने की उन मवालियों की योजना में शरीक है। अभी यह बात यकीनी तौर पर नहीं कही जा सकती कि यह उनके साथ है। किसे बहला रहे हो? क्या उन मवालियों में से एक ने नहीं कहा कि बेडरूम में तुम्हारे अभिसार की मूवी उस लड़की के सहयोग के बिना बनाई जाना मुमकिन नहीं था? उन मवालियों ने उसे मजबूर किया हो सकता है, लेकिन मैं नहीं मानता कि लड़की ने अपनी राजी से मुझे धोखा दिया था। मेरे साथ यूं धोखा करने से उसे क्या हासिल होता? रुपया पैसा, रुपया पैसा तो वह जितना चाहती मैं उसे वैसे ही दे सकता था। राणा एक क्षण ठिठका और फिर धीरे से बोला, मैं उससे मोहब्बत करने लगा था। मैं उसे दिल से चाहने लगा था। उस बीस साल की लड़की की सोहबत में मैं खुद को बीस साल का समझने लगा था। पिछले तीन महीनों में दादर के उस फ्लैट में मैंने जिंदगी का जो आनंद लिया है वो मुझे कभी हासिल नहीं हुआ। इसे मोहब्बत नहीं, लालच कहते हैं। बुढ़ौती में अनायास ही हासिल हो जाने वाले खूबसूरत नौजवान जनाना जिस्म का लालच। अमूमन यही बात होती है, लेकिन तब यह बात न थी। खेतान, मैं उस पर दीवानगी की हद तक फिदा था। उसके बारे में सोचने भर से ही मेरे अंदर तक टीस सी उठने लगती थी। अंदर कहाँ? नाभि के नीचे। Shut up damn you. उस दौरान तुम्हें कभी अपनी बीवी का ख्याल नहीं आया? कैसा ख्याल? मसलन यह कि तुम रश्मि को, अपने बच्चों की मां को तलाक देकर सीमा से शादी कर लो। यह ख्याल मेरे मन में नहीं आया। क्यों? सच्ची मोहब्बत का क्लाइमेक्स तो शादी ही होता है।
मैंने शादी के बारे में कभी नहीं सोचा। यानी तुम यूं ही अपना मतलब हल करते रहना चाहते थे। लड़की को फ्लैट का, अच्छे रहन सहन का, रुपए पैसे का लालच देकर। यह प्यार कैसे हुआ दोस्त? यह तो खुदगर्जी हुई। राणा से जवाब देते न बना। अगर वही शादी की जिद करने लगती तो तुम क्या करते? राणा खामोश रहा। जवाब दो। जवाब है मेरे पास, राणा कठिन स्वर में बोला। क्या? बहुत जल्द मैं उसे यह कहने की अपने आप में हिम्मत जुने वाला था कि उस रिश्ते को मैं आगे जारी नहीं रख सकता था। झूठ। मैं सच कह रहा हूं। अगर यह सच है तो वह सच नहीं है कि तुम्हें उससे सच्ची मोहब्बत हो गई थी। दोनों ही बातें सच कैसे हो सकती हैं? खेतान, मेरा विश्वास करो, दोनों ही बातें सच हैं। मैं सीमा से वाकई मोहब्बत करने लगा था, लेकिन मेरे भीतर से कोई बार बार ललकारने लगता था कि मैं यह रिश्ता बरकरार न रखूं। तुम्हारी कॉन्शियस अंतरात्मा, विवेक, शायद। तभी फोन की घंटी बजी। राणा ने फोन उठाया। सेठ, दूसरी ओर से आवाज आई, पहचाना अन कौन बोल रहा है? पहचाना, राणा बोला। लाइन पर वो मवाली था जो पिछले रोज उसे दादर वाले फ्लैट में रिवाल्वर दिखा रहा था। उसने खेतान को संकेत किया। खेतान तत्काल उसका मतलब समझ गया। उसने सोफे के पहलू में पड़े पैरेलल टेलीफोन के रिसीवर को उठाकर कान से लगा लिया। अपुन बोला था, आवाज आई, आज तुम्हारे को फैक्ट्री में फोन करेगा। हाँ? क्या फैसला किएला है सेठ? अभी मैंने कोई फैसला नहीं किया। क्यों? यह बीस लाख की रकम का मामला है। ऐसे मामलों बहुत सोच विचार कर कदम उठाना पड़ता है। तुम्हारे जैसे सेठ के लिए यह रकम नाखून का मैल है। अपुन पहले भी बोला। पहले से पहले भी बोला है भी तो यह मेरे गाढ़े पसीने की कमाई है। इसे मैं तुम्हारे जैसे किसी हरामजादे को यूं ही नहीं सौंप सकता। कुछ क्षण खामोशी रही। जरूर उस अप्रत्याशित स्वर ने फोन करने वाले को हड़बड़ा दिया था। नतीजा बहुत बुरा होएगा सेठ। फिर आवाज आई, देखेंगे। अभी देख सेठ, तेरा जवाब अपुन को अब भी का अभी मांगता है। कुछ बोल वरना अपुन फोन बंद करता है।
मुझे सोचने के लिए वक्त चाहिए। कितना? कितना वक्त मांगता है? एक हफ्ता। नक्को। लेकिन मैं अपुन तेरे को एक दिन और देंगा। जास्ती नहीं। बिल्कुल नहीं। तेरे को हर हाल में एक लाख रुपया का इंतजाम करना मांगता है। क्या रुपया मुझे कहाँ भेजना होगा? इस बाबत अपुन कल फिर फोन करेगा। किस वक्त? तभी लाइन कट गई। राणा ने हौले से रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। खेतान ने भी अपने वाला रिसीवर रखा और उसके करीब पहुंचा। यह आवाज तुमने पहले कभी नहीं सुनी? उसने पूछा। न राणा इनकार में सिर हिलाता हुआ बोला, कल रात से पहले कभी नहीं। हो सकता है यह कोई ऐसा आदमी हो जो पहले कभी तुम्हारी फैक्ट्री में काम कर चुका हो। हो तो सकता है। साला जितना कुछ मेरे बारे में जानता है उससे तो यही अंदाजा होता है कि वह पहले कभी मेरे करीब, मेरे इर्द गिर्द रह चुका है। फिर भी तुम उसकी आवाज नहीं पहचानते। तो क्या हुआ? मेरी अपने कर्मचारियों में से दस प्रतिशत से भी कभी सीधे बात नहीं हुई। हूं, वह एक क्षण ठिठका फिर बोला, सीमा तुम्हारे बारे में क्या कुछ जानती है? सब कुछ। यानी काफी बतियाया करते थे उससे। हाँ। फिर यह जरूरी नहीं कि यह आदमी पहले कभी तुम्हारे करीब, तुम्हारे इर्द गिर्द रह चुका हो। मुझे लगता है कि तुम्हारी बाबत उसकी जानकारी का साधन सीमा है। मुमकिन है। तुम अब मुझे यह बताओ कि मुझे करना क्या चाहिए। मेरी राय में तो तुम्हें पुलिस की शरण में जाना चाहिए। पागल हुए हो। तुम उन्हें बीस लाख रुपया देना चाहते हो? मैं उन्हें काला पैसा नहीं देना चाहता। तुम्हारी यह ख्वाहिश क्या जादू के जोर से पूरी हो जाएगी? लेकिन पुलिस, मेरी महकमे के एक आला अफसर से दोस्ती है। हेडक्वार्टर में डीसीपी है वो, मैं उससे बात करूंगा। मुझे पूरी उम्मीद है वह कोई ऐसा रास्ता सुझाएगा जिससे कि सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे। राणा के चेहरे पर संशय के भाव आ गए।
देखो, खेतान ने समझाया, सवाल बीस लाख रुपए का नहीं है। इतनी रकम कुएं में फेंकना तुम अफोर्ड कर सकते हो। सवाल यह है कि क्या गारंटी है कि वे लोग बीस लाख रुपया हासिल हो जाने के बाद तुम्हारा पीछा छोड़ देंगे। वो कहते हैं छोड़ देंगे। उन्होंने कहा और तुमने मान लिया। राणा, तुमने एक बार उन लोगों की मांग पूरी कर दी तो विश्वास जानो वे जिंदगी भर जोंक की तरह तुम्हारा खून चूसते रहेंगे। ब्लैकमेलिंग रैकेट ऐसे ही चलता है। लेकिन मेरे रुपया न देने से वे भी तो अपनी धमकी पर खरे उतर सकते हैं। तब मैं अपनी बीवी को, अपने बच्चों को, सोसाइटी को क्या मुंह दिखाऊंगा? तुम्हारी बात ठीक है। स्थिति बहुत विकट है। लेकिन तुम्हारे पास वक्त है। एक दिन का वक्त तो उस मवाली ने तुम्हें दिया ही है। कल उसे और वक्त देने के लिए मनाया जा सकता है। इस बीच मुझे एक बार पुलिस से बात कर लेने दो। मेरी करतूत का ढिंढोरा पिट जाएगा। नहीं पिटेगा। डीसीपी मानेकर मेरा उतना ही पुराना दोस्त है जितने कि तुम हो। मुझे ढिंढोरा पिटने जैसा कोई अंदेशा होगा तो मैं अपना ख्याल छोड़ दूंगा। मैं आकर तुमसे फिर बात करूंगा और फिर हम कोई तरकीब सोचेंगे। ओके। राणा ने सहमति में सिर हिलाया। फिलहाल कल तक का वक्त तो तुम्हारे पास है ही। वह बात राणा को जंची। कल तक का वक्त तो था ही उसके पास। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। Asterisk asterisk asterisk. सीमा ने बातों बातों में एक बार राणा को बताया था कि वह माहिम में बतौर मॉडल कहाँ काम करती थी। राणा को वहां पहुंचने में कोई दिक्कत न हुई। स्टूडियो पर बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था, classic photo studio hire fashion models and camera equipment available on. Rana के संपर्क में आते ही सीमा ने वहां जाना बंद कर दिया था। उसने फोटो स्टूडियो में कदम रखा। भीतर एक काउंटर था जिसके पीछे एक लंबी कलमों वाला, मोटापे की तरफ अग्रसर होता हुआ और सिर से आधा गंजा व्यक्ति बैठा था। उसके पीछे और बाजू में शो केस थे जिनमें तरह तरह के कैमरे, फ्लैश लाइट्स और फिल्में रखी थीं। काउंटर से परे एक लाउंज सा बना हुआ था जिसमें चार लड़कियां बैठी थीं। चारों ही कमसिन थीं, स्मार्ट थीं। पीछे एक बंद दरवाजा था जिस पर बोर्ड लगा हुआ था, स्टूडियोज।
काउंटर के पीछे बैठे लंबी कलमों वाले ने प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। यहाँ राणा बोला, सीमा नाम की एक मॉडल हुआ करती थी। क्या वो अभी भी है यहाँ? लंबी कलमों वाले का नाम पुष्पराज नागवानी था और वह उस स्टूडियो का मालिक था। वह कुछ क्षण अपलक राणा को देखता रहा और फिर बोला, कमला है, साई। लक्ष्मी है। सुनना है। जूली है। लेकिन सीमा तो नहीं है। खूबसूरत लड़की थी। पहले यहीं काम करती थी। खूबसूरत तो होगी ही वरना यहाँ काम कैसे करती। उम्र बीस साल। कद सवा पांच फुट। रंग गोरा। बाल लंबे, नाक नक्श बहुत साफ सुथरे। पूरा नाम सीमा सराफ था। अच्छा अच्छा। वो सीमा। कुछ दिन काम किया था उसने यहाँ। फिर एकाएक छोड़ गई थी। उसका कोई अता पता मालूम है? न ऐसी सीमाएं यहाँ आती जाती ही रहती हैं। किस किस का पता याद रखें। वह बोरीवली से आती थी। जब जानते हो तो पूछ क्यों रहे हो? सिर्फ इलाके का नाम जानता हूं। सिर्फ इतने से इलाके में किसी को तलाश नहीं किया जा सकता। तलाश करना क्यों चाहते हो, साई? बहुत बढ़िया लड़की थी। बहुत बढ़िया तरीके से फोटो खिंचवाती थी। यहाँ सभी लड़कियां बढ़िया तरीके से फोटो खिंचवाती हैं। उसने लाउंज में बैठी लड़कियों की तरफ इशारा किया, टाइम्स तुमने गौर से नहीं देखा इन लड़कियों को डोट कोई भी सीमा से कम नहीं है। सब यहाँ की पुरानी लड़कियां हैं। पुरानी लड़कियां किस काम की? साई इस धंधे में तो फ्रेश चेहरे जरूरी होते हैं। इनमें सबसे पुरानी कौन सी है? जूली। चार महीने से यहां है। वही सबसे ज्यादा खूबसूरत भी है। जूली कौन है? उसने स्कर्ट ब्लाउज पहने कोने में बैठी एक लड़की की तरफ इशारा किया। ठीक है, जूली चलेगी। कैमरा अपना लाए हो? नहीं, यहां से लूंगा। नेगेटिव वाला या पोलेराइड? पोलेराइड। सौ रुपया घंटा जूली का, पचास रुपया घंटा स्टूडियो का, पचास रुपया पोलेराइड कैमरे का, सौ रुपया पोलेराइड फिल्म का। राणा ने उसे तीन सौ रुपये सौंपे। एक्स्ट्रा टाइम के एक्स्ट्रा। ठीक है।
एक्स्ट्रा सर्विस के एक्स्ट्रा। हाँ। जूली उठ खड़ी हुई। उसने एक उड़ती सी निगाह राणा पर डाली और पिछला दरवाज़ा खोला। राणा उसके पीछे हो लिया। नागवानी नेत्र सिकोड़े स्टूडियोज के दरवाजे को देखता रहा। दरवाज़ा जूली और राणा के पीछे बंद हो गया तो उसने झपट कर काउंटर के नीचे से एक फोन निकाला और जल्दी जल्दी उस पर एक नंबर डायल करने लगा। हल्लो। लाइन लगी तो वह बोला, वो तो यहाँ पहुँच गया। अरे अपना बकरा, और कौन? जूली बड़ी अदा से एक एक करके अपने ब्लाउज के बटन खोल रही थी। राणा उसके सामने एक कुर्सी पर बैठा था। उसकी गोद में पोलेरायड कैमरा और फिल्म पड़ी थी। उसने फिल्म को कैमरे में डालने का उपक्रम नहीं किया था। वह एक आठ गुना दस का कमरा था जिसमें उनके दाखिल होते ही जूली ने भीतर से चिटखनी चढ़ा दी थी। वह कमरा एक गलियारे में दाएँ बाएँ बने छह कमरों में से एक था। उसमें उस कुर्सी के, जिस पर राणा बैठा था, और एक सीन मंढे दीवान के अलावा और कुछ नहीं था। तुम पुलसिए तो नहीं? एकाएक जूली बोली। मैं पुलिस वाला लगता हूँ। राणा बोला। क्या पता लगता है? यह क्या कोई गैरकानूनी धंधा है? नहीं नहीं, मैं तो यूँ ही पूछ रही थी। मैं पुलिस वाला नहीं हूँ। प्रेस रिपोर्टर? वो भी नहीं। कोई लेखक, शायर वगैरह? उनसे तुम्हें कोई एतराज होता है? एतराज तो मुझे किसी से भी नहीं होता, लेकिन वो क्या है कि ये लेखक शायर किस्म के लोग कान बहुत खाते हैं। अजीब अजीब सवाल पूछते हैं। क्यों इस धंधे में पड़ी? कितना कमाती हो? घर की क्या मजबूरियाँ हैं? तुम्हारी माँ को पता है तुम क्या करती हो? साले तस्वीर नहीं खींचना चाहते और भी कुछ नहीं करना चाहते, सिर्फ बातें करना चाहते हैं। लाइफ स्टोरी सुनना चाहते हैं, वो भी गंदी बातों पर जोर देकर। गंदी बातें? हाँ। जब पहली बार कुछ किया था तो कितनी उम्र थी? नथ किसने उतारी? अब कैसा लगता है?
तुम बताती हो? सवाल ही नहीं पैदा होता। मैं पुलिस वाला या प्रेस रिपोर्टर या शायर नहीं हूं। मेरा कोई इरादा नहीं तुमसे ऐसे सवाल पूछने का। मैं तो सिर्फ नंगे जनाना जिस्म को देखने का शौकीन बूढ़ा हूं। सिर्फ देखने का? वह दांतों में निचला होंठ दबाकर हंसी। और क्या? कुछ भी जो तुम्हारी ख्वाहिश हो। उसने ब्लाउज अपने जिस्म से अलग किया और पीठ पीछे हाथ ले जाकर अंगिया का हुक खोलने लगी। यहां वो भी मुमकिन है। है तो सही, लेकिन यह तो फोटोग्राफिक स्टूडियो है, वह हंसी। कभी मसाज पार्लर में गए हो? वह बोली। हाँ गया हूं। वहां क्या सिर्फ मसाज ही होती है? अच्छा, वो बात। हाँ, वो बात। उसके कितने पैसे? जूली ने पहले उसे चार उंगलियां दिखाई, फिर कुछ सोचकर एक उंगली बंद कर ली। वह बोला, मैं तैयार हूं। क्या नहीं? नहीं। एक मिनट ठहरो, पहले एक बात बताओ। पूछो। लेकिन वह वैसी बात नहीं जैसी शायर लोग पूछते हैं। नहीं होगी तो पूछो। यहां एक सीमा सराफ नाम की लड़की हुआ करती थी, तुम उसे जानती हो? क्यों पूछ रहे हो? कोई जाती बात है। यकीन मानो उस बात का यहां के धंधे से कोई रिश्ता नहीं। कोई ऐसी बात हो गई है जिसकी वजह से मेरा उससे मिलना बहुत जरूरी हो गया है। तुम उससे वाकिफ हो? खूब अच्छी तरह से, लेकिन उसका पता नहीं जानते। हाँ, पता तो मैं भी नहीं जानती। ओह, लेकिन इतना जानती हूं कि वह बोरीवली में रहती थी। बोरीवली बहुत बड़ा इलाका है, सिर्फ इतने से उसे ढूंढा नहीं जा सकता। और तो मुझे कुछ मालूम नहीं। तुम्हारी निगाह में कोई तरीका जिससे उस तक पहुंचा जा सके, कोई ठिकाना जहां से उसकी खबर लग सके? वह कुछ क्षण सोचती रही, फिर उसने इनकार में सिर हिलाया।
राणा ने मायूसी भरी हुंकार भरी। अब तुम तैयार हो? मैं बाकी कपड़े उतारूं। मैं तैयार हूं, लेकिन तुम कपड़े मत उतारो। मतलब? मैं तैयार हूं यहां से रुखसत होने के लिए। उठ खड़ा हुआ। बिना कुछ किए, बिना कुछ देखे, बिना मेरी कोई तस्वीर खींचे। वह मुस्कराया। उसने कैमरा और फिल्म कुर्सी पर रख दी और वहां से बाहर निकल गया। बकरा स्टूडियो से निकलकर उसकी निगाहों से ओझल हो गया तो नागवानी ने फिर नंबर डायल किया। संपर्क बना तो वह बोला, वो अभी अभी इधर से गया है, सीमा के बारे में पूछ रहा था। मैंने कुछ नहीं बताया। वह भीतर स्टूडियो में गया था, लेकिन जिस लड़की के साथ गया था वो भी सीमा के बारे में कुछ नहीं जानती। ठीक है, जो बात हो मुझे भी बताना। गोविंद पवनीकर ने फोन रख दिया और धारावी के ट्रांजिट कैंप के इलाके में स्थित अपने वीडियो पार्लर के कबूतर के दड़बे जैसे ऑफिस से बाहर निकला। वह वीडियो पार्लर 100 सीटों का मिनी सिनेमा था जिसमें प्रोजेक्शन टीवी की सहायता से ब्लू फिल्में चलती थीं। पवनीकर वहां मैनेजर का दर्जा रखता था। वीडियो पार्लर का मालिक एक स्थानीय दादा था जो पुलिस को हफ्ता देता था। वहां एक ही क्लास थी और एक सीट की कीमत बीस रुपए थी। रोजाना दो दो घंटे के चार शो होते थे। लगभग हमेशा हाउसफुल रहता था, लेकिन पवनीकर कोई बीस आदमी हमेशा यूं ही घुसा देता था और इस प्रकार हर शो में चार सौ रुपए चुपचाप पीट लेता था। अपने एक माथत को पार्लर से अपनी गैरहाजिरी की बाबत सचेत करके वह इमारत से बाहर निकला और पैदल आगे बढ़ चला। नागवानी के फोन की वजह से वह वहां से बाहर निकला था। बकरे के वहां माहिम में नागवानी के स्टूडियो में पहुंच जाने के बारे में वह कोई फैसला नहीं कर पा रहा था कि उस घटना को उसे नजरअंदाज करना चाहिए था या उसे कोई वार्निंग सिग्नल समझना चाहिए था। बकरे के यूं हाथ पांव मारने से तो लग रहा था कि वह आसानी से रोकड़ा देने वाला नहीं था। बकरे के बारे में ही सोचता वह पैदल एकरेजी के इलाके में पास्कल के बार के सामने पहुंच गया। एन उसी समय रणबीर राणा बार में कदम रख रहा था।
रणबीर राणा को तब सूझा कि अपने प्रथम आगमन के वक्त उसे उस बार का नाम इसलिए याद नहीं रहा था क्योंकि उस पर कोई नाम लिखा ही नहीं था। वह तनिक हिचकचाता हुआ भीतर दाखिल हुआ। भीतर उसे उस रात वाली रौनक दिखाई न दी जैसी उसने पहली बार वहां देखी थी। जरूर वह बार रात को ही आबाद होता था जबकि उस घड़ी अभी चार ही बजे थे। बार काउंटर पर केवल तीन आदमी मौजूद थे और हाल में भी दस बारह जने ही बैठे थे। दो लड़कियां एक टेबल पर अकेली बैठी थीं। एक जीनधारी लड़की बार के कैबरे की स्टेज की ओर वाले सिरे पर अकेली खड़ी थी। स्टेज पर एक छिपकली सी लड़की यूं आंख मूंदे डांस कर रही थी जैसे नींद हिलडुल रही हो। राणा को उसके डांस की तरफ कोई भी विशेष तवज्जो देता दिखाई न दिया। वह बार पर पहुंचा। काउंटर के पीछे खुद पास्कल मौजूद था। उसने प्रश्नसूचक नेत्रों से राणा की तरफ देखा। राणा ने एक बियर का आर्डर दिया। अनिता अभी भी यहां काम करती है? उसे बियर सर्व हो चुकी तो राणा ने पूछा। अनिता? पास्कल भावहीन स्वर में बोला, वो कौन हुई? तुम नहीं जानते? आप बताएंगा तो जान जाएगा। बा cabaret dancer Anita, South Indian Anita. एक मिनट। पास्कल बार के कोने पर खड़ी जीनधारी लड़की के करीब पहुंचा। लड़की ने एक बार राणा की तरफ देखा और फिर पास्कल से कुछ बोली। पास्कल वापस लौटा। वो आज नहीं आई, वह बोला। वैसे रोज आती है। हाँ। रहती कहाँ है? मालूम नहीं। उसे राणा ने जीनधारी लड़की की ओर संकेत किया, मालूम होगा शायद। जरा पूछो तो। पास्कल ने फिर जीनधारी युवती तक फेरा लगाया। वो कहती है, पास्कल बोला, अनिता ने किसी को भी उसके घर का पता बताने के लिए मना किया हुआ है। राणा ने एक गहरी सांस ली और असहाय भाव से गर्दन हिलाई। फिर उसने बियर का बिल चुकाया और वहां से विदा हो गया। बार पर ही मौजूद पवनीकर ने अपने गिलास के तले से बार पर दस्तक दी। पास्कल उसके करीब पहुंचा और वह बोला।
वह एक सिख युवक था और उसकी सूरत से ही लगता था कि बंबई में नया आया था। अनिता के बोरीवली में स्थित फ्लैट में दाखिल होते ही वह नशे में भीगे स्वर में बोला, बहुत बढ़िया फ्लैट में रहती हो। गॉड is kind, Anita मादक स्वर में बोली। बैठो। नहीं। पवनीकर बोला, वो आदमी जो अभी इधर से गएला है, क्या पूछेला था? अनिता का पता। काहे को? क्या मालूम? होएगा कोई अनिता का दीवाना, छोकरी इधर नहीं मिला तो उसके घर जाने को मांगता होएगा। ओह! पवनीकर एक क्षण ठिठका और बोला, अपना मद्रासी तो नहीं देखा? चेट्टियार? वही। आज तो सारा दिन इधर नहीं आया। पवनीकर खामोश हो गया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। युवक एक सोफे पर ढेर हो गया। और पियोगे अनिता बोली, क्या? जो तुम चाहो। विस्की घर में रखती हो? हाँ। हर तरह की। वेरी गुड। फिर क्यों नहीं पीऊंगा? मैं लाती हूं। ठहरो। सुनो। बोलो। तुमने मुझे अपना नाम तो बताया ही नहीं। बताया तो था। अनिता। भूल गए? और वो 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 क्या? तुम्हारी फीस? अनिता बड़े मादक भाव से हंसी। वो भी वसूल कर लेंगे सरदार साहब। लेकिन तभी बीच का दरवाजा खुला और बेडरूम की चौखट पर आंखें मलता विजय शंकर चेट्टियार प्रकट हुआ। सिख युवक हड़बड़ाकर उठ खड़ा हुआ। प्रत्यक्षतः वह फ्लैट को खाली समझ रहा था। It is my dear, Anita बोली। युवक के चेहरे पर आश्वासन के भाव न आए। यह मेरा कजन है, अनिता बोली, यहां से जा रहा है। है, अनिता बोली। सौ सौ के नोटों से बटुआ यूं ठूंसा हुआ था कि बंद नहीं रहा था। मैं साले को नंगा करके भेजूंगी यहां से। वेरी गुड, लेकिन तू तो फूट यहां से, वरना वो फूट जाएगा। फूटता हूं। वापस कब लौटूं? तू जाएगा कहां? पास्कल के बार में और कहां? ठीक है, वहीं रहना। जब भेड़ मुंड जाएगी तो मैं तुझे वहां फोन कर दूंगी। वहां नहीं तो तेरे टैक्सी के अड्डे पर। ठीक है।
और कुछ क्षण बाद चेट्टियार वहां से विदा हो गया। तब कहीं जाकर सिख युवक के चेहरे की रंगत वापस लौटी। युवक खामोश रहा। अनिता बेडरूम की तरफ बढ़ी, फिर वह और चेट्टियार बेडरूम के दरवाजे के पीछे ओझल हो गए। कुछ माल पानी है कि नहीं सिंह साहब के पास? चेट्टियार ने पूछा। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। स्मैक की तरंग में डूबता उतराता विजय शंकर चेट्टियार पास्कल के बार में पहुंचा। वह केल रंग का दुबला पतला लंबा आदमी था और सिर पर हिप्पीनुमा लंबे बाल रखता था। पवनीकर और नागवानी को उसने एक कोने की मेज पर बैठे पाया। वह उस टेबल पर पहुंचा। सारा दिन किधर रहा? पवनीकर बोला। सो गया था। चेट्टियार हंसता हुआ बोला। सारा दिन सोता है। कभी कभी। नशा पानी ज्यादा कर लिया होगा, नागवानी बोला। यही बात है। चेट्टियार बोला। हम तेरे को तलाश कर रहे थे। क्यों? क्या हो गया? वो अपना बकरा। साला चैन से नहीं बैठ रहा। सीमा के बारे में पूछताछ करता फिरेला है। तो क्या हुआ? इससे लगता है कि वो ब्लैकमेल की धमकी की कोई खास दहशत नहीं खायला है। रोकड़े की बात को भी टाल रहा है और वक्त मांगता है। लगता है रोकड़ा दिए बिना काम निकालने की कोई तरकीब सोचेला है। ऐसा हर कोई करता है। आसानी से रोकड़े को गुडबाई कौन बोलता है? मैं होता तो मैं भी यही करता। उसे हमारे से डरा हुआ होना चाहिए। फोन पर तो वो नर्वस तक नहीं मालूम होएला था। मेरे को बात ठीक नहीं लगी। पहले उसने और वक्त मांगा और फिर साथ ही सीमा की तलाश में निकल पड़ा। साला मजाक ही तो नहीं समझ रहा नागवानी। ऐसा ही कुछ समझता लगता है। हरामी बकरा है। सिर्फ वीडियो फिल्म से पूरा फिट हुआ नहीं मालूम होता। उसे पूरा फिट करने के वास्ते हमेरे को कुछ और करना पड़ेगा। और क्या?
ऐसा कुछ कि वह अपने बुरे अंजाम से थर थर कांपने लगे और फिर ऐसा हो जाए कि उसे सीधे हमेरा कहना मानते चले जाने के अलावा कोई चारा दिखाई न दे। ऐसा क्या करेगा तू पवनीकर? बताएगा। है। कब? कल। बकरे के पहली पेमेंट से इनकार कर देने के बाद तेरे को उससे कल एक लाख रुपया मिलने की उम्मीद। बरोबर है। न मिला तो? तो अपन उसे एक ऐसे जाल में फांसेगा कि साला सात जन्म बाहर नहीं आ पाएगा। तू करेगा क्या? कल बताएगा। उसके रोकड़े से इनकार करने के बाद। बोला न अब बाटली मंगा। साला अक्खा नशा खोटा होएला है। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। चिकन तैयार होने में अभी थोड़ा वक्त लगेगा। रश्मि बोली, तब तक मैं आपके लिए ड्रिंक बनाऊं। राणा ने तनिक सकपकाकर अपनी पत्नी की तरफ देखा। हम तो आज डिनर के लिए बाहर जाने वाले थे। वह बोला। जाने वाले थे, रश्मि बोली, लेकिन सुबह आप इतने थके हुए और हलकान लग रहे थे कि मैंने सोचा डिनर घर में ही हो जाए। ओह, आप अभी भी थके हुए और हलकान लग रहे हैं। क्या करूं? आजकल फैक्ट्री की बहुत प्रॉब्लम्स हैं। कभी कोई मशीन बिगड़ जाती है तो कभी कोई लेबर प्रॉब्लम उठ खड़ी होती है। रश्मि ने बड़े सहानुभूतिपूर्ण भाव से गर्दन हिलाई और फिर बोली, मैं आपके लिए ड्रिंक लाती हूँ। Yes please. रश्मि उसके लिए विस्की और सोडे का जाम तैयार करके लाई। Thank you, Rana कृतज्ञ भाव से बोला। वह एक ही सांस में सारी विस्की पी गया और बोला, एक और प्लीज। रश्मि ने हैरानी से अपने पति की तरफ देखा। यूं एक सांस में तो विस्की वह कभी नहीं पीता था। वह तो एक ड्रिंक को चुसक चुसक कर कम से कम आधे घंटे में खत्म करने का आदी था। वह उसके लिए दूसरा ड्रिंक बना लाई। रश्मि दूसरे जाम का एक घूंट पी चुकने के बाद वह गंभीरता से बोला, हाँ। रश्मि बोली, जरा बैठो मेरे सामने। क्या बात है?
मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। कोई खास बात? हाँ, बहुत खास बात। बहुत ज़्यादा खास बात। क्या? बैठो तो बताता हूँ। लो, बैठ गई। अब बोलो। रश्मि राणा ने विस्की का एक घूंट और पिया और सिर नवाए धीरे से बोला, पिछले दिनों मेरे एक लड़की से ताल्लुकात बन गए थे। लड़की? रश्मि हड़बड़ा गई, ताल्लुकात? हाँ। कौन लड़की? कैसे ताल्लुकात? नाजायज ताल्लुकात। रश्मि को जैसे सांप सूंघ गया। वह फंसे स्वर में बोली, क कब? कब बने? तीन महीने पहले। मैं जानती हूँ उस लड़की को। नहीं, तुम नहीं जानती उसे, वो मुझे एक बार में मिली थी। मामूली वाकफियत गहरी दोस्ती में और गहरी दोस्ती नाजायज ताल्लुकात में तब्दील हो गई थी। जरूर बहुत खूबसूरत रही होगी वो। हाँ, खूबसूरत तो वो थी, लेकिन नाजायज ताल्लुकात बनने की वाहिद वजह उसकी खूबसूरती ही नहीं थी। कुछ और भी था जो जो अब मैं तुम्हें कैसे समझाऊं? आपको उससे मोहब्बत हो गई थी। लव एट फर्स्ट साइट, पहली निगाह का प्यार। राणा चुप रहा। उसने विस्की का एक घूंट और लिया। कितनी उम्र है उसकी? बीस साल। शुक्र है स्वीट सिक्सटीन न निकली। रश्मि, तुम आपकी अपनी बेटी से जरा ही बड़ी हुई वो। राणा ने उत्तर न दिया। नाम क्या है उसका? सीमा। अच्छा नाम है। प्यार तो सीमारहित देती होगी। आपको नए जमाने की बेडरूम मार का कई कलाबाजियां जानती होगी जिससे कि आपकी यह अधेड़ बीवी वाकिफ नहीं। शादी कब कर रहे हैं? कभी नहीं। वजह? मेरे से पीछा छुड़ाना दुश्वार लगता होगा। रश्मि, वो बात नहीं है जो तुम समझ रही हो। तो क्या बात है? राणा खामोश रहा। हौसला नहीं जुटा पा रहे बात कहने का। गिलास खाली कीजिए, मैं एक ड्रिंक और बनाकर लाती हूँ। मैंने सुना है कि हौसला जुटाने के लिए विस्की बड़ी कारामद चीज साबित होती है।
राणा ने अपना गिलास खाली करने का उपक्रम नहीं किया। अगर शादी का इरादा नहीं, इस बार रश्मि तनिक उलझनपूर्ण स्वर में बोली तो अपनी रखैल की बाबत मुझे क्यों बता रहे हैं? क्या फूंक लेने के लिए? डींग हाँकने के लिए कि इस उम्र में भी आप एक कड़क जवान लड़की के आकर्षण का केंद्र बन सकते हैं। नहीं नहीं, वो बात नहीं। तो फिर मुझे क्यों बता रहे हैं? या किसी और जरिए राज खुल जाने का अंदेशा हो गया है? जरूर यही बात होगी। मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इस बात को मेरी अंतरात्मा पर लगातार बोझ बढ़ता जा रहा है। झूठ, बकवास। तुम सीमा के बारे में सुनना चाहती हो या नहीं? नहीं। ठीक है, समझ लो मैंने कुछ नहीं कहा। इतना सुन चुकने के बाद अब क्या यह समझ लेना मुमकिन होगा? तो फिर आपने मेरे साथ धोखा किया। क्यों? मैंने कहा न सब कुछ अपने आप हो गया, इत्तफाक से अनजाने में। लेकिन अब तो कहानी खत्म हो चुकी है। खत्म हो चुकी है। कैसे? अब मेरी उससे दोबारा पहले जैसी मुलाकात कभी नहीं होगी। और तो और आज की तारीख में तो मुझे पता भी नहीं कि वो कहाँ है। धोखा दे गई, किसी और के साथ भाग गई। वो बात नहीं रश्मि, मसला तुम्हारे कयास से ज्यादा पेचीदा है। वो तो है। किसी लड़की से आपके ताल्लुकात थे, ताल्लुकात खत्म भी हो गए। सिर्फ तीन महीने वो ताल्लुकात, फिर आप मुझे खुद अपने मुंह से उसकी बाबत बता रहे हैं। यही मेरे लिए कम पेचीदा बात नहीं। क्या माजरा है पतिदेव? साफ साफ बोलिए न। फिलहाल मुझे इतना ही कहना है, जो बात तुम्हें वैसे मालूम नहीं हो सकती थी वो मैं तुम्हें अपनी मर्जी से बता रहा हूं, तो कोई वजह तो होगी ही। वो वजह ही तो मैं जानना चाहती हूं। वजह अभी नहीं बताई जा सकती। वजह जानकर तुम बहुत परेशान हो जाओगी, न जानकर ज्यादा परेशान होंगी। फिलहाल बात को यहीं छोड़ दो, समझ लो मैंने एक गुनाह किया है जो मैं तुमसे बख्शवाना चाहता हूं। सुबह का भूला शाम को घर लौट आए तो भूला नहीं कहलाता। बाई वर्ष हमने इकट्ठे गुजारे हैं।
उनमें से तीन महीने का मेरी खता का वक्फा समझ लो तुमने मुझे खैरात में दिया। आप असल वजह नहीं बताएँगे यह बात करने की? अभी नहीं। रश्मि जिद न करो। अच्छा होता आपने यह ज़िक्र छेड़ा ही न होता। अब मुझे भी यही लग रहा है। देखिए आप। अब छोड़ो यह किस्सा, जाकर चिकन की खबर लो कहीं जल न जाए। रश्मि उठी और भारी कदमों से किचन की ओर बढ़ चली। Asterisk asterisk asterisk. अगले रोज रश्मि की किटी पार्टी थी, जिसमें उसका कतई दिल न लगा। नतीजतन जिस पार्टी में वह शाम चार बजे तक शरीक रहती थी और जिसकी वह जान समझी जाती थी, उसमें से वह एक बजे से भी पहले लौट आई। वापसी में सारे रास्ते वह अपने पति के बारे में और उसकी सीमा नाम की रखेल के बारे में सोचती रही। क्या सिला दिया उसके पति ने 22 साल की उसकी निस्वार्थ सेवा का। उसका जी चाहा कि वह अभी उसकी फैक्ट्री में पहुँचे और उसके मुँह पर जूता मारकर आए। और उस छिनाल छोकरी की किस बात पर रीझा था उसका पति। जरूर बिस्तर में फुदकती बढ़िया होगी वो मेंढकी। छातियाँ बड़ी बड़ी होंगी जिन्हें वह यूरोपियन देशों की नई लानत ब्रालैस रवायत की तरह सदा झुलाती रहती होगी। कमीनी जरूर चरस वरस का नशा करती होगी, मौड़ कपड़े पहनती होगी और बात बात में वह ग्रूवी और सुपर और कूल और शिट कहती होगी। अधेड़ावस्था में क्यों मर्दों की अक्ल पर पर्दा पड़ जाता था? बीवी का तो न सही, लेकिन ऐसी हरकतें करते वक्त क्यों उन्हें अपने नौजवान बच्चों का भी ख्याल नहीं रहता था? उसने अपनी मारुति कार अपने कोठी के कंपाउंड में दाखिल की। उसने कार का इंजन बंद किया, लेकिन बाहर निकलने का उपक्रम न किया। उस घड़ी उसका जी चाहा कि वह कोठी में दाखिल हो। अपने पति का सारा व्यक्तिगत सामान, उसके कागजात, उसके कपड़े, खास तौर से उसका कोहनियों पर चमड़े का पैबंदों वाला उसका ट्विड का भूरा कोट एक विशाल ढेर की सूरत में एक जगह पर रखे, उस पर मिट्टी का तेल छिड़के और उसे माचिस दिखा दे। उसने एक गहरी सांस लेते हुए असहाय भाव से गर्दन हिलाई और कार से बाहर निकली। कोठी के मुख्य द्वार की चाबी अपने पर्स में टटोलती हुई वह आगे बढ़ी। मुख्य द्वार पर पहुंचकर वह ठिठकी। दरवाजा थोड़ा सा खुला था। वह तो उसे ठीक से बंद करके गई थी। क्या रणबीर वापस लौट आया था?
ऐसे भरी दोपहर में कभी लौटा तो नहीं था वो। तो क्या वह ही सुबह बेध्यानी में दरवाजा ठीक से बंद करके नहीं गई थी? हो तो सकता था ऐसा। आखिर उसका दिमाग तो सीमा नाम की कुतिया और अपने पति के उसे से नाजायज ताल्लुकात की तरफ लगा हुआ था। वह दरवाजा ठेल कर भीतर दाखिल हुई। किसी के दिखाई देने से पहले ही उसे भीतर किसी की मौजूदगी का एहसास होने लगा। गोविंद पवनीकर अभी ऊपर बेडरूम में ही था कि उसे कोठी के कंपाउंड में एक कार आकर खड़ी होने की आवाज आई। लेकिन जब तक बकरे की बीवी ने भीतर कदम रखा, तब तक वह नीचे आकर ड्राइंग रूम में एक सोफे पर बैठ चुका था। उसने बड़ी बेबाकी से बकरे की बीवी की तरफ देखा। वाह! वह मन ही मन बोला, क्या शानदार औरत थी। कौन कह सकता था कि वह दो नौजवान बच्चों की मां थी। साले खाते पीते लोगों में सभी में यह खूबी होती थी, उम्र के साथ पिलपिला नहीं जाते थे वे। रश्मि उसके करीब पहुंचकर ठिठकी। वह अपलक पहलू में एक बड़ा सा ब्रीफ केस रखे सोफे पर बैठे उस शख्स को देखने लगी जो कि पता नहीं कौन था। कौन हो तुम? फिर वह बोली, अपुन फोर्ट से आयला है मैडम। पवनीकर उठकर खड़ा हुआ और बड़े अदब से बोलने की कोशिश करने लगा। होम मेंटेनेंस कंपनी से पानी का, बिजली का, रेफ्रिजरेशन का, मोटर गाड़ियों का, फर्नीचर का, हाउस पेंटिंग का, वॉलपेपर का कैसा भी काम हो, हमेरे जिम्मे एकदम फर्स्ट क्लास वर्क। तुम भीतर कैसे आए? दरवाजे से वो खुला था। तो क्या हुआ? दरवाजा खुला होने का मतलब यह थोड़े ही है कि तुम भीतर घुसे चले आओ। मैडम, अपुन पहले घंटी बजायला था, दरवाजा नॉक भी किएला था, फिर भी अपुन कोई चोर थोड़े ही है। अपुन तो हो मेंटेनेंस। तुम जो भी कोई हो, निकलो यहां से। मैडम, आप मेरा प्रपोजल तो सुने। नहीं सुनना, आउट। अपुन बहुत कम रकम के मंथली कॉन्ट्रैक्ट में। तुम जाते हो या मैं पुलिस को फोन करूं? वो काहे को? यहां से निकल जो नहीं रहे हो। अपुन तो मना नहीं किएला है, जा भी तो नहीं रहे हो। कम से कम सुन तो लो कि मैं अपना कोई कार्ड वार्ड हो तो यहां छोड़ जाओ। जरूरत होगी तो मेरे हस्बैंड तुम्हारी कंपनी में फोन कर लेंगे। कार्ड तो हमेरे पास नहीं है। तो फिर चिट्ठी लिख देना। ठीक है, अपुन जाता है।
पवनीकर ने ब्रीफ केस उठाया, गुस्से में तमतमाती रश्मि का अभिवादन किया। अभिवादन करते वक्त एक हसरत भरी निगाह उसके पुष्ट जिस्म पर दौड़ाई और लंबे डग भरता हुआ वहां से बाहर निकल गया। रश्मि दरवाजे के पास पहुंची। उसने उस आदमी को कोठी के कंपाउंड से निकलकर सड़क पर पहुंचते देखा। उसके देखते देखते एक टैक्सी उसके करीब आकर रुकी जिसे कि एक हिप्पीनुमा लंबे बालों वाला दुबला पतला लंबा आदमी चला रहा। वह उसने दरवाजा बंद कर लिया। वह चारों तरफ निगाह दौड़ाने लगी। कोई चीज गायब तो नहीं लग रही थी। वह ऊपर अपने बेडरूम में पहुंची। वहां उसने उस वार्डरोब को चेक किया जिसमें कि उसके जेवरात और नकदी होती थी। वार्डरोब का ताला पूरी चौकासी से बंद था और भीतर का माल सही सलामत था। शायद वह आदमी सच बोल रहा था। जरूर उसी से दरवाजा खुला रह गया था और वह घर के किसी व्यक्ति के इंतजार में भीतर जा बैठा था। उसने यही फैसला किया कि पुलिस को फोन करना बेकार था। रंगे हाथों पकड़े जाने से बाल बाल बचा अपुन पवनीकर टैक्सी चलाते चेट्टियार को कह रहा था, अपुन बेडरूम में पकड़ा जाता तो पता नहीं क्या हंगामा होता। ओह, अपुन ऊपर ही था जब कि वो साली वहां पहुंच गई थी। पहुंचते ही घर में घुस आती तो अपुन अभी ऊपर ही होता। वो मालूम नहीं क्यों उधर पहुंचकर भी कार में बैठी रही। सीधे भीतर आ जाती तो बहुत घोटाला हो जाने का था। बकरे की बीवी की जगह चेट्टियार बोला, खुद बकरा भी वापस आया हो सकता था। बरोबर। पीछा कैसे छुड़ाया औरत से? पवनीकर ने बताया। होम मेंटेनेंस कंपनी चेट्टियार खुश होता हुआ बोला, वाह, खूब लाइन मारा। पवनीकर हंसा। काम हुआ। बरोबर हुआ, पवनीकर बोला। उसने ब्रीफ केस खोलकर चेट्टियार को दिखाया। ब्रीफ केस में एक कोहनियों पर चमड़े के पैबंदों वाला ट्विड का भूरा कोट था, एक सफेद कमीज थी, एक कार्डराय की पैंट थी और एक तिरछी धारियों वाली लाल टाई थी। काई माल पानी नहीं मिला, चेट्टियार बोला। मिलता तो जरूर, पवनीकर बोला, लेकिन माल पानी टटोलने का टेम ही नहीं मिला। पहले ही बाई उधर पहुंच गया। पण एक जैकपॉट तो फिर भी लगा। जैकपॉट? हाँ, यह देख। पवनीकर ने ब्रीफ केस में रखे कपड़े एक ओर सरकाए तो नीचे से एक रिवाल्वर प्रकट हुई। रिवाल्वर? चेट्टियार मंत्रमुग्ध स्वर में बोला।
हाँ। पवनीकर बोला, बढ़िया विलायती रिवाल्वर। पूरी भरी हुई। अब अपना बकरा एकदम फिट हो जाएगा। साला। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। Asterisk asterisk asterisk. Times Sachin Shukla की ऑटोमोबाइल कंपनी के ऑफ़िस में रणबीर राणा उसके सामने बैठा था। कैसे आए, बिरादर? शुक्ला मीठे स्वर में बोला। मैं राणा बड़ी संजीदगी से बोला, तुमसे कुछ पूछना चाहता था। क्या? तीन महीने पहले की बात है। तुम्हें याद होगा एक रात को हम डिनर के बाद सैंतूर से लौट रहे थे तो धारावी के एक चालू बार में घुस गए थे, जहाँ हमें दो लड़कियाँ मिली थीं। पहले तुम एक के चक्कर में पड़े थे, फिर दूसरी के चक्कर में पड़ गए थे। याद है? याद है तो सही कुछ कुछ। शुक्ला संदिग्ध भाव से बोला। दूसरी लड़की कैबरे डांसर थी। उसका नाम अनिता था। साउथ इंडियन थी वो। अच्छा वो। वो सांवली सी तरबूज जैसी छातियों वाली लड़की जो खड़ी खड़ी भी हिलती रहती थी। वही साली क्या रसीली चीज़ थी। लेकिन बहुत चालाक। एक नंबर की खुर्राट। उसका कोई अता पता जानते हो? नहीं। क्यों? जब लड़की इतनी पसंद आ गई थी तो यह सब पूछा तो होगा। तुम तो बुरे के घर तक पहुँचने वाले आदमी हो। नहीं पूछा था। क्यों? सच बताओ। हाँ। प्लीज़। लड़की का माल असबाब अच्छा था लेकिन नीयत बहुत बद थी। हाथ के हाथ ही रंडियों की तरह भावताव करने लगी थी। मेरा तो लगभग फ़ौरन ही उससे दिल हट गया था। ओह! लेकिन एकाएक यह यूँ बोला जैसे कोई भूली बात याद आ गई हो, तुम साले कहाँ भाग गए थे उस रोज मुझे धारावी में अकेला छोड़कर? मैं दूसरी लड़की के साथ गया था। दूसरी, जो कि असल में पहली थी। हाँ, सीमा सीमा नाम था उसका। तुम उसके साथ थे। कहाँ साथ गए थे? अपने दादर वाले फ्लैट में। वह चली गई। हाँ। शुक्ला, पिछले तीन महीने से वह मेरी गर्लफ्रेंड है।
शुक्ला यूँ भौंचक्का सा उसकी तरफ़ देखने लगा जैसे उसे अपने कानों पर विश्वास न हो रहा हो। वाह! फिर वह बोला, वाह, उस्ताद के भी कान काट डाले। ज़रूर तुम्हारे लिए ही किसी ने कहा है कि अंदर से बड़े जालिम, बाहर से बड़े भोले। मेरा अंदर बाहर एक है, इसीलिए रश्मि उस लड़की से, सीमा से ताल्लुकात की बाबत जानती है। क्या? क्या बात है यार? आज तो बम पर बम छोड़े जा रहे हो। राणा खामोश रहा। रश्मि कैसे जान गई? शुक्ला मंत्रमुग्ध स्वर में बोला। मैंने बताया। तुमने बताया। आज तुम ज़रूर मेरी जान लेकर मानोगे। एकाध ऐसा बम और फोड़ोगे तो देख लेना, मुझे हार्ट अटैक हो ही हो। ड्रामा मत करो। तुमने क्यों बताया रश्मि को? यह एक लंबी कहानी है। उसमें तुम्हारी दिलचस्पी नहीं होगी। मैं तुमसे यह जानना चाहता हूँ कि क्या तुम मुझे कोई ऐसा तरीका सुझा सकते हो जिससे कि मैं अनिता को या सीमा को तलाश कर सकूँ। सीमा को किस लिए? जब वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है तो। थी। और स्थायी रूप से मेरे दादर वाले फ्लैट में रहती थी। लेकिन अब वो वहाँ से गायब हो गई है। मैं उसे तलाश करना चाहता हूँ। तुम्हारी निगाह में कोई तरीका हो उसे तलाश करने का? नहीं है। मैं उसे कोई पहले से थोड़े ही जानता था। तो वहीं तुम्हारे सामने धारावी के उस बार में मुझे मिली थी। मुश्किल से पाँच मिनट बात की थी मैंने उससे। फिर अनिता आ गई थी। उसके साथ में बड़ी हद एक घंटा रहा होऊँगा। बस। कहानी खत्म तब के बाद से मैं आज ही तुम्हारी जुबानी उन लड़कियों का ज़िक्र सुन रहा हूँ। मुझे भला क्या मालूम होता उनके बारे में। मैंने सोचा शायद मालूम हो। नहीं मालूम। जिस लड़की का तुम तीन महीने से बाजा बजा रहे हो, जब उसके बारे में तुम कुछ नहीं जानते तो मैं क्या जानता होऊँगा। मैंने सोचा शायद इत्तफाक से। नहीं, ऐसा कोई इत्तफाक नहीं हुआ। तुम तो लड़कियाँ फांसते रहते हो इसलिए। मैं लड़कियाँ फांसता नहीं रहता, बिरादर, शुक्ला तनिक आहत भाव से बोला, मैं उनकी मोहब्बत में गिरफ़्तार हो जाता हूँ। I fall in love. Real genuine love from the core of my heart. क्यों नहीं? क्यों नहीं? मैं सच कह रहा हूँ। ज़रूर।
दरअसल मेरा यह जो दिल है न, वह बड़ी नज़ाकत से अपने दिल को छूता हुआ बोला, यह बहुत नर्म है। I have a very tender heart, I have tremendous capacity of loving women. मेरी बात सुनो। तुम्हारी ही सुन रहा हूं। नहीं सुन रहे हो, अपनी सुना रहे हो। लो मार दिया न डायला। मैं यह पूछ रहा हूं कि क्या उन दोनों लड़कियों में से किसी को तलाश करने का कोई तरीका सुझा सकते हो? वह कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, धारावी के उस बार से पूछताछ करने पर कोई तरीका निकल सकता है। मैंने पूछताछ की थी, कोई नतीजा नहीं निकला। सीमा के बारे में तो कतई कोई नतीजा नहीं निकला था। अनिता के बारे में पूछने पर पता लगा था कि वह कल वहां नहीं आई थी। आज पूछने गया तो पता लगा आज भी नहीं आई थी। तो क्या हुआ, कल आ जाएगी। शायद न आए तो परसों आ जाएगी, अगले रोज आ जाएगी। मैं उसे जल्दी तलाश करना चाहता हूं। क्यों? है कोई वजह? असल में तुम्हारी तलाश का मरकज कौन है, अनिता या सीमा? सीमा। लेकिन अनिता को मैं इसलिए तलाश कर रहा हूं क्योंकि वह सीमा की सहेली थी। अगर वह मिल जाए तो भी मुझे सीमा का कोई अता पता मिल सकता है। हूं। सारी बिरादर, मैं तो तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता इस मामले में। छोकरीबाजी के अपने तमाम तजुर्बात के बावजूद लगी। Now you are insulting me. छोड़ो, एक और बात बताओ। वो भी पूछो। तुम्हारी बीवी को कभी तुम्हारी करतूतों की खबर नहीं। करतूतें? कौन सी करतूतें? छोकरीबाजी की करतूतें। My dear friend, that is not करतूतें, that is love. Real genuine honest to God twenty four carat love. Love एक से होता है, अनेक से नहीं। आम आदमी को एक से होता है। मैं आम आदमी नहीं, मेरा दिल बहुत बड़ा है। उसमें लव के लिए आम आदमी के दिल से ज्यादा गुंजाइश है। ऐसा कहीं होता है? बराबर होता है। वो बादशाह सुलेमान नहीं था। उसे हजारों औरतों से real genuine honest to God 24 carat love था। क्यों था? क्योंकि उनका दिल बड़ा था, बड़ा विशाल, समुद्र जैसा। तुम बादशाह सुलेमान हो? फुल न सही, उसका पॉकेट एडिशन तो होगा ही।
तुमने कभी गोभी का फूल देखा है? देखा है। क्यों? उसकी एक खूबी नोट की है। कौन सी खूबी? गोभी के फूल का छोटे से छोटा हिस्सा भी मुकम्मल फूल जैसा ही होता है। बस यूँ समझ लो कि बादशाह सुलेमान। इस मामले में ज्ञान अर्जित करने के लिए मैं फिर कभी आऊँगा। अभी मेरा सवाल यह था कि तुम्हारे अफेयर्स की कभी तुम्हारी बीवी को खबर लगी? लगी। दो तीन बार लगी। एक बार तो रंगे हाथों पकड़ा गया था। अच्छा। हाँ। कहकर गई थी पाँच दिन के लिए मायके जा रही हूँ। तीन दिन में लौट आई। है कोई भरोसा औरत जात की ज़ुबान का? उस पर क्या प्रतिक्रिया हुई? कुछ भी नहीं। कुछ तो हुआ होगा। आखिरकार कुछ भी नहीं हुआ। थोड़ा भड़की, थोड़ा लाल पीली नीली हरी हुई। कुछ दिन मुँह सुजाए रही। फिर धीरे धीरे सब कुछ नॉर्मल हो गया। आई सी। तुम्हारे साथ क्या हुआ? रश्मि पर तुम्हारे अफेयर की क्या प्रतिक्रिया हुई? वह बहुत खफा हुई। उसने बच्चों का वास्ता देकर मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश की, इस बात की भी दुहाई दी कि मैंने उसके साथ धोखा क्यों किया। फिर फिर बस। उसने तुम्हें छोड़ जाने की धमकी नहीं दी, यह नहीं कहा कि एकाएक उसका स्वर बड़ा नाटकीय हो उठा, अब मैं एक पल भी तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। नहीं। या तुम्हें कहा हो कि दूर हो जाओ मेरी नज़रों से। नहीं। रात को इकट्ठे सोए थे। नहीं। लेकिन उसने मेरे साथ सोने से कोई एतराज नहीं जताया था। मैंने ही सोचा था कि इतना बड़ा सदमा पहुंचाकर अब मुझे उसके सिर पर ही सवार नहीं रहना चाहिए। फिर क्या बात है? मैं तुम्हारी राय पूछ रहा हूँ। मैं जानना चाहता हूँ कि आगे क्या होगा। लड़की से ताल्लुकात रखने का अभी भी इरादा है। नहीं। तो उसे ढूंढ क्यों रहे हो? वो कोई और मसला है। तुम्हारी कोई कीमती चीज़ ले उड़ी है? यही समझ लो मैंने पूछा है, अब आगे क्या होगा? तुम्हारे और रश्मि के बीच में। हाँ। अगर अभी तक कुछ नहीं हुआ तो आगे भी कुछ नहीं होगा। वो थोड़ा अरसा मोह सुजाए रहेगी, उस दौरान तुम उसमें जरा न्यारे न्यारे रहना ताकि आग पर घी छिड़कने जैसी कोई बात न हो सके। फिर धीरे धीरे सब कुछ अपने आप ही नॉर्मल हो जाएगा।
अच्छा। हाँ। यह मेरा जाती तजुर्बा है। बस कुछ दिन जरा न्यारे न्यारे रहना उससे ताकि इस मसले पर किसी तबसरे या तकरार की नौबत न आए। मैं औरत जात को खूब जानता हूँ। सिर्फ इसी तरीके से उसका मूड सुधरेगा और वह नॉर्मल होगी। समझ गए? हाँ। क्या करना है तुमने आइंदा दिनों में? रश्मि से न्यारे न्यारे रहना है। That's a good boy. Asterisk asterisk asterisk. Rana factory पहुंचा। Any news? उसने अपनी सेक्रेटरी रेखा से पूछा। खेतान साहब का फोन आया था, रेखा ने बताया। और बस। मेरे घर से फोन नहीं आया। मेरी बीवी का नहीं। ओह, पता नहीं क्यों राणा को बड़ी मायूसी हुई। डाक मैंने आपकी मेज पर रख दी है। सब रूटीन लेटर हैं, सिर्फ एक लिफाफा खास है जिस पर पर्सनल एंड कॉन्फिडेंशियल लिखा था, इसलिए मैंने उसे नहीं खोला। मैंने उसे डाक पर सबसे ऊपर रख दिया है। गुड। अब जरा खेतान साहब का नंबर लगाना। रेखा को नंबर डायल करता छोड़कर वह अपने निजी ऑफिस कक्ष में दाखिल हुआ। वह अपनी मेज के पीछे जा बैठा और उसने वह बंद लिफाफा उठाया जो कि डाक पर सबसे ऊपर रखा हुआ था। उसने नोट किया कि उस पर उसका नाम और उसकी फैक्ट्री का पता टाइप से अंकित किया गया था और उस पर भेजने वाले का कोई नाम पता नहीं था। लिफाफे पर कोई डाक टिकट या डाकखाने की मोहर भी नहीं लगी हुई थी, जिससे लगता था कि वह डाक से नहीं भेजा गया था, बल्कि किसी ने खुद वहां पहुंचकर उसे फैक्ट्री के लेटर बक्स में डाला था। उसने लिफाफा खोला। भीतर कोई भारी सी चीज थी जो कि उसने लिफाफे का खुला मुंह मेज की तरफ किया तो वह मेज पर उसके सामने आ गिरी। वह बैंक के लॉकरों जैसी एक चाबी थी जिस पर 438 का अंक गुदा हुआ था। लिफाफे में से एक टाइपशुदा चिट्ठी भी बरामद हुई। वह चिट्ठी पढ़ना शुरू करने ही लगा था कि टेलीफोन का बजर बजा। उसने फोन उठाया। खेतान साहब कोर्ट गए हैं, उसे रेखा का स्वर सुनाई दिया, शाम तक लौटेंगे। ठीक है, वह बोला, शाम को फिर नंबर ट्राई करना। Yes sir. वह फिर लिफाफे से बरामद हुई चिट्ठी की तरफ आकर्षित हुआ। जैसा कि उसे अंदेशा था, चिट्ठी उन्हीं मवालियों की निकली जो उसे ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे थे।
उसने बड़े गौर से चिट्ठी को दो तीन बार पढ़ा और फिर उसे फाड़कर रद्दी की टोकरी में डाल दिया। उसने फोन उठाकर रेखा को बजर दिया। वह लाइन पर आई तो राणा माउथ पीस में बोला, मुझे एक ऐसा लिफाफा चाहिए जिसमें एक लाख के सौ सौ के नोट आ सकते हों। Yes sir. एक मिनट में दस गुना बारह का एक पीला लिफाफा उसकी मेज पर पहुंच गया और दस मिनटों बाद भारी भरकम बन चुका वह लिफाफा उसके सामने पड़ा था। उसने अपने एक पैड में से एक कागज फाड़ा, उस पर मोटे मोटे अक्षरों में कुछ शब्द घसीटे और फिर उसे भी दोहरा करके पीले लिफाफे में डाल दिया। अंत में उसने गोंद लगाकर लिफाफे को मजबूती से बंद किया और रेखा को भीतर बुलाया। शहर एयरपोर्ट पर वह बोला, एक नई तरह का लॉकर यूनिट लगा है, तुम्हें उसकी खबर है? रेखा ने इनकार में सिर हिलाया। वह लॉकर यूनिट एक तरह का सेल्फ सर्विस क्लाकरूम है। लॉकर एक एक रुपए के सिक्के डालने से ऑपरेट होता है। आई सी। यह लिफाफा और चाबी एयरपोर्ट के लॉकर नंबर 438 में रखकर आनी है। मैं चाहता हूं यह काम तुम खुद करके आओ। तुमने चाबी से लॉकर नंबर 438 खोलना है, लिफाफा और चाबी अंदर रखनी है और लाकर बंद करके लौट आना है। जब मैं चाबी अंदर रख दूंगी, रेखा तनिक उलझनपूर्ण भाव से बोली, तो लॉकर बंद कैसे करूंगी? वो लॉकर खुलते चाबी से हैं, लेकिन बंद अपने आप होते हैं। जब चाबी अंदर होगी तो कोई उसे खोलेगा कैसे? वो हमारी सिर दर्द नहीं। लेकिन Rekha, do as told. Yes sir. कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यह ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। Asterisk asterisk asterisk. Vijay Shankar Chettiar airport के टॉयलेट में जाकर स्मैक का नशा कर चुका था और उस घड़ी पूरी तरंग में होने की वजह से बहुत बढ़िया मूड में था। उस वक्त वह टैक्सी ड्राइवर की वर्दी में था, इसलिए उसकी लॉकर यूनिट के करीब मौजूदगी किसी को हैरान करने वाली नहीं थी। प्लेन के मुसाफिर अक्सर टैक्सी ड्राइवरों को लॉकर से सामान निकाल कर जाने को बोला करते थे। पवनीकर से हासिल हुई चाबी से उसने लॉकर का ताला खोला।
भीतर एक खूब फूला हुआ, भारी भरकम पीला बंद लिफाफा पड़ा था। अयो मुरुगन, वह प्रसन्न भाव से बोला। उसने लिफाफा वहां से निकाला, अपने वाली चाबी भीतर पड़ी चाबी के करीब फेंकी और लॉकर बंद कर दिया। लिफाफे को मजबूती से थामे और लाख रुपए के नोटों की कल्पना करते हुए वह टैक्सी स्टैंड पर पहुंचा। वहां जब उसे खूब तसल्ली हो गई कि कोई उसके पीछे वहां तक नहीं आया था तो वह वहां खड़ी अपनी टैक्सी में सवार होकर वहां से रवाना हो गया। वह निर्विघ्न धारावी पहुंच गया। वहां वीडियो पार्लर के कबूतर के दड़बे जैसे ऑफिस में पवनीकर और नागवानी मौजूद थे। दोनों की प्रश्नसूचक उत्सुक निगाहें चेट्टियार पर टिक गईं। विक्ट्री, चेट्टियार खुशी से दमकता हुआ बोला और उसने पीला लिफाफा उन दोनों के बीच मेज पर रख दिया। झूलेलाल, नागवानी कृतज्ञ भाव से बोला। पवनीकर लिफाफा उठाकर अपने हाथों में तोलने लगा। एयरपोर्ट से फिर वह बोला, कोई तेरे पीछू तो नहीं लगा था? नक्को, चेट्टियार पूरे विश्वास के साथ बोला। अब लिफाफा खोल तो सही, नागवानी बोला, रोकड़े की झलक तो देखने दे। अरे अब भी ये तो कुछ भी रोकड़ा नहीं। पवनीकर बोला, पूरा BEES LAKH KA BAKRA है अपना सेठ। अब भी तो एक बटा बीस रोकड़ा ही मिलेला है। पवनीकर ने बड़े यत्न से ब्लेड से काटकर लिफाफे को एक सिरे से खोला और उसे अपने सामने मेज पर उल्टा कर दिया। सारी मेज नोटों के आकार में कटी अखबारी कतरनों से भर गई। तीनों भौचक्के से कतरनों को देखने लगे। कतरनों के साथ एक दोहरा किया हुआ सादा कागज था। नागवानी ने उसे उठाया और खोलकर सीधा किया। उस पर लिखा था, कतरने संभाल कर रखना हरामजादो, बत्ती बनाने के काम आएंगी। क्या है? पवनीकर के मुंह से निकला। नागवानी ने चुपचाप कागज उसे थमा दिया। पवनीकर ने कागज पर लिखी इबारत को पढ़ा और फिर असहाय भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, पता नहीं क्या होएला है साले जमाने को डोट अपुन इतनी ईमानदारी से साले सेठ को बताएला है कि वो एकदम फिट होएला है, पण सेठ समझता ही नहीं। समझता है अपुन बंडल मारेला है। Asterisk asterisk asterisk. अगली सुबह राणा की फोन पर खेतान से बात हुई। कल कैसे फोन किया था? राणा ने पूछा।
तुम्हें यह बताने के लिए उसे खेतान की आवाज़ सुनाई दी कि अभी मेरी अपने हेडक्वार्टर वाले पुलसिए यार मानेकर से बात नहीं हो पाई है, लेकिन मैं उससे संपर्क करने की पूरी कोशिश में हूँ। आई सी। और क्या खबर है? मैंने अपनी बीवी को सब कुछ बता दिया है। क्या? हाँ, मैंने खूब सोच विचार कर यह कदम उठाया था। ये लोग मेरी बीवी पर मेरी करतूत की पोल खोल देने की धमकी देकर मुझे ब्लैकमेल करना चाहते थे, यूँ मैंने उनकी ब्लैकमेलिंग का आधार ही खत्म कर दिया। मैंने ही अपनी बीवी के आगे हकीकत बयान कर दी। उसे यह भी बता दिया कि तुम्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही थी। नहीं, फिलहाल यह नहीं बताया। लेकिन तुम्हारी बेटी, तुम्हारे फैक्ट्री वाले, मेरी बेटी तक उनकी पहुँच नहीं हो सकती। फैक्ट्री वाले या सोसाइटी वाले मेरे बारे में क्या सोचते हैं, इसकी मुझे परवाह नहीं। उनकी वजह से जो जिल्लत मुझे उठानी पड़ेगी वो मैं उठा लूंगा। कहने का मतलब यह है कि मेरी तरफ से वो साले मवाली अब अपने वीडियो कैसेट की बत्ती बनाकर एक दूसरे के हलक में धकेल सकते हैं। बहुत बोल्ड कदम उठाया राणा। मुझे यही कदम मुनासिब लगा था। मेरी डीसीपी मानेकर से बात हो जाने तक तो इंतजार कर लेते। वो मेरी कोई मदद नहीं कर सकता था। जिन मवालियों की मैं सूरतें तक नहीं पहचानता, उनसे तुम्हारा डीसीपी वो कैसेट कैसे बरामद करवा सकता था? उन लोगों के ऐसी बातों की तह तक पहुंचने के अपने साधन होते हैं। तो वह उन्हें अब आजमा ले। अगर तीनों मवाली गिरफ्तार हो जाएं तो मुझे बहुत खुशी होगी। बहरहाल अब मेरा उनकी धमकी से खौफ खाने का इरादा नहीं। लेकिन तुम मुझे मानेकर से बात करने से तो नहीं रोक रहे हो ना? नहीं, बात करने में क्या हर्ज है। गुड, मैं तुम्हें फोन करूंगा नतीजे की बाबत। जरूर। उसने रिसीवर रख दिया। पिछली रात उसने फैक्ट्री में ही गुजारी थी। हर क्षण वह वहां मवालियों में से किसी का फोन आने की प्रतीक्षा करता रहता था, लेकिन फोन नहीं आया था। पता नहीं किस फिराक में थे हरामजादे। क्या लिफाफे में नोटों की जगह अखबार की कतरने पाकर वे भड़के नहीं थे? उसके ख्याल से तो लिफाफा खुलते ही उनका फोन आ जाना चाहिए था। अब फोन न आया होना उसे अतिरिक्त चिंता में डाल रहा था। सारा दिन फोन के इंतजार में बीता। फोन न आया।
शाम को आठ बजे के करीब उसने अपनी कोठी पर फोन किया। रश्मि लाइन पर आई। मैं बोल रहा हूं। वह धीरे से बोला। कहाँ हैं आप? फैक्ट्री में। रात कहाँ थे? फैक्ट्री में। घर क्यों नहीं आए? यहां बहुत काम था। काम था। अब आ रहे हैं आप? कपड़े बदलने। आ जाऊं? मेरे से क्यों पूछ रहे हैं? घर आपका है, मर्जी आपकी है। वह खामोश रहा। कपड़े बदलने आ रहे हैं। इसका मतलब है आज की रात भी घर पर गुजारने का इरादा नहीं है। यहां बहुत काम है। काम? मेरी करतूत की दास्तान सुनकर पता नहीं अभी तुम्हें मेरी सूरत देखना गवारा होने लगा होगा या नहीं। यह है असल बात जिसकी वजह से रात घर नहीं घुसे। कल या आज डाक से तो कुछ नहीं आया। क्या आना था? कोई पैकेट, पार्सल, किताब के साइज का डाक से आया हो या कोई हरकारा देकर गया हो, ऐसा तो कुछ नहीं आया यहां। छोटी का कोई फोन वोन आया हो? फोन आया था आज। कुछ खास तो नहीं कह रही थी? नहीं, हालचाल पूछ रही थी, हालचाल बता रही थी। ठीक है, मैं थोड़ी देर में आता हूं। आपका घर है, जब मर्जी आना। उसने संबंध विच्छेद कर दिया। वह ऑफिस से निकला और बाहर कंपाउंड में पहुंचा। कंपाउंड में जहां उसकी कोंटेसा खड़ी थी वहां नीम अंधेरा था। वह कार के करीब पहुंचा। ड्राइविंग साइड के दरवाजे का ताला खोलकर वह भीतर बैठ गया तो उसके महसूस किया कि दरवाजा खुलने पर कार की डोम लाइट नहीं जली थी। जरूर बल्ब फ्यूज हो गया था, उसने मन ही मन सोचा। उसने इंजन स्टार्ट किया। कार को रिवर्स गियर में डालकर उसे बैक करने की नीयत से जब उसने गर्दन घुमाकर पीछे झांका तो एक रिवाल्वर की नाल को अपनी तरफ झांकते पाया। राणा के मुंह से आह निकल गई। तब फ्यूज नहीं हुआ था, जानबूझकर बंद किया गया था ताकि उसकी कार की पिछली सीट पर छुपा बैठा वह नकाबपोश उसे दिखाई न दे।
पैनल लाइट जलने से जो हल्की सी रोशनी कार में हुई थी, उसमें राणा ने नकाबपोश का दुबला पतला लंबा आकार देखा और देखे नकाब के नीचे से कंधे पर छितरे उसे हिप्पीमा लंबे बाल। तो फोन इसलिए नहीं आया था क्योंकि वे खुद उस पर झपटने का इरादा किए हुए थे। क्या है? वह अपने स्वर में संतुलित रखने का भरसक प्रयत्न करता हुआ बोला। गाड़ी को यहाँ से निकालकर मेन रोड पर लेकर चलो, नकाबपोश, जो कि चेट्टियार था, बोला, कोई गड़बड़, कोई शरारत हुई तो गोली। तुम मुझे कहाँ ले जाना चाहते हो? मालूम हो जाएगा। राणा ने आदेश का पालन किया। गाड़ी मेन रोड पर पहुँच गई। अब किधर चलूं? वह बोला। अभी सीधे। चेट्टियार बोला। ठीक है। गाड़ी मंथर गति से सड़क पर दौड़ चली। मेरी बीवी के पास वीडियो कैसेट नहीं पहुँचा। कुछ क्षण बाद राणा बोला। इसलिए नहीं पहुँचा, चेट्टियार बोला, क्योंकि हमने भेजा नहीं। क्यों नहीं भेजा? क्योंकि तुमने उसकी कोई परवाह नहीं दिखाई। मैं अपने साथियों से बोला कि अपना बकरा ऊँची सोसाइटी का सेठ है और ऊँची सोसाइटी की बातों की हमें क्या खबर है। क्या पता ऊँची सोसाइटी में रखैल रखना फैशन बन गया हो और बीवियों को इन बातों से एतराज ही न लगता हो। सोसाइटी भी शायद यही कहती कि बेचारे की बीवी उसे सेक्स के मामले में राजी नहीं रखती होगी, तभी तो बेचारा गैर औरत के पीछे भागा। यानी कि मानते हो कि उस वीडियो कैसेट से तुम लोगों को कुछ हासिल होने वाला नहीं। हाँ, मानते हैं। ब्लैकमेलिंग बड़ा टेढ़ा धंधा है दोस्त, हर किसी के बस का नहीं। खासतौर से तुम लोगों के, तुम तो भूखे को रोटीन बेच सको, प्यासे को पानी ने बेच सको। शायद तुम ठीक कह रहे हो। अगर मैं ठीक कह रहा हूँ तो अभी भी मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हो? हमें एक बार और आजमा लो, एक आखिरी बार। हम तब भी फेल हो गए तो हम खुशी खुशी समुंदर में डूब मरेंगे। होगी। अब क्या करोगे? करेंगे तो वही जो पहले किया था। यानी कि फिर कोई वीडियो फिल्म दिखाओगे? हाँ, लेकिन इस बार की फिल्म छक्के छुड़ा देने वाली। मैं कुछ दोस्तों को बुला लेता, उनका भी मनोरंजन हो जाता।
पहले खुद देख लो, तुम्हें पसंद आ गई तो तुम्हारे दोस्तों को भी दिखाने का इंतजाम कर देंगे। आई सी। वैसे मुझे पूरा विश्वास है कि तुम कभी नहीं चाहोगे कि तुम्हारा कोई दोस्त या कोई भी उस फिल्म को देखे। ऐसा? हाँ। फिर तो बहुत ही धमाकेदार फिल्म होगी। हाँ, बहुत ही बहुत ही ज्यादा। कब दिखाओगे? अभी। फिल्म देखने ही चल रहे हैं। गुड। अब जरा बाजू में करके गाड़ी रोको। क्यों? सेठ, दो बातें मीठी मीठी हो गईं तो भूल गया मैं कौन हूं और मेरे हाथ में क्या है। राणा ने तत्काल गाड़ी रोकी। चेट्टियार ने काले कपड़े का एक गिलाफ सा उसकी गोद में डाल दिया। यह क्या है? राणा बोला। नकाब है, बहुत मोटी। पहन लेने के बाद कुछ नहीं दिखने वाला। स्टीयरिंग के पीछे से परे हटो और इसे ओढ़ लो। लेकिन सेठ, एकाएक चेट्टियार बड़े क्रूर स्वर में बोला, मैं तभी तक मीठी मीठी बातें करता हूं जब तक मेरा नशा नहीं उखड़ने लगता। उस हालत में पहुंचने तक मेरे हाथ भी कांपने लगते हैं। तब मेरे न चाहते हुए भी रिवाल्वर का ट्रिगर खींच सकता है। मालूम? राणा ने तुरंत उसके आदेश का पालन किया। चेट्टियार अगली सीट पर पहुंचा। उसने अपनी जैकेट की जेब से बहुत हल्के स्टील की दो हथकड़ियां निकाली और उन्हें राणा के बाएं हाथ और बाएं पाव में और दाएं हाथ और दाएं पाव में यूं पिरो दिया कि राणा सीट पर गठड़ी सी बनकर रह गया। चेट्टियार ने कार को खुद चलाना शुरू किया। राणा कतई अंदाजा न लगा सका कि कार कहाँ जा रही थी। दस मिनट बाद कार रुकी। चेट्टियार ने उसकी हथकड़ियां खोल दी, लेकिन चेहरे पर से नकाब न उतारी। फिर उसने उसे बाह पकड़कर कार से बाहर निकाला और वैसे ही एक तरफ ले चला। कुछ क्षण बाद उसे रोका गया और एक कुर्सी पर धकेल दिया गया। फिर उसके चेहरे पर से नकाब उतार दी गई। वह आंखें मिचमिचाकर इधर उधर देखने लगा। उसे कुछ न दिखाई दिया। पता नहीं नकाब की वजह से उसकी आंखों को कुछ हो गया था या वहां घुप्प अंधेरा था। फिर अंधेरे में एक क्षण को टार्च चमकी। उस एक क्षण में उसने महसूस किया कि वह एक मिनी थिएटर में था।
फ़िल्म देखने को तैयार हो जा, सेठ। फिर उसे एक परिचित स्वर सुनाई दिया, नाम स्क्रीन पर नहीं आएगा इसलिए अपुन तेरे को बतायला है। फ़िल्म का नाम है BEES LAKH KA BAKRA। तभी स्क्रीन पर रोशनी हुई। उस रोशनी में उसने देखा कि वह प्रोजेक्शन टीवी की स्क्रीन थी। उसके पहलू में एक और टीवी और वीसीआर पड़े थे जिनके करीब एक नकाबपोश खड़ा था। फिल्म शुरू हुई। स्क्रीन पर जो पहली सूरत उभरी वह सीमा की थी। उसके चेहरे से उलझन और आशंका के भाव स्पष्ट रूप से परिलक्षित हो रहे थे। बाई भयभीत है, टीवी के पहलू में खड़ा नकाबपोश जो कि पवनीकर था, बोला, जानना मांगता है कि अपुन उसे किधर लायला है, क्यों लायला है। अपुन बोला, सीमा बाई तेरे को फिल्म में रोल करना मांगता है। स्क्रीन पर दृश्य बदला। राणा को सीमा एक तारीक कमरे में एक कुर्सी के साथ बंधी दिखाई दी। वह एक सफेद न और एक स्कीवी पहने थी। रस्सी उसके टखनों के साथ, घुटनों के साथ और कमर के साथ बंधी हुई थी। उसके हाथ कुर्सी के पीछे कहीं इस प्रकार बंधे हुए थे कि कंधे खिंच गए थे और उसका उन्नत वक्ष और उन्नत लगने लगा था। फिर स्क्रीन पर दो हाथ प्रकट हुए। दोनों हाथों ने एक झटके से सीमा की स्कीवी फाड़ दी और और उरोजों पर से उसकी अंगियां अधेड़ कर अलग की। अब यह कमर तक नंगी दिखाई दे रही थी। एक हाथ उसके उन्नत सुडौल वक्ष को सहलाने लगा। शानदार बनी हुई है अपनी सीमा बाई, पवनीकर बोला, क्यों सेठ? फिर हाथ स्क्रीन से गायब हो गए। स्क्रीन पर अपने बंधनों से जोर आजमाइश करती अर्धनग्न सीमा दिखाई देती रही। दृश्य बदला। उस दृश्य में कैमरे का कोण भी बदला हुआ था। अब कैमरा सीमा के पीछू है। पवनीकर बोला, अब कैमरा वो दिखाएला है जो सीमा देख रही है। देख सेठ, सीमा क्या देख रही है। कैमरा सीमा से कोई दस फुट पर पड़ी एक मेज पर फोकस हुआ। फिर जूम होकर मेज का दृश्य करीब आया तो राणा ने देखा कि मेज पर एक शिंकजा फिक्स था जिसमें एक लंबी नाल वाली रिवाल्वर इस प्रकार फंसी हुई थी कि उसका रुख सीधे सीमा की तरफ था। रिवाल्वर पहचानाता है सेठ? राणा रिवाल्वर पहचानता था। वह रिवाल्वर उसकी अपनी थी।
स्क्रीन पर केवल रिवाल्वर का क्लोज अप यूँ उभरा कि रिवाल्वर पर लिखा उसका नंबर तक दिखाई देने लगा। रिवाल्वर निश्चय ही उसकी अपनी थी। नंबर से वह बात निर्विवाद रूप से सिद्ध हो गई थी। कैमरा मिड शॉट की पोजीशन में पहुँचा। स्क्रीन पर केवल मेज दिखाई देने लगी। फिर स्क्रीन पर एक हाथ प्रकट हुआ। उस हाथ में उसका कोहनियों पर चमड़े के पैबंदों वीड़ का भूरा कोट था। हाथ ने कोट मेज पर गिरा दिया। अपना कोट तो पहचानता होएगा, सेठ। भीतर दर्जी बिल्ले के नीचे तुम्हारे नाम का भी बिल्ला भी लगेला है। बरोबर। राणा खामोश रहा। उसने बड़ी बेचैनी से थूक निगली। सेठ, अब जरा रिवाल्वर के घोड़े को देख। राणा ने देखा। रिवाल्वर फिर धीरे धीरे क्लोज अप में आ रही थी। उसने देखा रिवाल्वर के ट्रिगर के साथ एक बारीक लेकिन मज़बूत तार बंधी हुई थी। ये तार है जो रिवाल्वर के पीछू कहीं जायला है। तार खींचने से घोड़ा खिंचेगा और गोली चल जाएगा। रिवाल्वर की मूठ पर तुम्हारी उंगलियों के निशान हैं। यूँ गोली चलाने से वे निशान बिल्कुल नहीं बिगड़ेंगे। कुछ समझा, सेठ? राणा का गला सूखने लगा। उसे अपनी ज़ुबान चमड़े की तरह खुश्क हो गई महसूस होने लगी। अब अपनी फ़िल्म की हीरोइन को देख। स्क्रीन पर कुर्सी से बंधी अर्धनग्न सीमा दिखाई दी, उसके चेहरे पर भय और आतंक के भाव का स्पष्ट रूप से परिलक्षित थे। अब धमकी स्पष्ट थी। वह उन्हें बीस लाख रुपया नहीं देगा तो वे लड़की को मार डालेंगे। लेकिन बात उतनी ही नहीं थी। अगले ही सीन ने साबित कर दिया कि उन लोगों के जहन में उसकी कल्पना से कहीं ज़्यादा खतरनाक इरादे थे। अगले सीन में स्क्रीन वाली मेज और कुर्सी से बंधी सीमा दोनों दिखाई दिए। फिर एकाएक रिवाल्वर की तार खींची, फिर खींची, फिर खींची। चेहरे पर हाहाकार के भाव लिए राणा अपनी रिवाल्वर की सारी गोलियाँ सीमा के सीने पर बरसती देखता रहा। हर फायर के साथ सीमा तड़फी, उसका शरीर धनुष की तरह मुड़ा और फिर अंत में निश्चेष्ट होकर दोहरा हो गया। उसका सिर नीचे लटक गया। उसकी छाती में से भल भल करके बहता खून साफ़ दिखाई दे रहा था। राणा भौचक्का सा स्क्रीन को देख रहा था। जो कुछ वह देख रहा था, उस पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। आखिरकार वह एक फ़िल्म ही तो देख रहा था। फ़िल्मों में इस प्रकार मरते लोग आम दिखाए जाते थे, लेकिन वे कोई सच में ही थोड़े ही मर गए होते थे।
एन वही बात वीडियो के पास खड़े मवाली ने कह दी। अब अपना सेठ सोच रहा है कि वो फिल्म देखेला है। लड़की सच में नहीं मरी। जो खून वह देख रहा है वह जरूर टमाटर की चटनी है। क्या? राणा खामोश रहा। उसने अपने खुश्क होठों पर जुबान फेरी। स्क्रीन पर एक हाथ प्रकट हुआ। उसने बालों से पकड़कर सीधा का सिर ऊंचा किया। राणा को सीमा की पथराई हुई आंखें साफ दिखाई दी। राणा के बाल पकड़े व्यक्ति के दूसरे हाथ में एक एकदम साफ शीशा प्रकट हुआ। हाथ शीशे को सीमा के नाक और मुंह के पास ले गया। कितनी ही देर वह शीशे को यूं ही थामे रहा। शीशे पर सीमा की चलती सांस के सबूत के तौर पर कोई भाप न पैदा हुई। शीशे की वैसे कोई जरूरत नहीं सेठ, वैसे ही तेरे को दिखाई दिएला है कि इतने टेम में एक बार भी छोकरी की पलक नहीं झपकी। अब उसकी छाती में बने सुराख देख। कैमरा जूम होता हुआ गोलियों से छलनी सीमा की छाती पर टिका। हर सुराख से खून अभी भी रिस रहा था। हरामजादो, कमीनो, राणा के मुंह से अपने आप ही निकल गया, यह क्या किया तुमने? क्या किया तो तेरे को साफ दिखाई दिएला है। ये पूछ कि क्यों किया, बल्कि सोच और खुद समझने की कोशिश कर। राणा के मुंह से बोल न फूटा। तू तू इस लड़की का मर्डर किएला है। जिस रिवाल्वर से मर्डर होएला है वो तुम्हेरी है। उस पर तुम्हारी उंगलियों के निशान हैं। कोट तुम्हारा है। उस पर छोकरी के खून के छींटों के निशान हैं। लाश हमेरे कब्जे में है। हमेरे कहने पर जब पुलिस उसे बरामद करेगी तो वह कुर्सी से बंधी नहीं होएंगी, वो और ही हालत में आएंगी। वो एकदम मादरजात नंगी होएंगी, नंगी होएंगी और ऐसा मालूम होएगा कि तू उसको रेप किएला है। पुलिस तेरे को पकड़कर ले जाएगा और फिर तू फांसी पर झूलता दिखाई देगा, घड़ियाल के पेंडुलम का माफिक। क्या तुम हरामजादों ने, राणा रुधे कंठ से बोला, मुझे फंसाने के लिए उस बेगुनाह की जान ले ली। अभी तू फंसा किधर है? फंसेगा तो तब जब फिर रोकड़ा देने से इनकार करेगा, या फिर मेरे को बत्ती बनाने का वास्ते अखबारों की कतरने भेजेगा। क्या कु तेरे को मालूम है हम क्या चाहते हैं?
मैं पहले की कह चुका हूँ कि एक मुश्त इतनी बड़ी रकम का इंतजाम नहीं कर सकता। अपुन भी पहले ही बोलेला है कि एक मुश्त नहीं तो किश्तों में कर। एक लाख कल, फिर एक लाख अगले महीने, हर महीने एक लाख, बीस लाख पूरा होने तक। क्या? राणा चुप रहा। लॉकर नंबर 438 का चाबी कल तेरे पास फिर पहुंच जाएगा। कल तेरे को खुद उधर एक लाख रुपया छोड़कर आने का है। इस बार अपुन कोई शरारत नहीं मांगता, अपुन नोटों की कतरने नहीं मांगता। सेठ, अगर कल शाम आठ बजे तक तू उधर रोकड़ा लेकर नहीं जाएगा या ये देखने को कि लॉकर कौन खोलता है, तू उधर कहीं छुपकर खड़ा होने की कोशिश करेगा तो रात को ही छोकरी का लाश, तेरा कोट और तेरा रिवाल्वर पुलिस के कब्जे में होएगा। क्या? राणा खामोश रहा। अब उठ, तेरे को रास्ते लगाने का है। आगे जो सोचना अपने घर के रास्ते में सोचना। राणा बड़ी कठिनाई से उठकर अपने पैरों पर खड़ा हो पाया। तुम चाहते क्या हो? कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। Asterisk asterisk asterisk. Rana Colaba अपनी कोठी पर न गया। बाकी की रात उसने अपने दादर वाले फ्लैट पर जागी आंखों से सीमा के सपने देखते गुजारी। उसे लगता था जैसे उस फ्लैट में अभी भी सीमा चल फिर रही हो, उसके साथ हंसी ठिठोली कर रही हो, उसके लिए ड्रिंक तैयार कर रही हो, उसे रतिसुख की अद्भुत अनुभूति करा रही हो। उसकी अक्ल कहती थी कि सीमा मर चुकी थी, लेकिन उसका दिल उस हकीकत को कबूल करने को तैयार नहीं होता था। लेकिन दिल के न मानने से हकीकत थोड़े ही बदल जाती थी। सीमा न सिर्फ मर चुकी थी, बल्कि उसकी वजह से उसकी जान गई थी। उस रात विस्की के कई पैग पीकर भी उसे नशा न हुआ। सवेरा हुआ तो उसे सुशील खेतान को फोन करना सूझा, वैसे ही जैसे पहली बार की दुश्वारी के वक्त सूझा था, और उसने उसी फ्लैट से उसे फोन किया था। लेकिन फायदा क्या था उसे फोन करने का? पहले की तरह इस बार भी जरूर वह यही राय देता कि उसे पुलिस की शरण में जाना चाहिए था। वैसे देर सवेर तो उसे पुलिस के पास जाना पड़ ही सकता था, हालात ही उसे पुलिस के पास ले जा सकते थे, क्योंकि अब वह मामूली ब्लैकमेल का मामला नहीं रहा था।
अब वह कत्ल का मामला था। फिर भी अभी वह पुलिस के पास नहीं जा सकता था। मौजूदा हालात में पुलिस का रुख करने से उस पर तबाही बरपा सकती थी। आखिर उसका अपने परिवार के लिए भी कोई फर्ज था। सीमा उसकी वजह से मरी थी। वह उसकी बीवी या उसके बच्चों की वजह से नहीं मरी थी। वह पुलिस के पास नहीं जा सकता था। मौजूदा हालात से दो चार होने के लिए उसे कोई और रास्ता अख्तियार करना पड़ना था। और कौन सा रास्ता? अपने उस सवाल का फिलहाल उसके पास कोई जवाब नहीं था। लेकिन एक बात निश्चित थी, हालात से घबराकर हथियार डाल देने वाला वह भी नहीं था। हर दुश्वारी का कोई हल होता था, हर सवाल का कोई जवाब होता था, हर भूल भुलिया का कोई रास्ता होता था। अगर वह इतना भी मालूम कर पता कि वे मवाली असल में कौन थे तो कुछ बात न सकती थी, तो उनसे निपटने की कोई सूरत निकल सकती थी। यह बात उसे बहुत जंची। उसे किसी भी सूरत में पता लगाना चाहिए था कि असल में वे मवाली कौन थे। फिर वह हमलावरों पर हमला कर सकता था। उसे तनिक राहत महसूस हुई। वह कोलाबा अपनी कोठी पर पहुंचा। कालबैल के जवाब में रश्मि ने दरवाजा खोला। आप तो रात को आने वाले थे, वह शिकायत भरे स्वर में बोली। जरूरी काम पड़ गया था, वह भीतर दाखिल होता हुआ बोला। अपनी गर्लफ्रेंड के साथ। उसने कहा होगा न जाओ। सैया छुड़ा के बहिया थी। फैक्ट्री में काम पड़ गया था। सारी रात का? हाँ, मैंने फैक्ट्री में फोन किया था, वहां तो आप नहीं थे। मैं हैंगर में कहीं होऊंगा। चौकीदार कहता था पार्किंग में आपकी कार भी नहीं। अंधा है साला, कुछ ठीक से देख नहीं पाता। आपने फोन पर कहा था कि आप थोड़ी देर में आ रहे हैं, लेकिन सारी रात न आए। आपने सोचा फिक्र में मेरी क्या हालत हुई होगी। I am sorry. दोबारा फोन ही कर दिया होता। मुझे सूझा नहीं। क्यों नहीं सूझा? क्योंकि मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम्हें मेरी फिक्र होगी। मेरा मतलब है अभी भी। रश्मि ने बड़े आहत भाव से अपने पति की तरफ देखा। I said I am sorry. Honest. वह खामोश रही। राणा सीढ़ियों की तरफ बढ़ चला।
रश्मि कुछ क्षण उसे सीढ़ियाँ चढ़ता देखती रही, फिर कुछ सोचकर वह भी उसके पीछे हो ली। वह ऊपर पहुँची तो उसने अपने पति को डबल बेड की अपनी ओर की साइड टेबल का एक दराज टटोलते पाया। जानते हैं वह धीरे से बोली, परसों में क्या करने वाली थी? नहीं। राणा बोला, बताओ। मैं इस घर में मौजूद आपका सारा सामान एक जगह इकट्ठा करके उसे आग लगा देने वाली थी। लगाई क्यों नहीं? मुझे अंदेशा था। किस बात का? कि उस आग में कहीं मैं भी छलांग न लगा दूँ। यह मेरे गुनाह की मुझे बहुत बड़ी सजा होती। आप ढूंढ क्या रहे हैं? अपनी रिवाल्वर। हमेशा यहाँ होती थी। अब नहीं है। कहाँ गई? वह उठकर सीधा हुआ और पत्नी की तरफ़ घूमा। तुम बताओ, वह बोला। मैं बताऊँ, वह हड़बड़ाई। मेरा मतलब है शायद तुम्हें कोई अंदाज़ा हो, ज़्यादातर तो तुम ही घर में रहती हो, पिछले दो तीन दिनों में यहाँ कोई आया था। कोई कौन? वह बोली, एकाएक उसके स्वर में सख्त आ गई थी। कोई भी कोई बिजली वाला, कोई नलके वाला, कोई टीवी मैकेनिक, ऐसा ही कोई और छोटा मोटा काम करने वाला। नहीं, कोई नहीं आया, उसके स्वर में फिर नरमी आ गई। सोचो, याद करो, शायद कोई आया हो। दूध वाला आता है, अखबार वाला आता है, लेकिन वे लोग कोठी के भीतर थोड़े ही कदम रखते हैं। शायद रखा हो, नहीं रखा। कोई घर घर फिरने वाला सेल्समैन आया हो। सेल्समैन वह सोचने लगी, आया तो था ऐसा एक आदमी। वह अपने आप को फोर्ट की किसी होम मेंटेनेंस कंपनी का प्रतिनिधि बता रहा था। मैं दोपहर को किटी पार्टी में से वापस लौटी तो मैंने उसे नीचे ड्राइंग रूम में बैठा पाया था। वो भीतर कैसे घुसा? कहता था दरवाज़ा खुला था इसलिए वो भीतर आ बैठा। दरवाज़ा खुला कैसे था? मुझे खुद हैरानी है। मैं तो उसे ठीक से ही बंद करके गई थी। लेकिन आपकी दी परेशानी की वजह से मेरी दिमागी हालत ठीक नहीं थी, इसलिए हो सकता है असल में दरवाज़ा मेरे से ठीक से बंद न हुआ हो।
देखने में कैसा था वो? देखने में तो मवाली सा लगता था। भाषा भी वैसी ही बोलता था। तभी तो मैंने उसे फौरन यहाँ से निकाल दिया था। वो खाली हाथ था। नहीं, एक ब्रीफकेस था उसके पास, काफी बड़ा सा, अटैची केस से मिलता जुलता। कोई सवारी थी उसके पास जिसका कि तुमने नंबर देखा हो? कोई स्कूटर, मोटरसाइकिल, कार वगैरह? नहीं, लेकिन मैंने उसे बाहर सड़क पर जाकर एक टैक्सी पर सवार होते देखा था। तुमने कहा वह भाषा मवालियों जैसी बोलता था, इसका क्या मतलब हुआ? वही जो बम्बैया भाषा चालू लोग बोलते हैं, आएला गएला होएला जैसी। उस बात में राणा उत्तेजित हो उठा। तुमने उसकी सूरत ठीक से देखी थी? हाँ, रश्मि बोली। उसका हुलिया बयान कर सकती हो? हुलिया? देखने में कैसा था वो? कद काठ कैसा था? नयन नक्श कैसे थे? चमड़ी की रंगत कैसी थी? बाल कैसे थे? चश्मा लगाता था या नहीं? मूछे रखता था या नहीं वगैरह। रश्मि सोचने लगी। फिर धीरे धीरे उसने उसका हुलिया बयान करना शुरू किया। कुछ रश्मि ने बताया वह वैसे राणा के दिमाग में जो लिख गया। यह पक्की बात है। फिर राणा ने पूछा कि तुमने पहले कभी उसकी सूरत नहीं देखी थी? हाँ, पक्की बात है, रश्मि बोली। तुम उसे दोबारा देखी तो पहचान लोगी? फौरन, गोली की तरह। गुड। क्या यही रिवाल्वर चुरा कर ले गया है? ऐसा ही मालूम होता है। कुछ और तो गायब नहीं है? मेरा ट्वीड का भूरा कोट गायब है, दो कोहनियों पर चमड़े के पैबंदों वाला। वही। और मेरी उसके साथ की कार्डराय की पैंट और एक धारियों वाली लाल टाई भी नहीं दिखाई दे रही। कोई इक्का दुक्का कपड़ा और भी गायब हो सकता है जिसकी यहाँ गैरमौजूदगी इस वक्त मेरे नोटिस में नहीं आ रही। उन घिसे हुए कपड़ों का कोई क्या करेगा? अगर उसने कपड़े ही चुराने थे तो आपके कई एकदम नए सूट यहाँ पड़े थे। उसे वही कपड़े पसंद आए होंगे। वार्डरोब में पड़ा जेवर और कैश तो सही सलामत है।
मैंने तभी देखा था। वार्डरोब खोलने का उसे मौका नहीं मिला होगा। तुम जल्दी जो लौट आई थी। रिवाल्वर का वो क्या करेगा? जरूर उसे दिखाकर लोगों को लूटेगा। बढ़िया रिवाल्वर आसानी से मिलती कहाँ है? ऊपर से कीमती चीज होती है वैसी रिवाल्वर। छह हजार रुपए की आती है। यूं तो वह रिवाल्वर दिखाकर मुझे ही लूट सकता था। मैं काफी जेवर पहने थी। वह घबरा गया होगा। कोई एकाएक ऊपर से आ जाए तो चोर के हाथ पांव फूल जाते हैं। उसके तो हाथ पांव फूले नहीं मालूम होते थे। वह तो बड़े इत्मीनान से सोफे पर पसरा बैठा था। रिवाल्वर और कपड़ों की चोरी की कोई और वजह भी तो हो सकती है। और कौन सी वजह? राणा सक पका कर बोला। यह तो आपको मालूम हो। मुझे नहीं मालूम। मैं जरा नहा आऊं। मैंने फैक्ट्री वापस लौटना है। आप मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। आप मुझसे बहु कुछ छुपा रहे हैं। मुझे साफ साफ बताइए असल में क्या बात है। प्लीज बताइए। मैं आपकी पत्नी हूं। मुझे हर बात जानने का हक है। प्लीज बताइए। उत्तर देने के स्थान पर राणा जल्दी से बाथरूम में घुस गया। चैप्टर दो। राणा खेतान बोला, मानेकर साहब से मिलो। तुम पुलिस के ये वो डीसीपी हैं जिनका मैंने तुमसे जिक्र किया था। और मानेकर यह मेरा फ्रेंड और क्लाइंट रणबीर राणा है। चैम्बूर में इसकी फैक्ट्री है, सिग्मा एप्लायंसेज के नाम से। राणा ने डीसीपी मानेकर से हाथ मिलाया। वे तीनों पुलिस हेडक्वार्टर से थोड़ी ही दूर लेमिंगटन रोड पर स्थित एक काफी हाउस में बैठे थे। डीसीपी एक उम्रदराज लेकिन गठा हुआ रोबीला मराठा था, जो कि काफी आने तक मौसम की, बंबई शहर के रहन सहन की दुश्वारियों की और टीवी के बोर प्रोग्रामों की बातें करता रहा। खेतान साहब ने मुझे आपकी प्रॉब्लम के बारे में बताया है। फिर एकाएक मानेकर बोला, ब्लैकमेलिंग के ऐसे केस पुलिस के पास कभी नहीं पहुंचते क्योंकि ब्लैकमेलिंग का शिकार अपनी करतूत से शर्मिंदा होता है और उसका पर्दाफाश होने के ख्याल से खौफ खाया होता है। पेशेवर लड़कियां सोसाइटी के संभ्रांत प्रतिष्ठित व्यक्तियों को अपने जाल में आम यूं फांस लेती हैं।
मेरा वास्ता किसी पेशेवर लड़की से नहीं था। राणा ने विरोध किया। लेकिन सिचुएशन वैसी ही है। आपके नाजायज ताल्लुकात का पर्दाफाश करके आपको ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है। आप पैसे वाले हैं, कारखानेदार हैं, पैसा देना आप अफोर्ड कर सकते हैं। लेकिन देना नहीं चाहता। कोई भी नहीं देना चाहता, जनाब। कोई राजी से देना चाहता हो तो फिर वह ब्लैकमेलिंग थोड़े ही हुई, फिर तो यह आर्थिक सहायता हुई जो कि आपने किसी की की। राणा खामोश रहा। खेतान साहब कहते हैं कि आप एक फैमिली मैन हैं, इज्जतदार शहरी हैं और पहली बार ऐसे झमेले में फंसे हैं। हालात के हवाले होकर। खाम खा राणा ने सहमति में सिर हिलाया। ऐसी सिचुएशन में पुलिस आपकी यूँ मदद कर सकती है कि आप उन ब्लैकमेलरों को यह आश्वासन दें कि आप उनकी मांग पूरी करने को तैयार हैं। रकम की अदायगी के लिए आप उनसे वक्त और जगह मुकर्रर करें। हम सादी वर्दी वाले पुलिसकर्मी साये की तरह आपके पीछे लगा दें जो कि ऐसे मौके पर रकम लेने आए ब्लैकमेलर को धर दबोचें। लेकिन अगर उनके ब्लैकमेलिंग रैकेट में फंसने का मेरा इरादा न हो तो। तो भी आप बहाना तो कर सकते हैं कि आपका ऐसा ही इरादा है। आप ऐसा करेंगे तभी तो पुलिस को ब्लैकमेलरों तक पहुँचने का मौका मिलेगा। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। राणा ने खेतान की तरफ़ देखा। मानेकर साहब खेतान ने खंखार कर गला साफ़ किया और फिर बोला, राणा का ब्लैकमेलिंग रैकेट में फंसने का कतई कोई इरादा नहीं है, इसीलिए इसने सारी असलियत पहले ही अपनी बीवी को बता दी हुई है। अच्छा। मानेकर की भवे तनी, यह नई बात है मेरे लिए। सेक्स बेस्ड ब्लैकमेलिंग रैकेट में फंसे आदमी से ऐसी दिलेरी की उम्मीद अमूमन की तो नहीं जाती। अगर ये ऐसा हौसलामंद कदम पहले ही उठा चुके हैं तो फिर तो बात ही खत्म हो गई। बात खत्म नहीं हो गई। राणा बोला, या यूँ कह लीजिए कि उनकी तरफ़ से खत्म हो गई है, मेरी तरफ़ से नहीं। अपनी बीवी को असलियत बताकर मैंने उनकी धमकी तो फेल कर दी है, लेकिन मैं अभी भी चाहता हूँ कि वे पकड़े जाएँ।
उसके लिए मैंने पहले ही अर्ज किया है कि या आप ब्लैकमेलिंग की रकम अदा करें या ऐसा करने का बहाना करें। और कोई तरीका नहीं। और तरीका यह है कि आप उन लोगों की, सबकी नहीं तो कम से कम एक की शिनाख्त की कोई सूरत निकालें। तब आपकी रिपोर्ट की बिना पर हम उसे गिरफ्तार कर लेंगे और फिर उससे सब कुछ कुबुलवा लेंगे। फर्ज कीजिए वे लोग हालात को ज्यादा पेचीदा बनाने की कोशिश करते हैं। की कोशिश करते हैं। वो कैसे? वो लड़की को भी धमकाने लगते हैं या मुझे और ज्यादा जिच करने के लिए वे लड़की का कत्ल कर देते हैं। ऐसा कैसे कर सकते हैं वो? लड़की तो उनके साथ मिली हुई है। अपने साथी को वो कोई नुकसान क्यों पहुंचाएंगे? मैंने कहा है फर्ज कीजिए वो ऐसा करते हैं। उन्होंने ऐसा कोई इशारा दिया है आपको? नहीं। फिर आप नाहक ऐसा सोच रहे हैं। वो लड़की को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। वो खामखा खून से अपने हाथ क्यों रंगेंगे? खून जैसा अपराध तो वो तभी करेंगे जबकि उन्हें कोई अतिरिक्त लाभ दिखाई दे रहा होगा। लड़की के खून से उन्हें क्या अतिरिक्त लाभ पहुंच सकता है? पता नहीं। सो देयर यू आर. शायद उन्हें लगता हो कि लड़की के कत्ल के बाद वे मेरे पर ज्यादा दबाव डाल सकते हैं। कैसे? कैसे डाल सकते हैं? मुझे लड़की के कत्ल के इल्जाम में फंसाकर। अब आपकी कल्पना बहुत ऊंची उड़ान ले रही है। मानेकर का स्वर तनिक उपहासपूर्ण हो उठा। अब आप सस्ते जासूसी नावलों जैसी बातें कर रहे हैं। वैसी ही सही, लेकिन फर्ज कीजिए। देखिए जनाब, मानेकर गंभीरता से बोला, पुलिस का महकमा फर्ज की हुई बातों से नहीं चलता। पुलिस का महकमा चलता है सबूतों की बिना पर, जबकि अभी तक तो आपने इसी बात का कोई सबूत पेश नहीं किया है कि आपको वाकई ब्लैकमेल किया जा रहा है। ऐसी बात पर राणा तनिक रुष्ट स्वर में बोला, मैं आपसे झूठ बोलूंगा। झूठ तो आप नहीं बोलेंगे, लेकिन यह भी तो हो सकता है कि कोई आपसे मजाक कर रहा हो, कोई आपको नाहक हलकान करने की कोशिश कर रहा हो। बंबई शहर में ऐसे विदूषकों की कमी नहीं जो अपनी मौज के लिए ऐसे मजाकों पर उतारू हो सकते हैं। ऐसा नहीं है। ब्लैकमेल तो मुझे किया जा रहा है। आप कहते हैं तो जरूर ऐसा ही होगा। और मुझे फंसाने के लिए लड़की का इस्तेमाल किया जा सकता है।
किया जा सकता है या किया जा चुका है? किया जा सकता है। आप इस बाबत कोई रिपोर्ट लिखाने को तैयार हैं? नहीं। आप ब्लैकमेलिंग की बाबत कोई रिपोर्ट लिखाने को तैयार हैं? वो भी नहीं। तो फिर इस मीटिंग का क्या फ़ायदा हुआ? कुछ नहीं। मानेकर ने बड़े अप्रसन्न भाव से खेतान की तरफ़ देखा। यहाँ की फिश कटलेट्स बहुत बढ़िया हैं। खेतान जल्दी से बोला, राणा साहब ने इतना कुछ फर्ज कराया, मेरी तरफ़ से यह फर्ज कीजिए कि हम तीन यार यहाँ फिश कटलेट खाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। और वह वेटर को आवाज़ देने लगा। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। स्टूडियो के काउंटर के पीछे बैठा पुष्पराज नागवानी एक जली हुई माचिस की तीली से कान खुजा रहा था जबकि उसने सड़क के पार एक कॉन्टेसा कार आकर रुकती देखी। उसकी निगाह कार पर से भटकने ही लगी थी कि उसने कार से बाहर निकलते बकरे को देखा। वह हड़बड़ाया। झूलेलाल नागवानी के मुँह से निकला, चैन से नहीं बैठता, कर्मा मारा। फिर आ गया। धंधा मंदा था। केवल एक ग्राहक भीतर था। दोपहर बाद से उसी ग्राहक के भीतर कदम पड़े थे। वह बैठा बोर हो रहा था और उस रोकड़े के सपने देख रहा था जो कि उस रात बकरा एयरपोर्ट के लॉकर में रखकर जाने वाला था जबकि बकरा फिर वहाँ आ गया था। कुछ सोचकर वह जल्दी से काउंटर के पीछे से निकला और लाउंज में बैठी लड़कियों से बोला, धंधा संभालना। मैं थोड़ी देर में आता हूँ। वहाँ चार लड़कियाँ बैठी थीं, चारों की गरदनें सहमति में हिली। नागवानी स्टूडियो से बाहर निकल गया और इमारत के पहलू में बनी संकरी गली में दाखिल हो गया। उसने एक बार घूमकर देखा तो बकरे को स्टूडियो की तरफ़ बढ़ता पाया। पिछवाड़े के आठ गुना दस के छह कमरों में से एक का दरवाज़ा उस गली में खुलता था। उसने चाबी लगाकर वह दरवाज़ा खोला और भीतर दाखिल हुआ। वह एक ऑफिसनुमा कमरा था जहाँ कि वह नई लड़कियों के इंटरव्यू लेता था और जिसकी दीवारों पर बेशुमार लड़कियों की तस्वीरें लगी हुई थीं। वहाँ से उसने पवनीकर को फोन किया। साई लाइन लगी तो वह व्यग्र भाव से बोला, वो फिर आ गया। कौन? पवनीकर ने पूछा, कौन फिर आ गया?
अपना बकरा और कौन? अब क्या मांगता है वो? मालूम नहीं। मैं तो उसे देखते ही काउंटर से उठकर ऑफिस में आ गया। अच्छा किया। अच्छा तो किया, लेकिन। क्या लेकिन? मेरे को डर लगता है। भेजा फिरेला है। किस बात का डर लगता है? अबे साले बेवकूफ, तू उसे पहचानता है, वो तुझे नहीं पहचानता है। क्या? वो मुझे नहीं पहचानता? नागवानी यूं बड़बड़ाया जैसे कोई भूली बात याद आ गई हो। बरोबर, लेकिन वो बार बार इधर क्यों आता है? बार बार किधर? दूसरी बार ही तो आएला है। दूसरी बार भी क्यों? पवनीकर ने उत्तर न दिया। हल्लो, नागवानी व्यग्र भाव से बोला। सोचने दे, सोचने दे। क्या सोचने? देख, तू उधर अपने ऑफिस में ही बैठ, अपुन पहुंचता है उधर। उस बात से न जाने क्यों नागवानी को बड़ी राहत महसूस हुई। उसने धीरे से रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। वही चारों लड़कियां भीतर बैठी थीं। राणा को चारों के नाम याद थे, कमला, लक्ष्मी, सुनयना, जूली। उसे देखकर जूली के चेहरे पर तत्काल पहचान के भाव आए। जूली मुस्कराई। राणा भी मुस्कराया। राणा करीब आया तो जूली ने पूछा, मिली? कौन? राणा बोला, वही जिसे तलाश कर रहे थे, सीमा। वो नहीं, नहीं मिली। वो कहाँ गया? वो कौन? वो लंबी कलमों वाला मोटा सिंधी जो यहां का धंधा देखता है, जो काउंटर के पीछे बैठा था पिछली बार। क्या नाम है उसका? नागवानी। वो जरा काम से गया है। कब लौटेगा? मालूम नहीं। लेकिन घबराओ नहीं सेठ, तुम्हारा काम उसके बिना भी हो जाएगा। गुड। पिछली बार तो कुछ किएला नहीं था, यूं ही खाली पीली रोकड़ा और टेम वेस्ट किएला था। इस बार भी कुछ करने का है कि नहीं? करने का है तो पसंद करो अपना मॉडल। हाँ हाँ।
तभी पिछला दरवाजा खुला और एक बड़े नाजुक से नौजवान के साथ अनिता ने लाउंज में कदम रखा। नौजवान बिना इधर उधर देखे चुपचाप वहां से बाहर निकल गया। अनिता एक कुर्सी में ढेर हो गई। ओ गार्ड! वह बोली, साला पता नहीं कहाँ कहाँ क्या क्या सीख कर आया हुआ था। अपने सारे शौक मेरे से ही पूरे करना चाहता था। रोकड़ा तो दे गया न। एक लड़की बोली। हाँ खूब, अनिता बोली, पर अभी भी साले के पास ये मोटा सौ सौ के नोटों का बंडल था। मैंने अपना मॉडल पसंद कर लिया है। राणा बोला। किसे पसंद किया? जूली बोली। अनिता को डोट। कमरे में पहुंचकर दरवाजा बंद कर चुकने के बाद अनिता बोली, तुम मेरे नाम से वाकिफ हो, इसका मतलब है यहां पहले भी आए हुए हो। हाँ। राणा सहज भाव से बोला, आया हुआ हूं एकाध बार। वैसे मैंने तुम्हें कहीं और भी देखा हुआ है। और कहाँ? धारावी में, वहां के एक बार में कैबरे करते हुए। क्या बात है, अब वहां नहीं जाती हो? जाती हूं, दो तीन दिन से तो नहीं गई। हाँ। क्यों? क्यों क्या? मर्जी मेरी, मैं क्या किसी की गुलाम हूं? मेरा उधर जाने का नहीं मूड किया, मैं नहीं गई। आई सी। देखा तुम्हें मैंने भी है, लेकिन याद नहीं आ रहा कहां देखा है। यहीं देखा होगा या धारावी के बार में देखा होगा है। अब इरादा क्या है तुम्हारा? मतलब जिस काम के लिए आए हो उसकी कोई तैयारी करते जो नहीं दिखाई दे रहे हो। जल्दी क्या है? लगता है नजारा ही करने के शौकीन हो। नहीं, ऐसी बात तो नहीं। शौक तो सारे ही रखते हैं, अलबत्ता शुरुआत दिलकश नजारे से हो तो आगे आगे जो होना होता है वह अपने आप ही होता चला जाता है। अनिता के चेहरे पर उलझन के भाव आए, यानी कि फिर वह बोली, शुरुआत मैं करूं? हाँ हाँ, क्या हर्ज है?
वह साड़ी और ब्लाउज पहने थी। वह धीरे धीरे अपने ब्लाउज के बटन खोलने लगी। राणा पोलेरायड कैमरे में फिल्म डालने लगा। तस्वीर वाकई खींचोगे? वह इठला कर बोली। तस्वीर भी खींचूंगा। उसके अलावा जो कुछ खींचोगे उसकी फीस अलग से भरनी पड़ेगी। मालूम है। अनिता ने ब्लाउज अपने जिस्म से अलग किया और गया का हुक खोलने लगी। रहती अभी भी बोरीवली में ही हो? तुरंत उसके चेहरे पर हैरानी के भाव आए। कैसे जाना? वह बोली। सीमा नाम की एक लड़की से जाना जो कि तुम्हारी तरह यहाँ काम करती थी। ओह, तुम सीमा को जानती हो न? वह भी बोरीवली में रहती थी। रात को धारावी वाले बार में वह तुम्हें लेने आया करती थी, जहां से कि वह और तुम इकट्ठी बोरीवली जाया करती थीं। तुम तो बहुत कुछ जानते हो। अब सीमा कहाँ है? मुझे नहीं मालूम। मैंने तीन महीने से उसकी सूरत नहीं देखी। अच्छा। हाँ, तुम सीमा को खूब जानते हो? जानता था। मैं उसका स्टेडी कस्टमर था। वो मुझे बहुत पसंद थी, तभी तो उसे तलाश कर रहा हूं। कितने पैसे लेती थी वो तुम्हारे से? कोई फिक्स रेट नहीं था। मैं अपना बटुआ उसके सामने रख देता था। वह जो जी में आता था निकाल लेती थी। कभी कभी तो कुछ भी नहीं निकालती थी। कमाल है। तुम्हें तो मालूम होगा कि वह बोरीवली में कहाँ रहती। हाँ, लेकिन तीन महीने से तो जब देखो उसके कमरे पर ताला ही लटका हुआ मिलता है। तुमने कभी अड़ोस पड़ोस से पूछताछ नहीं की उसके बारे में? मैं क्यों करती? आखिर वो तुम्हारी सहेली थी। इतनी पक्की सहेली नहीं थी। तुम बोरीवली में उसका कमरा मुझे दिखा सकती हो। क्या करोगे देखकर? राणा ने उत्तर न दिया। यह धंधे का टाइम है। मैं इस वक्त बोरीवली नहीं जा सकती। धंधे के लिए तो जा सकती हो। क्या मतलब? लंबे प्रोग्राम के लिए यह जगह ठीक नहीं। तुम मुझे अपने घर लेकर चलो।
लंबे प्रोग्राम की मेरी फीस बहुत ज्यादा है। हजार रुपए मैं दूंगा। आधे अभी दो। राणा ने उसे पांच सौ रुपए दिए। वह खुश हो गई। अब तस्वीर भी तो खींचो, फिर वह एक मादक अंगड़ाई लेती हुई बोली। उसका मन रखने के लिए राणा ने उसकी दो तीन तस्वीरें खींची। अब चलो। तत्काल अनिता अपने कपड़े व्यवस्थित करने लगी। बोरीवली में राणा बोला, पहले तुम मुझे सीमा का कमरा दिखाओगी। कमाल के आदमी हो। अनिता बोली, पहले यह बेहुदा काम करोगे? हाँ। मर्जी तुम्हारी। चलो। दोनों बाहर निकले और गलियारे पार करके लाउंज में पहुंचे। कितनी? बाहर काउंटर अभी भी खाली था। नागवानी नहीं आया। अनिता बोला। जूली ने इनकार में सिर हिलाया। वो कहीं ऑफिस में न हो, मैं देखकर आती हूं। वह फिर वापस गलियारे में घुस गई। हाथ में पोलेराइड कैमरा लिए राणा कुछ क्षण ठिठका खड़ा रहा, फिर वह भी गलियारे में दाखिल हो गया। उसने अनिता को दाईं ओर का आखिरी दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल होते देखा। राणा उस दरवाजे के करीब पहुंचा। दरवाजा पूरी तरह बंद नहीं था, इसलिए वह बड़ी सहूलियत से भीतर झांक सकता था। भीतर एक मेज के पीछे लंबी कलमों वाला सिंधी बैठा था। अनिता उसके सामने खड़ी थी और वह कह रही थी, मैं लंबे प्रोग्राम पर जा रही हूं नागवानी, लौटकर नहीं आऊंगी। लेकिन नागवानी उसकी बात नहीं सुन रहा था। वह हकबकाया सा उसके पीछे दरवाजे पर खड़े राणा को देख रहा था। अनिता एकाएक चौखट लांघता हुआ राणा बोला, क्या है? उसकी तरफ घूमकर अनिता बोला, एक तस्वीर और। राणा बोला। तत्काल उसने कैमरा ऊंचा किया और उसने यूं अनिता की तस्वीर खींची कि उसमें नागवानी भी आ गया। अरे अरे, नागवानी एतराज कर रहा था, तस्वीर मत खींचो, तस्वीर सिर्फ मॉडल की खींचने का है। मैंने मॉडल की ही खींची है। कैमरे में से पोलेराइड प्रिंट बाहर खींचता हुआ राणा सहज भाव से बोला, लेकिन यह केबिन नहीं है, तस्वीर सिर्फ केबिन में खींचने का है।
मैं आइंदा ख्याल रखूंगा। कैमरा वापस करो। यह लो, उसने आगे बढ़कर कैमरा मेज पर रख दिया। यह तस्वीर मुझे दो। क्यों? मैंने फिल्म का पैसा दिया है, कैमरे का किराया भरा है, मॉडल की फीस चुकता की है, फिर तस्वीर तुम्हें क्यों दूं? ये वाली तस्वीर मुझे दो। क्यों? बोला न, वो मेरा माल है, तुम्हें तस्वीर मुझे देनी पड़ेगी। अच्छा, जबरदस्ती? हाँ ठीक है, अगर जबरदस्ती ले सकते हो तो ले लो। राणा ने तस्वीर जेब में रखी और कमरे से बाहर निकल गया। नागवानी की उठकर उसे रोकने की हिम्मत न हुई। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। Asterisk asterisk asterisk. नागवानी हाथों में माथा थामे मेज पर बैठा था जबकि पवनीकर ने ऑफिस में कदम रखा। क्या हुआ? पवनीकर बोला, बकरा गया। उसने मेरी तस्वीर खींच ली। नागवानी के मुंह से कराह की तरह निकला। किसने? उसने। अरे उसका कोई नाम भी बोलेगा कि नहीं? उसने। हमारे बकरे ने वो अनिता के साथ था। अनिता साली इधर आ गई। वो कैमरा लिए उसके पीछे पीछे आ गया। उसने अनिता को आवाज देकर कहा कि एक तस्वीर और और फिर तस्वीर खींच ली। छोकरी की? नहीं, मेरी। उसने जाहिर यही किया था कि वह अनिता की तस्वीर खींच रहा था, लेकिन तस्वीर उसने मेरी खींची थी। तेरे को कैसे मालूम? वो तेरे को फोटो दिखाएला था। नहीं। तो फिर? लेकिन मेरे का मालूम है उसके मन में क्या था। जब उसने यूं मेरी तस्वीर खींची है तो उसे किसी न किसी काम में लाने का तो उसका इरादा होगा ही। तेरा भेजा फिरेला है। वो तेरे को जानता नहीं, तो तेरे को असल किस्से के साथ जोड़ नहीं सकता। वो तेरे को असल में देखा या तेरी फोटो में से देखा, क्या फर्क पड़ेला है। लेकिन तू ही तो कुछ उल्टा सीधा नहीं बक गया। मैं नहीं, बिल्कुल नहीं।
फिर क्या वादा है? फिर क्यों खाली पीली बोम मारेला है? हमेरा बकरा तेरा फोटो खिंचेला है, तू खुद अपना फोटो ऑटोग्राफ मार के उसे दे देगा तो भी क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा तो भी? बकरा क्या बत्ती बनाएगा तेरी फोटो का? नागवानी कुछ न बोला। उसने अपने होठों पर जुबान फेरी। मस्ती मार पार्टनर पवनीकर आश्वासन भरे स्वर में बोला, और नोटों के सपने देख, ढेर सारे नोटों के क्या? नागवानी का सिर अपने आप ही सहमति में हिलने लगा। वी जाना बेकार गया। अनिता ने वहां राणा को सीमा का बंद कमरा दिखा दिया, लेकिन आसपास से भरपूर पूछताछ करने के बावजूद भी सीमा की बाबत वह कोई नई जानकारी न हासिल कर सका। बस यही मालूम हुआ कि पिछले तीन महीनों में वह एक बार भी वहां नहीं लौटी थी। कोई हल्का सा संकेत भी न दे सका कि वहां के अलावा वह और कहां हो सकती थी। निराश राणा फोकट में पांच सौ रुपए कमा चुकी अनिता को असमंजस में पड़ा छोड़कर वापस लौट आया। फैक्ट्री में उसकी बीवी उसका इंतजार कर रही थी। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। पवनीकर को चेट्टियार पास्कल के बार में मिला। पवनीकर ने उसे तस्वीर का किस्सा सुनाया। तस्वीर का बकरा क्या कर सकता है? चेट्टियार सारी बात सुनकर गंभीरता से बोला, कुछ भी नहीं। अपुन बकरे की नहीं, अपने पार्टनर की बात करेला है। उसकी क्या बात है? उसका भेजा फिरेला है, वो हिल रहा है। मेरे को लगता है एक टेम और अपना बकरा उसके सिर पर पहुंच गया तो नागवानी उसके कंधे से लग के फूट फूट के रोने लगेगा और सब बक देगा। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? उसको समझाना होगा। अपुन समझाया, पण मेरे को तसल्ली नहीं कि वो समझ गएला है। यह तो प्रॉब्लम हो जाएगा। बरोबर, पण ये ऐसा प्रॉब्लम नहीं जो फिक्स न हो सकने वाला हो। तू अपने पार्टनर को फिक्स करना मांगता है? तू गिरफ्तार होके जेल जाना मांगता है? नहीं, अपुन भी नहीं मांगता। पण प्रॉब्लम हाथ से निकल गया तो अपुन जेल में ही होएंगे। अभी प्रॉब्लम हाथ से निकल गया है। नहीं, अब भी नहीं। तो तू बोल।
वो अपना पार्टनर है। हमें उस पर निगाह रखनी चाहिए ताकि वह कोई गलत कदम न उठाए, ताकि कोई उसे गलत कदम उठाने के लिए मजबूर न कर सके। अगर प्रॉब्लम फिर भी बना रहा, फिर की फिर देखेंगे। बकरा ब्लैकमेल की एक किश्त चुका दे, फिर समझना कि उसके सींग कट गए। फिर वो डेंजरस नहीं रहेगा। फिर अपने पार्टनर का प्रॉब्लम खुद ही हल हो जाएगा, बरोबर? बरोबर। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। कैसे आई? राणा मंत्रमुग्ध भाव से बोला। कोई खास वजह नहीं। रश्मि बोली, कोई खास वजह नहीं। मैंने आकर आपके किसी काम में विघ्न तो नहीं डाला। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। मुझे तो खुशी है कि तुम खुद यहां आई। हमेशा मैं कहता था तो भी नहीं आती थी। वह मुस्कराई। क्या पियोगी? ठंडा? गर्म? जो कुछ आप पिलाएं। ठंडा या गर्म या दोनों। राणा ने टेलीफोन पर आदेश दिया। तत्काल एक चपरासी दो कोल्ड ड्रिंक के साथ प्रकट हुआ। एक बात बताओ। चपरासी चला गया तो राणा बोला। पूछिए। रश्मि बोली, तुम यह सोचकर तो यहां नहीं आई कि सीमा यहां तुम्हें मेरे पहलू में बैठी मिलेगी। रश्मि सकपकाई। उसने आहत भाव से अपने पति को देखा, फिर पति को विचलित न होता पाकर वह बोली, नहीं, मैं यह सोचकर यहां नहीं आई थी। सच कह रही हो? हाँ। शुक्र है। वैसे जब उसका जिक्र आ ही गया है तो इतना तो बता दीजिए कि आगे आपके क्या इरादे हैं। नहीं, मैं पहले बता चुका हूं तुम्हें। कोई बात नहीं, फिर बता दीजिए। रश्मि उस लड़की से अब कोई ताल्लुकात मुमकिन। क्यों? रश्मि के माथे पर बल पड़ गए, भाव बढ़ा दिया है उसने अपना। वो अब इस दुनिया में नहीं है। आपका मतलब है आजकल वो इस शहर में नहीं है। मेरा वही मतलब है जो मैंने कहा। वो अब इस दुनिया नहीं है। रश्मि वो लड़की मर चुकी है। क क्या? रश्मि हकबका कर बोली। मैं सच कह रहा हूं। क कैसे मर गई?
राणा ने उत्तर न दिया। वह कुछ क्षण खामोश बैठा रहा, फिर वह अपने स्थान से उठा और मेज का घेरा काटकर रश्मि के करीब पहुँचा। उसने अपनी जेब से क्लासिक फोटो स्टूडियो में पत्नी को दिखाया। ये है वो लड़की? रश्मि बोली। नहीं, राणा बोला, ये लड़की कोई और है। सीमा की एक सहेली है ये, लेकिन मैं तुम्हें यह तस्वीर इस लड़की की वजह से नहीं, उस शख्स की वजह से दिखा रहा हूँ जो तस्वीर में इसके साथ दिखाई दे रहा है। इस आदमी को देखो। क्या देखूँ? तुमने पहले कभी इसे देखा है? नहीं। इतनी जल्दी जवाब न दो, पहले तस्वीर को गौर से देखो। मैंने गौर से देखकर ही जवाब दिया है। यह वो आदमी नहीं जिसे तुमने परसों हमारी कोठी में घुसा बैठा पाया था, जो अपने आप को किसी होम मेंटेनेंस कंपनी से आया बताता था। नहीं। पक्की बात? हाँ। ओह। उसने तस्वीर अपनी पत्नी के हाथ से ले ली। है कौन ये? है कोई माहिम में क्लासिक फोटो स्टूडियो करके एक जगह है। वो स्टूडियो यह आदमी चलाता है। नागवानी नाम है इसका। आपने इसकी तस्वीर क्यों खींची? कोई खास वजह नहीं, बस माहौल ऐसा बन गया था कि किसी अज्ञात भावना से प्रेरित होकर मैंने यह तस्वीर खींच ली थी। तुम इसे पहचान लेती तो वजह खास हो जाती। आप वहां क्या करने गए थे? राणा ने उत्तर न दिया। आप क्यों यूं हर बात मेरे से छुपा रहे हैं? मैं आपकी हूं, मैं बताने का हक रखती हूं। कुछ बातों को न जानने में ही भला होता है रश्मि। मुझे ऐसा भला नहीं चाहिए जो हर पल हर घड़ी मुझे हलकान किए रहे। आज मैं हकीकत जानकर ही यहां से जाऊंगी। मैं बैठी हूं यहां, मैं तभी हिलूंगी यहां से जब आप। रश्मि, यह मेरी प्रॉब्लम है, मेरी। मैं तुम्हें इसमें इन्वॉल्व नहीं करना चाहता। सिर्फ आपकी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती जो प्रत्यक्ष या परोक्ष में आपकी भार्या को भी अपने असर में नती हो। जब तक मैं आपकी बीवी हूं तब तक आपकी हर प्रॉब्लम में मेरा इन्वॉल्वमेंट ऑटोमेटिक है। लेकिन आपकी हर प्रॉब्लम मेरी भी प्रॉब्लम है और मुझे उसकी जानकारी हासिल करने का पूरा अख्तियार है।
तुम और परेशान हो जाओगी। मुझे परवाह नहीं। ठीक है। सुनो। राणा ने अक्षरश उसे सब कुछ कह सुनाया। रश्मि मंत्रमुग्ध सी सब कुछ सुनती रही। राणा खामोश हुआ तो वह भौचक्की सी अपने पति का देखती रही। अब बोलो, राणा बोला, क्या कहती हो? रश्मि ने यूँ अपने सिर को झटका दिया जैसे अपने आप को किसी सम्मोहन से मुक्त कर रही हो। क्या पता, फिर वह कठिन स्वर में बोली, वो मरी न हो। इसे कहते हैं, राणा के होठों पर एक फीकी हँसी खेली, विशफुल थिंकिंग। फ़िल्मों में यूँ लोगों को मरता आम दिखाया जाता है। मुझे मालूम है। लेकिन वो वाकई मर चुकी थी। मैंने उसकी पथराई हुई आँखें साफ़ देखी थीं। उसको एक्टिंग में कमाल हासिल होगा। उसकी छाती से भल भल करके खून बह रहा था। फ़िल्मों में ऐसा खून बहता आम दिखाया जाता है। उसकी सांस नहीं चल रही थी। वह अपनी सांस रोके हुए होगी। इतनी देर कोई अपनी सांस नहीं रोक सकता। तो फिर कोई ट्रिक फोटोग्राफी होगी। रश्मि, मुझे पूरा यकीन है कि वो मर चुकी है। यही तो वो लोग चाहते हैं। क्या? कि आपको पूरा यकीन आ जाए कि वो मर चुकी है। देखो, मेरी अक्ल यही गवाही देती है कि मैंने जो जैसे देखा था, वो हकीकतन ऐन वैसे ही हुआ था। लड़की मर चुकी है और उनके पास उसके कत्ल में मुझे फंसाने के तमाम सबूत हैं। मैं यह आशापूर्ण कल्पना करके हाथ पर हाथ रखे नहीं बैठा रह सकता कि लड़की असल में नहीं मरी होगी। मैंने उन लोगों का कहना न माना तो वे फौरन लाश, मर्डर वेपन और मेरे खिलाफ अन्य सबूतों की पुलिस द्वारा बरामदी का कोई इंतज़ाम कर देंगे। फिर मैं सीधा जेल में होऊँगा। अगर आप पहले पुलिस के पास पहुँच जाएँ तो? तो क्या? आप पहले जाकर उन्हें सारी कहानी कह सुनाएँगे तो आपके प्रति उनका रवैया सहानुभूतिपूर्ण होगा। रश्मि मेरे पास अपनी बात को साबित करने के लिए कोई सबूत, कोई सूत्र नहीं है। यूँ मैं पुलिस को सारी कहानी सुनाऊँगा तो वे इसे मेरे दिमाग का खलल करार देंगे और मुझे ठंडे ठंडे रुखसत कर देंगे। पुलिस वाले कोई खाली नहीं बैठे होते। तफ्तीश करने के लिए उनके पास सैकड़ों केस होते हैं, सैकड़ों ऐसे केस जिनका कोई सिर पैर उनके पल्ले पड़ रहा होता है, आगे बढ़ने के लिए जिनसे ताल्लुक रखते कोई क्लू उन्हें हासिल होते हैं। अपनी ऐसी व्यस्तता में भला क्यों वे मेरे बेसिर पैर के केस में माथा फोड़ने को तैयार होंगे?
ओह, अभी तो मुझे यही नहीं मालूम कि वो लोग हैं कौन। लेकिन फर्ज करो कि वे लोग गिरफ्तार हो जाते हैं, तो भी वे अपने मुंह से मानेंगे कि उन्होंने सीमा कत्ल किया है। वो बताएंगे कि सीमा की लाश और मुझे फंसाने वाले सबूत उन्होंने कहाँ छुपाए हैं? हरगिज नहीं। अगर इस बार रश्मि बदले स्वर में बोली, वाकई लड़की का कत्ल हुआ है तो उसकी लाश तो उन्होंने ऐसे ठिकाने लगाई होगी कि ढूंढे नहीं मिलेगी। वे लोग लाश के साथ चिपके नहीं रह सकते। ठीक। हाँ, राणा अनिश्चित भाव से बोला। अब अगर आप ब्लैकमेल की रकम जमा करने से इनकार कर देते हैं तो वे क्या करेंगे? वो पुलिस को कत्ल की खबर कर देंगे। साबित कैसे करेंगे कि कत्ल हुआ है? लाश तो वो ठिकाने लगा चुके होंगे। राणा सोच में पड़ गया। वो ब्लफ मार रहे हैं, रश्मि बोली, वो आपको डरा रहे हैं। असल में वो पुलिस के पास जाने की हिम्मत कभी नहीं कर सकते। उनको पुलिस के पास जाने की जरूरत नहीं। मुझे फंसाने के लिए एक गुमनाम चिट्ठी या एक गुमनाम टेलीफोन कॉल ही काफी होगी। पुलिस को इतना इशारा देना ही काफी होगा कि लाश कहाँ है, कत्ल के सबूत कहाँ हैं और कातिल कौन है। तभी तो मैं कहती हूं कि आपको पहले पुलिस के पास पहुंच जाना चाहिए। नहीं, राणा इनकार में सिर हिलाने लगा। वजह मैं बता चुका हूं कि ऐसा करना क्यों बेमानी होगा। यूं फतो कुछ होगा नहीं, नुकसान यह होगा कि अगर भनक अखबार वालों को लग गई तो सारा सिलसिला एक बहुत ही घिनौने स्कैंडल की सूरत अख्तियार कर लेगा। अखबारों में स्टोरी का रंग यह होगा कि नगर के एक उद्योगपति ने एक रखैल रखी, रखैल ने अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर उद्योगपति को ब्लैकमेल करने की कोशिश की तो उसने गुस्से में उस रखैल का खून कर दिया। पब्लिक को यह स्टोरी फौरन फौरन हजम हो जाएगी। थू थू हो जाएगी मेरे पर। आप थू थू से डरते हैं। डरता हूं। डरना ही चाहिए। ऐसा कोई स्कैंडल सोसाइटी में बने मेरे रुतबे को रसातल में मिला सकता है। बरसों की कड़ी मेहनत के बाद कामयाबी का जो फल मुझे चखने को मिला है वह मेरे से छिन सकता है।
फिर तो रश्मि आशंकित भाव से बोली, आपको उन लोगों की मांग स्वीकार कर लेनी चाहिए। हाँ, कर लेनी चाहिए। मैं कर सकता हूँ। लेकिन एक बात तुम भूल रही हो। क्या? सीमा की मेरी वजह से जान गई। इस समस्या के समाधान का ब्लैकमेल अदा कर देने का आसान तरीका मैंने अपनाया तो यह बात सारी उम्र मेरी अंतरात्मा को कचोटती रहेगी कि जिस लड़की से मैंने मोहब्बत पाई, जिस लड़की की नौजवान जिंदगी के हसीन तरीन लम्हों में मैंने शिरकत की, उसके कातिलों को उनकी करतूत की सजा दिलाने के लिए मैंने कुछ न किया। यह एक बात है जो मुझे उन मवालियों की तलाश में जमीन आसमान एक कर देने के लिए प्रेरित करती है। लेकिन आप कर क्या सकते हैं? कुछ नहीं कर सकता। फिर भी करने की कोशिश कर रहा हूं। फिलहाल तो मेरी कोशिश ऐसी ही है जैसे कोई किसी गोल कमरे का कोना ढूंढने की कोशिश कर रहा हो। यह जानते हुए भी कोशिश जारी रखना चाहते हैं आप? हाँ, आप जज्बाती हो रहे हैं। आप खामखाह जज्बाती हो रहे हैं। जज्बाती हो रहा हूं लेकिन खामखाह नहीं। रश्मि, तुम मेरी बीवी हो, तुम्हारे साथ मुझे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन जब बातें शुरू हो ही गई हैं तो कहता हूं। मैं कमीन और हरजाई मर्द हो सकता हूं लेकिन बेवफा बेहया नहीं। बात जायज़ थी या नाजायज़, लेकिन यह हकीकत अपनी जगह कायम है कि उस लड़की को मैंने दिल से चाहा था। चाहे मैं उससे रिश्ता तोड़ लेने पर आगादा था, लेकिन यह रिश्ता उसकी मौत की सूरत में टूटा, यह मुझे बर्दाश्त नहीं। इसीलिए मैं इसे अपना फर्ज समझता हूं कि मैं उन हरामजादों को जिन्होंने की सीमा का कत्ल किया, उनकी करतूत की सजा दिलाऊं। और मैं ऐसा करके रहूंगा। कैसे? जादू के जोर से, अपनी कोशिशों से, जिन्हें कि आप खुद बेमानी करार देकर हटे हैं। मैं मानी खेज बनाऊंगा अपनी कोशिशों को, डोट नतीजा न भी निकले तो भी मैं अपनी कोशिशों से पीछे नहीं हट सकता। जबकि अभी रश्मि असंतोषपूर्ण स्वर में बोली, इसी बात की गारंटी नहीं कि लड़की मर चुकी है। अगर वह जिंदा है तो मैं उसे तलाश करके रहूंगा। किस लिए? अपनी ब्याहता बीवी के सिर में खाक डालकर दोबारा से उसे अपने दिलोजान की जीनत बनाने के लिए नहीं, सिर्फ यह जानने के लिए कि वो मरी नहीं है।
उससे आइंदा रिश्ता न रखने का फैसला तो मैं यह हंगामा शुरू होने से भी पहले कर चुका था। रश्मि खामोश रही। लगता है तुम्हें मेरी इस बात का विश्वास नहीं। मुझे पूरा विश्वास है। उस घड़ी राणा रश्मि की आंखों में झांक पाता तो एक सेकंड में जान जाता कि उसकी बीवी साफ झूठ बोल रही थी। कितनी ही देर उन दोनों के बीच में मुकम्मल खामोशी रही। फिर अंत में रश्मि ने खामोशी भंग की। आपने एक बात सोची है? वह बोली। कौन सी? कि जैसे उन्होंने सीमा का कत्ल किया है, वैसे वे आपका भी कत्ल कर सकते हैं। राणा हड़बड़ाया। वह अचानक अपनी पत्नी को देखने लगा। आपकी सूरत बता रही है कि यह बात आपको कभी नहीं सूझी। वे लोग, राणा धीरे से बोला, सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को हलाल नहीं कर सकते। अभी मुर्गी ने सोने का अंडा दिया कहाँ है? अभी तो सिर्फ यह उम्मीद की जा रही है कि मुर्गी अंडा देगी और वो सोने का होगा। राणा खामोश रहा। उसके चेहरे पर चिंता के भाव और गहन हो गए। वैसे आपके पास पैसा है सही उन्हें देने के लिए? रश्मि बोली। मैंने सोचा ही नहीं इस बारे में। राणा बड़ी संजीदगी से बोला। अभी तक नहीं सोचा? हाँ। क्यों? क्योंकि सच ही उन्हें पैसा देने का इरादा तो मेरा कभी ना ही नहीं। बन जाए तो आप दे सकते हैं। तुमसे क्या छुपा है? आखिर मेरी बीवी हो। आपकी बीवी होने के नाते मैं आपकी सिर्फ इन्वेस्टमेंट्स के बारे में जानती हूँ। आपके लिक्विड कैश की पोजीशन के बारे में मुझे कुछ नहीं मालूम। वो पोजीशन कोई खास बढ़िया नहीं। टू तो क्या? उन लोगों की मांग पूरी करने के लिए मैं फैक्ट्री थोड़े ही बेच दूंगा, कारें या कोठी थोड़े ही बेच दूंगा। जिनके मुंह फट रहे हैं उन्हें इस बात की क्या परवाह होगी कि पैसा आपने कैसे हासिल किया है। यह भी ठीक है। आपको उन्हें विश्वास दिलाना चाहिए कि आपके पास इतना पैसा नहीं है। ऐसा विश्वास उन्हें पहले से है, तभी तो वे किश्तों में रकम वसूल करने को तैयार हैं।
आप उन्हें विश्वास दिलाइए कि आप पहली किश्त भी भरने की स्थिति में नहीं हैं। हाँ, ऐसा कुछ करूंगा तो सही मैं। अगर वो लोग वाकई आपके बारे में बहुत कुछ जानते हैं तो फिर इतना तो वे मानेंगे कि रुपए पैसे की पोजीशन की बात जो कुछ आप कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं। देखेंगे क्या होता है। मेरी अभी भी यही राय है, बल्कि अपील है कि आपको पुलिस की शरण में जाना चाहिए। राणा का सिर अपने आप ही इनकार में हिलने लगा। रश्मि असहाय भाव से उसे देखती रही। मुझे कुछ क्षण बाद राणा यूं बोला जैसे स्वतः भाषण कर रहा हो, उनमें से एक की भी पहचान हो जाए तो मैं कुछ कर दिखाऊंगा। क्या कर दिखाएंगे आप? तब मैं उन्हें आपस में भिड़वा दूंगा। इतने खतरनाक इरादे हैं आपके, रश्मि आतंकित भाव से बोली। इरादे तो इससे ज्यादा खतरनाक हैं, लेकिन क्या करूं, पेश नहीं चल रही। रश्मि फिर न बोली। अब उसे उस विषय को कुरेदने में अजीब सी दहशत महसूस होने लगी थी। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। Asterisk asterisk asterisk. राणा की सेक्रेटरी रेखा ने उसके प्राइवेट ऑफिस में कदम रखा। यह अकाउंटेंट चित्रे की रिपोर्ट है। उसने एक ऐसा कागज राणा के सामने रखा जिस पर कई आंकड़े दर्ज थे। कितनी रकम बनी? राणा कागज पर निगाह हुआ बोला, four hundred and twenty thousand rupees, चार सौ बीस हजार रुपए। बड़ी अच्छी फिगर निकाली। आप चार लाख बीस हजार रुपए कह लीजिए। राणा तनिक हंसा और फिर बोला, तो यह है वो रकम जो बिना कोई कैपिटल आइटम बेचे, बिना कोई कर्जा लिए मेरे हाथ लग सकती है। जी हाँ। मुकम्मल रकम? जी हाँ। गुड। अब एक काम और करो। फरमाइए। यह एक लाख रुपए का चेक है। उसने एक चेक रेखा की तरफ सरका दिया। इसे खुद बैंक ले जाओ। तुम्हारा खुद जाना इसलिए जरूरी है क्योंकि मुझे रकम पाँच पाँच सौ के नोटों में चाहिए। पाँच सौ के नोट मिलने में कोई ही हुज्जत हो तो सीधे मैनेजर के पास जाना और मेरा नाम लेना। मैनेजर मेरा दोस्त है, काम हो जाएगा। न हुआ तो? राणा ने घूर कर उसे देखा।
रेखा हड़बड़ाई, उसने मेज पर से चेक उठाया और फौरन घूमकर दरवाजे की ओर बढ़ी। दरवाजे के करीब वह ठिठकी और घूमकर बोली, एक बात कहूं, बास। क्या? फिर काम में शक जाहिर करना चाहती हो? नहीं, वो बात नहीं। तो तो और क्या कहना चाहती हो? जो कहना है जल्दी कहो। आपकी बीवी बहुत खूबसूरत है। रेखा ने बात ऐसे बचकाने ढंग से कही कि राणा की हंसी निकल गई। हाँ? वह बोला, ठीक कहा तुमने। बहुत खूबसूरत है मेरी बीवी। पहले मुझे यह बात मालूम थी, लेकिन मैं भूल गया था, आज फिर मालूम हुई है। मैं बहुत खुशकिस्मत आदमी हूँ जो ऐसी खूबसूरत बीवी मुझे मिली। Now get along. Right away sir. पीछे बैठा राणा मन ही मन अपने उस अगले कदम का रिहर्सल करता रहा जो उसने उन मवालियों के खिलाफ आज ही उठाना था। राणा माहिम पहुंचा। उसके कोट की भीतरी जेब में पांच पांच सौ के दो सौ नोटों से ठुसा एक लंबा लिफाफा था। उसने क्लासिक फोटो स्टूडियो में कदम रखा। भीतर केवल जूली मौजूद थी और वह भी वहां से रवानगी की तैयारी में अपना मेकअप वगैरह ठीक कर रही थी। राणा ने खंखार कर गला साफ किया और फिर बोला, हल्लो। जूली उसकी तरफ घूमी, उसने आंख भरकर उसे देखा। तुम फिर आ गए, वह बोली। हाँ, तुम तो अनिता के साथ गए थे लंबी राइड मारने। गया था, लेकिन लेकिन क्या मजा नहीं आया? हाँ। अब यहां कैसे आए हो? वैसे ही जैसे पहले आया था। आज धंधा मंदा था, बाकी लड़कियां बोर होकर चली गईं। मैं भी जा रही हूं। तुम कहां जा रही हो? कहीं भी, तुमसे मतलब कुछ नहीं। लेकिन अब मेरा क्या होगा? मैं तो बड़ी उम्मीद लेकर आया था। नागवानी से बात करो, वो फिक्स कर देगा तुम्हें, लेकिन अब डबल रेट चार्ज करेगा। कोई बात नहीं। तुम तुम अजीब आदमी हो। क्यों? सूरत से तो इतने संभ्रांत और इज्जतदार लगते हो, फिर भी यहाँ आते हो आते हो और कभी पैसा खर्च कर भी कुछ नहीं करते हो, तो कभी फेरे पर फेरा लगाए जाते हो। है न अजीब बात? होगी। मुझे क्या, यह बंबई शहर है।
भरा पड़ा है। एक से एक अनोखे नमूनों से। नागवानी कहाँ है? पीछे ऑफिस में। मैं चला जाऊं। क्यों नहीं? अब तो तुम यहां के पक्के बकरे बनते जा रहे हो। राणा ने बंद दरवाजा ठेल कर गलियारे में कदम रखा। उसने नागवानी को ऑफिस में बैठे विस्की पीते पाया। तुम फिर आ गए, वह हड़बड़ाकर बोला। हाँ। राणा मेज के करीब पहुंचकर ठिठका, तुम्हारे ही काम से आया हूं। मेरे काम से? यानी कि वो सुबह वाली तस्वीर वापस करने आए हो जो कि तुम्हें खींचनी ही नहीं चाहिए थी। नहीं। राणा बड़े इत्मीनान से बोला। टू। मैं राणा ने जेब में हाथ डालकर नोटों से भरा लिफाफा बाहर निकाल लिया, रोकड़ा अदा करने आया हूं। क्या? नागवासी अचकचाकर बोला। पूरा एक लाख रुपया। क्या कह रहे हो साई? तुम कौन से रोकड़े की बात कर रहे हो? जो मैंने एयरपोर्ट के लॉकर नंबर 438 में रखकर आना था। साई, मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा है। क्यों नहीं पड़ रहा? मामूली तो बात है। जो लाख रुपया मैंने एयरपोर्ट के लॉकर में रखकर आना था वह मैं तुम्हें यहां देने आ गया हूं। तुम मुझे लाख रुपया देना चाहते हो जो कि इस लिफाफे में है। राणा ने लिफाफा धीरे से मेज पर रख दिया। क्यों? नागवानी व्याकुल भाव से बोला। उसकी हालत पतली हो रही थी और वह मन ही मन भगवान से प्रार्थना कर रहा था कि उसी क्षण किसी करिश्मे की तरह पवनीकर वहां पहुंच जाए। क्यों क्या? मेरा मतलब हाँ, मुझे मुझे क्यों देना चाहते हो तुम यह रुपया? तुम रुपया लेना चाहते हो या नहीं? रुपया कौन नहीं लेना चाहता? लेकिन साई, रुपया मिलने की कोई वजह भी तो समझ में आए। वजह तुम्हें नहीं मालूम? नहीं। तब तो मैं जरूर किसी गलत जगह पर आ गया हूं। यानी कि तुम उन लोगों में से नहीं हो। किन लोगों में से नहीं हूं मैं? जब तुम कुछ जानते ही नहीं हो तो बात करना बेकार है। फिर भी कुछ पता तो लगे। साई, पहले तुम मेरे सामने लाख रुपया रखते हो, फिर कहते हो मेरे से बात करना बेकार है। आखिर कुछ पता तो लगे कि लफड़ा क्या है।
वो तीन जने हैं जिन्हें कि यह रोकड़ा मैंने देना है, लेकिन मुझे उनका कोई पता ठिकाना नहीं मालूम। उनमें से एक लंबे बालों वाला दुबला पतला हिप्पीनुमा व्यक्ति है, दूसरा बोलचाल के लहजे से कोई मराठा मालूम होता है, और तीसरा, तीसरे के बारे में मेरा ख्याल था कि वो तुम हो। मैं नागवानी खोखली हँसी हंसा, खाम खा खाम खा ही समझ लो, पता नहीं क्यों मुझे लगा कि तुम उन तीनों में से एक हो सकते हो। ऐसा लगने की कोई वजह भी तो होनी चाहिए। है तो सही वजह। क्या? सारी कहानी में एक लड़की का भी रोल है। और वह लड़की यहाँ तुम्हारे इस स्टूडियो में काम करती थी। यहाँ तो दर्जनों की तादाद में लड़कियाँ काम करती हैं। तीन चौथाई की तो मुझे सूरत तक याद नहीं रहती। अच्छा। हाँ। यह धंधा भी तुम्हारी तरह कारखाना चलाने जैसा है। मजदूर काम छोड़ जाते हैं, छुट्टी कर जाते हैं, कहकर नहीं आते। वही सब कुछ यहाँ भी होता है। तुम क्या अपने कारखाने के हर मजदूर की सूरत से वाकिफ हो से? नहीं। यही तो मैं बोला, उसने लिफाफे पर एक निगाह डाली, इसमें लख रुपया है। हाँ। इतने से लिफाफे में? सब पांच पांच सौ के नोट हैं। देखो। नहीं, वह तनिक हड़बड़ाया, मैंने क्या करना है? देखकर। मर्जी तुम्हारी। तो वो तीन आदमी हैं जिन्हें तुमने यह रकम सौंपनी है। हाँ। लेकिन वो कोई भी हो सकते हैं। दुरुस्त। तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? तुम क्यों ढूंढ रहे हो उन्हें रोकड़ा सौंपने के लिए? जब तुम्हें मालूम है कि रोकड़ा तुमने एयरपोर्ट के लॉकर नंबर 438 में रखकर आना था तो तुम्हें कैसे मालूम? क्या? क्या कैसे मालूम? मैंने रोकड़ा एयरपोर्ट के लॉकर नंबर 438 में रखकर आना था। साई, अभी तुम खुद तो ऐसा बोला था। मैं ऐसा बोला था। और नहीं तो क्या मैं ऐसा बोला था? ओह, तो मैं ऐसा बोला था। बिल्कुल, मैंने अपने कानों से। मैं भूल गया। सुना, तुम रोकड़ा लॉकर में रखाने की जगह उन लोगों, अरे सुनो, को ढूंढते क्यों फिर रहे हो? क्या है? है एक वजह। क्या? मेरे से लॉकर की चाबी खो गई है।
ओह, चाबी बिना मैं लॉकर नहीं खोल सकता। लॉकर खोले बिना मैं रोकड़ा भीतर कैसे रख सकता हूँ? कैसे रख सकते हो? इसीलिए मैं उन्हें तलाश करने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन तुम उन्हें जानते नहीं। हाँ? फिर तलाश कैसे कामयाब होगी? मैं तो समझा था कि हो गई थी। मैं तो समझा था कि उन तीनों में से तुम हो। मैं नहीं हूँ। मैं कैसे हो सकता हूँ? ठीक है फिर। राणा ने मेज पर से नोटों वाला लिफाफा उठा लिया, फिर तो मैं चलता हूँ। मेरी वो तस्वीर बहुत बढ़िया आई थी। मुझे वापस करो। नहीं कर सकता। क्या? तस्वीर मैंने फाड़कर फेंक दी और वह वहाँ से बाहर निकल गया। कितनी ही देर नागवानी अपनी ऑफिस टेबल के पीछे स्तब्ध बैठा रहा और सोचता रहा कि उसने बकरे को ठीक तरीके से हैंडल किया था या नहीं। खुद अपनी राय में तो उसने उस विकट स्थिति से दो चार होने में कमाल कर दिया था। फिर उसने पवनीकर के वीडियो पार्लर में फोन किया। मालूम हुआ वह वहाँ नहीं पहुँचा था। साला! नागवानी फोन रखता हुआ भुनभुनाया, जरूरत के वक्त हमेशा यूँ ही गायब हो जाता था। वह फिर विस्की की बोतल की तरफ आकर्षित हुआ। स्टूडियो के ऐन सामने एक टी स्टॉल था जिसमें राणा बैठा हुआ था और बड़े सब्र के साथ नागवानी के स्टूडियो से निकलने की प्रतीक्षा कर रहा था। कोई आधे घंटे बाद नशे में लड़खड़ाता हुआ नागवानी स्टूडियो से बाहर निकला और पैदल ही एक ओर चल दिया। टी स्टॉल से निकलकर राणा उसके पीछे हो लिया। कोई आधा मील पैदल चलने के बाद नागवानी एक चालनुमा इमारत में दाखिल हो गया। राणा उसके पीछे लगा रहा। कुछ क्षण बाद उसने नागवानी को एक बंद दरवाजे का ताला खोलकर भीतर दाखिल होते देखा। दरवाजा उसके पीछे फिर बंद हो गया। राणा कुछ क्षण दरवाजे से परे ठिठका खड़ा रहा, फिर उसने आगे बढ़कर दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खुला। चौखट पर नागवानी प्रकट हुआ। राणा पर निगाह पड़ते ही उसके नेत्र फैल गए। तुम? वह हकबकाया सा बोला, यहाँ कैसे पहुँच गए? पहुँच ही गया हूँ। पता कैसे जाना? मैंने किसी से पूछा, उसने बता दिया। लगता है इस इलाके में तुम बहुत मशहूर आदमी हो। क्लासिक फोटो स्टूडियो वाले नागवानी को यहाँ हर कोई जानता है।
मुझे कोई नहीं जानता। कम से कम वो आदमी जो जानता था जिससे मैंने तुम्हारे घर का पता पूछा था। तुम रास्ता तो छोड़ो, राणा उसे एक ओर धकेल कर जबरन भीतर दाखिल हुआ। उसने देखा वहां एक ही कमरा था और उसमें हर तरफ बेतरतीबी का बोलबाला था। अब यहां क्यों आए हो? नागवानी भुनभुनाया। राणा बड़े इत्मीनान से बोला, मुझे एक बात सूझी थी। कौन सी बात सूझी थी? जो फौरन सूझनी चाहिए थी, लेकिन देर से सूझी। अरे साई, क्या पहेलियां बुझा रहे हो? तुम मुझे जानते हो? नहीं, बिल्कुल नहीं। बस इतना जानता हूं कि हाल ही में तुमने मेरे स्टूडियो के चक्कर लगाना शुरू किया है। बस, और कुछ नहीं जानते मेरे बारे में? न। फिर तुमने यह क्यों कर कहा कि तुम्हारा धंधा भी मेरी तरह कारखाना चलाने जैसा था? यह क्यों कर पूछा कि क्या मैं अपने कारखाने के हर मजदूर की सूरत से वाकिफ था? जब तुम मुझे नहीं जानते तो मेरे धंधे को कैसे जानते हो? कैसे जानते हो कि मैं कोई कारखानेदार हूं? नागवानी हड़बड़ा गया। वह राणा की पैनी निगाह से निगाह मिलाए रहने की ताब न ला सका। जवाब दो भाई। राणा जिद भरे स्वर में बोला, मैं तुम्हारे धंधे के बारे में कुछ नहीं जानता। नागवानी हिम्मत करके बोला, मैंने तो अंदाजन ऐसा कह दिया था। कारखानेदार ही क्यों कहा? और कुछ क्यों नहीं कहा? और कुछ क्या? कुछ भी इंजीनियर, वकील, डॉक्टर, कुछ भी। अपने रखरखाव से तुम मुझे बड़े सेठ लगे थे। बड़े सेठ लोगों के कारखाने होते ही हैं। साई, सच पूछो तो मुझे तो याद भी नहीं है कि मैंने क्या कहा था। तुमने कहा मैंने ऐसा कहा था, मैंने मान लिया। अजीब आदमी हो। मैं नहीं, तुम अजीब आदमी हो जो खाम खाह मेरे गले पड़ रहे हो। मैं तो तुम्हें जानता तक नहीं। वो क्या प्रॉब्लम है? अब जान लो, मेरा नाम रणबीर राणा है। चैम्बूर में मेरी फैक्ट्री है, सिग्मा एप्लायंसेज के नाम से। तो मेरा अंदाजा ठीक निकला न? अगर वो अंदाजा था तो करिश्मे की हद तक ठीक निकला। वो अंदाजा था। मैंने तुम्हें तकलीफ दी। कोई बात नहीं।
मैंने नाहक तुम्हें तकलीफ दी। कहा न कोई बात नहीं। नमस्ते। नमस्ते। यह तो कोई बात न हुई। नागवानी बकरे को वहां से विदा होता देखता रहा। उसे नहीं मालूम था कि राणा उसके घर ही विदा हुआ था, उसके पड़ोस से नहीं। राणा वास्तव में वहां से चार इमारतें दूर एक गली में खड़ी अपनी कार में जा बैठा था, जहां से कि उसे इमारत से बाहर कदम रखता नागवानी जरूर दिखाई देता। नागवानी उस घड़ी पड़ोसी के फोन से पवनीकर का नंबर डायल कर रहा था। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। पवनीकर ने जोर की हुंकार भरी तो अपना बकरा तेरे पीछू लगेला है। हाँ? नागवानी व्याकुल भाव से बोला, मेरे घर भी पहुंच गया, कल रात को मेरे को रोकड़ा दे रहा था। सुना सुना। वे उस वक्त पास्कल के बार में बैठे थे। बार की स्टेज पर उस घड़ी अनिता का कैबरे चल रहा था। वो पवनीकर बोला, इधर भी तेरे पीछू आया होएगा? नहीं, नागवानी बोला। तेरे को क्या मालूम? मैंने खूब अच्छा तरह से आंखें खोल कर देखा था। ऐसा? हाँ। वैसे भी अगर उसने मेरे पीछे आना होता तो वह आज भी पहले स्टूडियो में आया होता। आज उधर नहीं आएला वो। न। वो बोलता था उससे लॉकर की चाबी खो गई थी। सुना सुना, साला जरूर बंडल मारेला होएगा। तेरे को उसे फोन करना चाहिए था। क्या पता चाबी के बारे में वह सच बोल रहा हो। किया, बहुत बार किया, लेकिन साला उधर था ही नहीं। सुबह से शाम हो गया, फोन लगाते पण बात नहीं हुई। ओह, चाबी खोने वाली बात पर मेरे को बिल्कुल विश्वास नहीं। साला जरूर किसी चक्कर में है। वो मेरे पीछे क्यों पड़ा है? क्योंकि तेरे स्टूडियो में उसका छोकरी काम करता था। क्योंकि तू सीमा को जानता था। तभी बैंड बजना बंद हो गया। अनिता स्टेज से उतरकर बार पर जा बैठी। उसे इस बात की परवाह नहीं मालूम होती थी कि उसके तन पर न होने जैसे कपड़े थे। मैं तो दर्जनों लड़कियों को जानता हूं, नागवानी बोला।
बरोबर। लेकिन बकरे ने किधर तो जाना ही था। वो तेरे पास पहुंच गया। उसको उधर से कोई स्टार्ट मिलने का उम्मीद होएगा। मेरे लिए तो हो गई न मुसीबत। काहे? अपन तेरे को पहले भी बोला है, फिर बोलता है, तू बकरे को जानता है, बकरा तेरे को नहीं जानता। इसलिए तेरे को नर्वस होना नहीं मांगता। तेरे को इधर आना भी नहीं मांगता। अपन तेरे को जाकर अपने स्टूडियो में बैठना मांगता है। वो उधर फिर आ गया तो? नागवानी रुआ से स्वर में बोला, कोई वादा नहीं। तेरे को एक ही बात याद रखने का है। बकरा तेरे को नहीं जानता। नहीं जानता। नहीं जानता। वो तेरे को कैसी भी पुड़िया दे, तेरे को नहीं लेने का है। बरोबर। नागवानी ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। अब फूट। वो नागवानी उठता हुआ बोला, फिर स्टूडियो में आया तो मैं तेरे को बोलूंगा। टेलीफोन पर। समझ गया। हाँ। फूट। नागवानी उठ खड़ा हुआ और भारी कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसने दरवाजा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया तो दरवाजा पहले खुल गया और एक आदमी सीधा उसकी छाती से आ टकराया। झूलेलाल। उस आदमी के चेहरे पर उसकी निगाह पड़ी तो वह मन ही मन बुदबुदाया, फिर बकरा। क्या हाल है? राणा सहज भाव से बोला, ठीक है। नागवानी बुदबुदाया, क्या बात है, आजकल मैं जहां भी जाता हूं तुम मिल जाते हो। यही तो मैं कहने लगा था। मैं स्टूडियो गया था। अच्छा, मजा आया? हाँ, इस बार मैंने लक्ष्मी को चुना था। बढ़िया लड़की है। हाँ, जा कहाँ रहे हो? आओ बैठकर एक एक ड्रिंक लें। नहीं, मुझे काम है। ठीक है, फिर कभी। हाँ, फिर कभी। वह वहां से चला गया। राणा कुछ क्षण ठिठका खड़ा रहा, फिर आगे बढ़ा। हॉल में एक और पब्लिक टेलीफोन लगा हुआ था। वह उसके करीब पहुंचा। उसने अपनी फैक्ट्री में फोन किया। रेखा लाइन पर आई तो उसने पूछा, कोई फोन कॉल? बेशुमार। रेखा बोली, खास खास के बारे में बताओ। रेखा ने तीन चार खास टेलीफोन कॉलों का जिक्र किया और राणा बोला।
एक काल सुबह से पांच बार आ चुकी है। रेखा बोली, हर बार वही आवाज थी। मैंने साफ पहचानी थी। उस कॉल करने वाले ने न अपना नाम वगैरह बताया था और न कॉल करने का मकसद बताया था। वह सिर्फ आपसे बात करना चाहता था। कुछ पूछने पर यही कहता था कि वह फिर फोन करेगा और फिर फोन करता था। आई सी, ठीक है, मैं फोन रख रहा हूँ। वह बार पर पहुंचा। पिछली बार वाले बारमैन ने ही, जो कि पास्कल था, उसे बियर सर्व की। तभी राणा की निगाह बार के परले सिरे पर कैबरे का कॉस्ट्यूम पहने बैठी अनिता पर पड़ी। वह उठकर उसकी तरफ बढ़ने ही वाला था कि अनिता वहां से उठी और पिछवाड़े के एक दरवाजे के पीछे गायब हो गई। बार में चारों तरफ सरसरी निगाह दौड़ाता राणा बियर चुसकता रहा। कोई पहचाना हुआ चेहरा उसे वहां नहीं दिखाई दे रहा था। पांच मिनट बाद पिछले दरवाजे से अनिता हाल में प्रकट हुई। इस बार वह स्कर्ट और ब्लाउज पहने थी। वह लंबे डग भरती हुई एक टेबल पर अकेले बैठे एक शख्स के पास पहुंची। अरे गोविंद, राणा को अनिता की आवाज साफ सुनाई दी। नागवानी कहाँ गया? अभी तो बैठा था तुम्हारे पास। फिर एकाएक बैंड बजने लगा और उसकी आवाज हाल की आवाजों पर हावी होने लगी। स्टेज पर एक नई कैबरे डांसर प्रकट हुई। अनिता की जुबान से निकला जो डेढ़ फिकरा राणा ने सुना था, वह भी कम मानी खेज नहीं था। तो नागवानी उस हट्टे कट्टे मवाली से लगने वाले आदमी के पास से उठकर गया था जिसे कि अनिता ने अभी गोविंद के नाम से पुकारा था। अनिता कुछ क्षण और पवनीकर के पास ठिठकी खड़ी रही और फिर पूर्ववत लंबे डग भरती हुई वहां से बाहर निकल गई। राणा बार पर से उठा। उसने अपना बियर का गिलास और बोतल उठा ली और सहज भाव से चलता हुआ पवनीकर की टेबल पर पहुंचा। उसने गिलास और बोतल मेज पर रखी और उसके सामने बैठ गया। पवनीकर ने हड़बड़ाकर अपने विस्की के गिलास पर से सिर उठाया। तुम मुझे ढूंढ रहे थे, राणा स्थिर स्वर में बोला। क्या? पवनीकर बोला, उसकी भवें तन गईं। पांच बार फैक्ट्री फोन कर चुके हो। कौन? तुम और कौन? अपुन पांच बार फोन कर चुका है।
हाँ। तुम्हेरे को? हाँ। काहे को? यह जानने के लिए कि मैं कल रात एयरपोर्ट के लॉकर नंबर 438 में रोकड़ा रख के क्यों नहीं आया। तुम्हेरा भेजा फिरेला है, सेठ। अपुन तो तेरे को जानता तक नहीं। फोन काहे को करेगा? तुम मेरे को खूब अच्छी तरह से जानते हो। कौन बोला? मैं बोला। मैं तो नहीं बोला। अभी नहीं बोला। लेकिन बोलोगे। समझदार होवोगे तो बोलोगे। क्या किस्सा है, सेठ? किस्सा तुम्हें मालूम है। मेरे को कुछ मालूम नहीं। सेठ, अब खाली पीली मेरा टेम वेस्ट मत कर, मेरा नशा खराब मत कर। यहां से उठ और जाके कहीं और बैठ। लेकिन तू नहीं उठेगा तो अपुन उठ जाएगा। अपुन खाली पीली भेजा चाटने वालों को पसंद नहीं करता है। तुम्हें रोकड़ा नहीं लेना। कैसा रोकड़ा? एक लाख रुपया जो मैंने कल रात एयरपोर्ट के लॉकर में रखकर आना था, जो मैं रखकर नहीं आ सका क्योंकि मेरे से लॉकर की चाबी खो गई है। सेठ, मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ेला है। और तुम्हारी फोर्ट वाली होम मेंटेनेंस कंपनी कैसी चल रही है? पवनीकर हड़बड़ाया, बड़े यत्न से उसने स्वयं को नियंत्रित किया और उठ खड़ा हुआ। मालूम पड़ता है मेरे को ही इधर से उठ के जाना पड़ेगा। कहाँ जाओगे? राणा बोला, अपने घर। अगर ऐसा है तो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। वहां फिर इत्मीनान से बैठकर बातें करेंगे। सेठ, तेरा तो साला बिल्कुल ही माथा फिरेला है। पवनीकर ने कुछ नोट मेज पर फेंके और भुनभुनाता हुआ वहां से विदा हुआ। अपना कुछ अता पता तो बताते जाओ, राणा पीछे से बोला, ताकि दोबारा बात हो सके। उसे कोई उत्तर न मिला। वह निगाहों से ओझल हो गया तो राणा उठा और फिर बार पर पहुंचा। जिस आदमी के साथ में अभी बैठा था वह पास्कल से बोला, जो अभी अभी मेरे पास से उठकर गया है, तुम उसे जानते हो? पास्कल ने इनकार में सिर हिला दिया। उसका नाम गोविंद करके है। मैंने सोचा शायद वह इधर का पक्का ग्राहक हो और तुम्हें उसका पूरा नाम पता मालूम हो। मुझे नहीं मालूम। किसी और को मालूम हो? मुझे नहीं मालूम। राणा बोरीवली पहुंचा। उसने अनिता के फ्लैट की कालबेल बजाई। तत्काल दरवाजा खुला। चीखट पर सजी संवरी अनिता प्रकट हुई।
अनिता वापस आएगी? कौन अनिता? जो अभी थोड़ी देर पहले अपने कैबरे कॉस्ट्यूम में बार था पर बैठी थी। उसे तो तुम जानते ही होवोगे। नहीं जानता। अरे वो लड़की जो। कौन लड़की? राणा ने एक आह भरी। फिर वह बियर का बिल लगा। Asterisk asterisk asterisk. तुम? राणा पर निगाह पड़ते ही वह हैरानी से बोली। क्यों? राणा मुस्कराया, कोई और आने वाला। हाँ। मोटा बकरा। कैसे जाना? तुम्हारी तैयारियों से बकरे की खैर नहीं। वह हँसी। बढ़िया लग रही हूँ न? बहुत ज़्यादा। इतनी ज़्यादा कि खुद तुम्हें बकरा जिबह नहीं करना पड़ेगा। वो खुद ही गश खाकर गिर पड़ेगा। तुम्हें तो कुछ नहीं हो रहा। मुझे भी होगा। क्यों नहीं होगा? लेकिन भीतर आने दोगी तो होना न। यहाँ चौखट पर तो मरना बहुत मुश्किल होगा। मैंने बोला न कोई आने वाला है। कब आना है उसने? चार बजे। अभी तो राणा अपनी कलाई घड़ी उसके सामने करता हुआ बोला, दस मिनट बाकी हैं चार बजने में। चाहते क्या हो? दस मिनट में जो भी हासिल हो जाए। पहले तो भाग गए थे, जो कि मेरी मूर्खता थी। देख लो, एहसास होते ही लौट आया हूँ। और अनिता को चौखट से हिलता न पाकर राणा बड़े अर्थपूर्ण स्वर में बोला, अभी मैंने लंबे प्रोग्राम की बाकी फीस भी तो भरनी है। बाकी फीस? पाँच सौ रुपये। अनिता की आँखों में लालच की चमक आई। दस मिनट में लंबा प्रोग्राम कैसे होगा, वह बोली। मेरी उम्र में दस मिनट में ही लंबा प्रोग्राम हो जाता है। बाकी की फीस मुझे कहीं दिखाई तो नहीं दे रही। राणा ने तत्काल जेब से नोटों से भरा लिफाफा निकाला। उसने लिफाफा खोलकर उसमें से एक नोट खींचा। अनिता उचक कर लिफाफे के भीतर झांकने की कोशिश करने लगी। राणा ने लिफाफा वापस जेब में रख लिया और नोट उसे थमा दिया। दस मिनट, वह बोली। एग्जैक्टली, राणा बोला। प्रॉमिस? हाँ। आओ। उसने नोट ब्लाउज में खोस लिया और दरवाजे से परे हटी। राणा भीतर कदम रखा तो उसने उसके पीछे दरवाजा बंद कर दिया। औरतों का यह तरीका बढ़िया होता है।
राणा बोला, कौन सा? माल को माल के पास रखने का। क्या? नोट कहाँ रखा तुमने? अच्छा। वो वह जोर से हंसी। राणा भी हंसा। बैठो। राणा एक सोफे पर बैठ गया। कुछ पियोगे? वह बोली। दस मिनट में। वह भी ठीक है। तुम दरअसल गलत वक्त पर आए। हाँ। शायद। शायद नहीं, यकीनन। कल खूब टाइम था तो भाग खड़े हुए थे। वो क्या है कि दरअसल मूड नहीं रहा था। क्यों? सीमा की याद आ गई थी। हाँ। मैं उसका स्टेडी जो था। अब मेरे स्टेडी बन जाओ। वो तो बन ही रहा हूं। तभी तो लौटकर आ गया हूं। समझदारी की मैं भी सीमा के कम नहीं हूं। कम क्या हो, ज्यादा हो। हाँ। उसने जोर की अंगड़ाई ली, ज्यादा हूं। देखो, देख रहा हूं। सच पूछो तो सीमा तो मेरी चेली थी। चेली गुरु आनी तक थोड़े ही पहुंच सकती है। यही तो कह रही हूं। कल नागवानी तस्वीर खींचने पर खफा क्यों हो रहा था? समझ रहा था तस्वीर में वी भी आ गया था। तो भी क्या हुआ? पागल है साला। तस्वीरों के धंधे पर बैठता है। तस्वीर से घबराता है। वो आदमी कौन था जिसके पास नागवानी पास्कल के बार में बैठा हुआ था? कौन? आज ही तुम्हारी कैबरे परफॉर्मेंस के वक्त। तुम वहां थे आज? हाँ। मैंने तो तुम्हें नहीं देखा था। मैं बार पर था। कोने में। ओह। नागवानी के चले जाने के बाद तुमने भी उस आदमी से बात की थी। तुमने उसे गोविंद के नाम से पुकारा था। अच्छा वो पवनीकर, गोविंद पवनीकर, पूरा नाम यह है उसका। हाँ। नागवानी का जिगरी मालूम होता था। हाँ। है कौन वो? क्या करता है? नागवानी? अरे नहीं, वो दूसरा आदमी जिसका नाम तुमने गोविंद पवनीकर बताया। तुम क्यों जानना चाहते हो? यूं ही। यूं ही क्या मतलब?
मुझे लगता है मैं उसे पहले से जानता हूँ। इसी बात की तस्दीक करने के लिए मैं उससे मिलना चाहता हूँ कि तुम उसे पहले से जानते हो या नहीं। हाँ, जब तुम भी वहां थे, वो भी वहां था, तो जो पूछना था पूछ लिया होता। मुझे दरअसल यह देर में सूझा था कि मैं उसे पहले से जानता हो सकता था। तब तक वो जा चुका था। हूं, वह एक क्षण अपलक उसे देखती रही और फिर बोली, एक बात बताओ। पूछो। तुम हो किस फिराक में? जितना थोड़ा वक्त तुमने मुझे अलाट किया है, उसमें यह बात समझाना मुश्किल है। वक्त का तुम कौन सा कोई इस्तेमाल कर रहे हो? बातों में ही जाया कर रहे हो उसे। अपने अपने तौर पर राणा तनिक हंसकर बोला, हर कोई बहलाता है दिल। पुलसिए तो तुम नहीं हो सकते, क्योंकि यह बात सीमा से छुपी न रहती। फिर उसने मुझे जरूर बताया होता। राणा केवल मुस्कराया। न जाने क्यों अब मुझे लग रहा है कि कल नागवानी के ऑफिस में मेरी तस्वीर खींचने का बहाना करके असल में तुम उसकी तस्वीर खींच रहे थे। ऐसी बात नहीं, वो इत्तफाक से तस्वीर के फ्रेम में आ गया था। वहां मेरी तस्वीर खींचने की जरूरत ही क्या थी? उस घड़ी तुम्हारा राइट प्रोफाइल मुझे बहुत दिलकश लगा था। बकवास। तुम मुझे गोविंद पवनीकर के बारे में बताने जा रही थीं। मैं तो नहीं बताने जा रही थी। वैसे जानती तो हो न उसे। उसने उत्तर न दिया। असमंजस और संदेह मिश्रित निगाहों से वह राणा को देखती रही। मैं वादा करता हूं, राणा आश्वासनपूर्ण स्वर में बोला, उसे पता नहीं लगेगा कि तुमने उसके बारे में मुझे कुछ बताया है। तुम नागवानी से क्यों नहीं पूछते? मैंने पूछा था, उसने मुझे कुछ नहीं बताया था। यह कह के टाल दिया था कि उसे कुछ नहीं मालूम था। उसने नहीं बताया तो मैं क्यों बताऊं? राणा ने शिकायत भरी निगाहों से उसकी तरफ देखा। तुम अच्छे आदमी हो, वह अनिश्चित भाव से बोली, मुझे पसंद भी आ रहे हो, लेकिन। क्या लेकिन? मुझे यह कोई लफड़े वाला काम मालूम होता है। क्यों? क्योंकि मैं तुम्हें समझ नहीं पा रही हूं। तुम तुम और लोगों जैसे नहीं हो।
मैं और लोगों जैसा ही हूँ। नहीं हो होते तो अपने हजार रुपए वसूल करने के लिए तुम बाज की तरह मुझ पर झपटे होते। मैं उम्रदराज आदमी हूँ, कोई ताजा ताजा जवान हुआ छोकरा नहीं। मैं हर काम सब्र और इत्मीनान से करना चाहता हूँ। काम ही तो करना चाहते लग नहीं रहे मुझे। दस में से छह मिनट तो तुमने वाहियात बातों में खो दिए। अनिता राणा विनयशील स्वर में बोला, सुनो, कोई बात है ऐसी जिसकी वजह से मुझे गोविंद पवनीकर नाम के उस आदमी के बारे में जानकारी चाहिए। तुम उसे बखूबी जानती हो और यह जानकारी मुझे मुहैया करा सकती हो। मैं मैं बहुत उम्मीद लेकर यहाँ तुम्हारे पास आया हूँ जानकारी हासिल करने के लिए। वह अर्थपूर्ण स्वर में बोली, न कि मुझे हासिल करने के लिए। इस वक्त तुम्हारे पास वक्त नहीं होता तो दोनों काम भी मुमकिन थे। झूठ जो आ रहा है उसे कहाँ से चलता कर दो, फिर सच झूठ सब अपने आप सामने आ जाएगा। नहीं नहीं, उसे चलता नहीं किया जा सकता। तो फिर इस वक्त मुझे जानकारी हासिल होने दो, तुम्हें हासिल करने के लिए मैं फिर आ जाऊंगा। चाहो तो एडवांस जमा कर लो। जानकारी का या मेरा? दोनों का। तुम्हारे पास बहुत पैसा है। नहीं, बहुत तो नहीं है। राणा को फिर उसकी आंखों में लालच की चमक दिखाई दी, लेकिन तुम्हारी जरूरत पूरी करने लायक तो है ही। विचारपूर्ण मुद्रा बनाए खामोश बैठी रही। राणा ने बड़े अर्थपूर्ण ढंग से पहले अपनी कलाई पर घड़ी की तरफ और फिर उसकी तरफ देखा। तुम अच्छे आदमी हो, अंत में वह कठिन स्वर में बोली, तुमने मुझे हजार रुपए दिए हैं, लेकिन उनके बदले में मेरे से कुछ हासिल नहीं किया। यह मेरे दस्तूर के खिलाफ है, इसलिए समझ लो कि उस रकम के बदले में तुमने अपनी मनमाफिक जानकारी हासिल की। वेरी गुड, राणा आशापूर्ण स्वर में बोला। पवनीकर बहुत खतरनाक आदमी है, उसकी बाबत में अपना मुंह नहीं फाड़ना चाहती। फिर कैसे बात बनेगी? बनेगी। मैं तुमसे एक सवाल पूछूंगी। तुमसे महज एक सवाल पूछने से मेरे पर यह इल्जाम नहीं आ सकता कि मैंने तुम्हें पवनीकर के बारे में कुछ बताया, लेकिन हो सकता है फिर भी तुम्हें कुछ मालूम हो जाए। क्या समझे? क्या सवाल पूछोगी तुम मुझसे? राणा उलझनपूर्ण स्वर में बोला। ब्लू फिल्मों का शौक रखते हो? कभी प्रोजेक्शन टीवी पर वीडियो पार्लर में बैठकर ब्लू फिल्म देखी है?
Asterisk asterisk asterisk. अभी शो खत्म होगा। राणा रश्मि से बोला, भीड़ बाहर निकल जाने के बाद वो आदमी भी प्रकट होगा। यह वीडियो पार्लर चलाता है। तुमने उसे गौर से देखना है और मुझे बताना है कि वह वही आदमी है कि नहीं जो कि तुमने फोर्ट की होम मेंटेनेंस कंपनी का प्रतिनिधि बना हमारी कोठी में घुसा बैठा देखा था। ओके। रश्मि ने सहमति में सिर हिलाया। पति द्वारा लाख समझाए जाने के बावजूद कि बात मामूली थी, वह भारी सस्पेंस में थी। वीडियो पार्लर के सामने वे दोनों कार में इस प्रकार बैठे थे कि कार का रश्मि की ओर वाला भाग वीडियो पार्लर के करीब था। राणा ड्राइविंग सीट पर बैठा था। शो खत्म हुआ। लोग बाहर निकलने लगे। मुझे डर लग रहा है, रश्मि एकाएक बोली। खाम खा मुझे डर लग रहा है। अरे, मैं जो साथ हूं। ये आप किन झमेलों में फंस गए हैं? फंस गए तो फंस गए, अब निकलना भी तो है। लेकिन यूं यहां। खामोश। उधर देखो। रश्मि ने वीडियो पार्लर के प्रवेश द्वार की तरफ देखा। भीड़ छंट चुकी थी और वहां उसी क्षण पवनीकर प्रकट हुआ था। उस आदमी को देखो, राणा तीखे स्वर में बोला, जो जीन और लंबी धारियों वाली टी शर्ट पहने हैं। क्या यही है वो? रश्मि तत्काल बोली। कौन? जो अपने आप को होम मेंटेनेंस कंपनी का आदमी बता रहा था और मेरे से पहले कोठी में घुसा बैठा था। पक्की बात? हाँ। ठीक से पहचाना है न? एकदम ठीक से पहचाना है। तभी विपरीत दिशा से एक ट्रक सड़क पर पहुंचा जिसकी हेड लाइट्स की तीखी रोशनी कार पर पड़ी। कार रोशनी से नहीं गई। पवनीकर की तवज्जो अनायास ही कार की तरफ चली गई। राणा ने हैरानी से उसका मुंह खुलते देखा। उसने हमें देख लिया है, राणा बोला। अब क्या होगा? रश्मि व्याकुल भाव से बोली। कुछ नहीं होगा, राणा अपनी ओर का कार का दरवाजा खोलता हुआ बोला, तुम कार लेकर चली जाओ। कहाँ चली जाऊं? घर। और कहाँ? और आप? मैं थोड़ी देर में आऊंगा। वह कार से बाहर निकल आया। लेकिन बहस मत करो, जाओ जल्दी।
रश्मि ड्राइविंग सीट पर सरक आई। उसने एक बार फिर व्याकुल भाव से अपने पति को देखा और फिर कार को स्टार्ट करके वहां से भगा दिया। नेत्र सिकोड़े पवनीकर दृष्टि से ओझल होती कार को देख रहा था। राणा उसके करीब पहुंचा। हल्लो, वह बोला। अपुन तुम्हारे को कहीं देखेला है? पवनीकर उसे घूरता हुआ बोला। हाँ, तुम दिन में पास्कल के बार में मेरे गले पड़ेला था। वो तीसरी बार थी। तीसरी बार? मतलब? यह क्विज प्रोग्राम छोड़ो और बताओ कि रुपया लेना है कि नहीं। कौन सा रुपया? लाख रुपया जो तुमने मांगा था। अपुन मांगेला था। हाँ सेठ, मेरे को तो तेरा भेजा फिरेला लगता है। फिर वही बात। कौन सी बात? तो तुम वो आदमी नहीं हो। कौन आदमी? ठीक है, मेरे से ही गलती हुई, सॉरी। और उसने वहां से चलने का उपक्रम किया। थांबा सेठ, थांबा, पवनीकर जल्दी से बोला। राणा ठिठका। अब क्या है? वह बोला। तू इधर कैसे पहुंचा? कौन बोला अपुन इधर होएगा? मैंने नागवानी से बात की थी, वो रुपया नहीं ले रहा था, मैं यहां आ गया। अब तुम भी रुपया नहीं ले रहे हो तो नागवानी तेरे को इधर मेरे पास आने को बोला। हाँ या न में जवाब देने की जगह राणा केवल मुस्कराया। साला अक्ल का अंधा, पवनीकर भुनभुनाया। कौन? मैं? अरे नहीं, तू नहीं सेठ। तो तू मेरे को कोई रोकड़ा देना मांगता है? अगर तुम सही आदमी हो तो। तुम्हारे को तो पूरा भरोसा मालूम होता है कि अपुन ही सही आदमी है। मैं तुम्हारी जुबानी सुनना चाहता हूं। राणा ने अपनी जेब से लंबा लिफाफा निकाला। यह लाख रुपया है। साफ बोलो, तुम ही वो शख्स हो या नहीं जिसे कि मैं यह रकम सौंपने को मजबूर हूं? पण पण वण कुछ नहीं, साफ बोलो। अच्छा बाप, तू ही जीता, अपुन ही वो आदमी है। अब रोकड़ा इधर मेरे हवाले कर। राणा ने लिफाफा वापस जेब में रख लिया। क्या मतलब? पवनीकर तत्काल बोला और उस पर झपटा।
राणा का भरपूर घूंसा उसके थोबड़े पर पड़ा। पवनीकर पीछे को लड़खड़ाया, लेकिन संतुलन कायम न रख पाया और धराशायी हो गया। फिर आंखों में खून लिए वह उठकर खड़ा हुआ। ठहर जा साले, वह बड़े हिंसक भाव से बोला। मैं गला फाड़कर पुलिस पुलिस चिल्लाने लगूंगा। राणा बोला। उस पर झपटने को तत्पर पवनीकर ठिठका। हाथ क्यों उठाएला था? फिर वह बोला, क्योंकि तुम नोटों का लिफाफा मेरे से छीन लेने की फिराक में थे। राणा बड़े इत्मीनान से बोला, जब तू खुद ही रोकड़ा मेरे को देने को मांगता है तो कु ऐसे नहीं। तू तुम तीन जने हो, मुझे यह भी मालूम होना चाहिए कि तीनों में लीडर तुम हो। मैं नहीं चाहता कि रुपया तुम अकेले हजम कर जाओ और मेरी जान बदस्तूर सांसद में फंसी रहे। ऐसा नहीं होएगा। मेरे को कैसे मालूम हो? तू बोल। मैं क्या बोलूं? यह तुम्हारी प्रॉब्लम है, तुम ही इसका हल निकालो। पवनीकर सोच में पड़ गया। वह अपने साथियों को उधर बुला सकता था, लेकिन वो बात गलत होती। तब बकरे को तीनों की शिनाख्त हो जाती। एक बात और, पवनीकर ने प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। मैं तुम्हारी बीस लाख रुपए की मांग पूरी नहीं कर सकता। इतना नकद रुपया न मेरे पास है न निकट भविष्य होगा। कुल जमा नकद रकम जो मैं तुम्हारे लिए मुहैया कर सकता हूं वो चार लाख बीस हजार रुपया है। झूठ मैं साबित कर सकता हूं। तुम मेरे खाते देख लो, जैसी चाहो चेकिंग कर लो। रात ग्यारह बजे मेरी फैक्ट्री की दूसरी शिफ्ट खत्म होती है। तुम कल वहां आ जाना। मैं तुम्हें यकीन दिला दूंगा कि इससे ज्यादा रुपया मेरे पास नहीं है। अरे तू इतना बड़ा सेठ, इतनी बड़ी फैक्ट्री का मालिक। फैक्ट्री और मशीनरी बैंक के कर्जे से बनती है, जिसकी बैंक को बड़ी बड़ी किश्तें अदा करनी पड़ती हैं। रुपए के बदले में मैं तुम्हें मशीन थोड़े ही थमा सकता हूं। एकाध मशीन बेच दे। नहीं बेच सकता। मशीनें बैंक के कर्जे से खरीदी जाती हैं और बैंक के पास गिरवी रहती हैं। कार, बीवी का जेवर नहीं बेच सकता। बीवी वजह पूछेगी। अगर मैंने को वजह ही बतानी है तो फिर मुझे ब्लैकमेल होने की क्या जरूरत है?
मेरे को विश्वास नहीं कि तू विश्वास हो जाएगा। कहा न कल रात फैक्ट्री आना। चाहो तो तीनों आना, चाहो तो साथ में किसी पढ़े लिखे आदमी को ले आना जो बैलेंस शीट वगैरह समझता हो। पवनीकर ने इनकार में सिर हिलाया। तो खुद आना। मैं तुम्हें यकीन दिलाकर भेजूंगा कि फिलहाल मैं चार लाख बीस हजार से ज्यादा बड़ी रकम का इंतजाम नहीं कर सकता। बाद में बाद आने में कम से कम छह महीने लगेंगे। पवनीकर खामोश रहा। ठीक है फिर, कल आ रहे हो न तुम? पवनीकर ने फिर इनकार में सिर हिलाया। क्यों? अपुन किसी लफड़े में फंसना नहीं मांगता। कोई लफड़ा नहीं होगा। मेरा इरादा किसी लफड़े का होता तो मैं क्या यहां अकेला आता? तुम्हारा वाइफ तुम्हारे साथ आयला था, वो महज इत्तफाक था। उसे कार चाहिए थी, वो लेकर चली गई। उसका अपना मारुति कार किधर गया? बिगड़ गया, वर्कशॉप में गया। पवनीकर फिर खामोश हो गया। अब मैं चलता हूं, तुम कल आना। वो लिफाफा इधर दो। वो भी कल। मेरा अंदाजा ही है कि तुम ही असल आदमी हो, अभी गारंटी नहीं हो गई है मुझे, लेकिन गुड नाइट। और राणा लंबे डग भरता हुआ वीडियो पार्लर से बाहर निकल गया। उल्लुओं की तरह पलकें झपकाता पवनीकर पीछे खड़ा रहा। वह हैरान था कि पूरी तरह से जकड़ा हुआ बकरा एकाएक इतना बेकाबू कैसे हो गया था कि उस पर सींग चलाने तक की हिम्मत कर बैठा था। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं ऑडियोबुक गोडाउन को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। Asterisk asterisk asterisk. अगले रोज दोपहर को वे तीनों अनिता के फ्लैट में थे। अनिता भीतर बेडरूम में सोई पड़ी थी और वे तीनों बाहर बैठक में बैठे थे। पिछली रात बकरे से हुई अपनी मुलाकात की दास्तान पवनीकर अपने दोनों साथियों को सुना चुका था। अब पवनीकर भुनभुनाया, पहले मेरे को ये मालूम होना मांगता है कि बकरा मेरे तक कैसे पहुंचा। कौन बोला कि अपुन उसे किधर मिलेगा? मैं नहीं बोला, नागवानी बोला, दसवीं बार कह रहा हूं, मैं नहीं बोला। वो तेरा नाम लिया।
मालूम? सिर्फ नाम लिया, साफ नहीं बोला कि तेरा पता उसे मैंने बताया। तू नहीं बोला? नहीं बोला साई, नहीं बोला। कसम है झूलेलाल की नहीं बोला। वो साला सेठ हमारे में झगड़ा कराने की फिराक में मालूम होता है, तभी वो यूं हमारे बीच शक का माहौल पैदा करने की कोशिश कर रहा है। अपना सिंधी भाई ठीक कहता है, नशे की तरंग में डूबता उतराता चेट्टियार बोला। पण पवनीकर झल्लाया, जब तू नहीं बोला, तू नहीं बोला तो कौन बोला? किसी ने उत्तर न दिया। अनिता। एकाएक पवनीकर बोला। चेट्टियार ने हड़बड़ाकर सिर उठाया। अनिता क्या वह बोला? कल जब बकरा पास्कल के बार में मेरे को घेर बैठा था तो अनिता उधर ही थी। तो क्या हुआ? अनिता बकरे को ऐसी बात नहीं बता सकती। क्यों नहीं बता सकती? क्योंकि वो मेरे से बाहर नहीं जा सकती। वो जानती है वो मेरे से बाहर जाएगी तो मैं उसका गला काट दूंगा। मेरे को उससे बात करना मांगता है कु। क्यों? मेरे को गारंटी मांगता है कि वो बकरे को मेरा पता नहीं बोला। अभी वो सोई पड़ी है, उसके उठने पर उससे बात होगी, लेकिन बात मैं करूंगा, तू नहीं। मेरे को कैसे मालूम होएगा कि वो क्या बोली? मैं बताऊंगा। तू झूठ बोल देगा उसकी खातिर। चेट्टियार ने ऐसी कहर भरी निगाहों से पवनीकर की तरफ देखा कि उसके शरीर में सिहरन दौड़ गई। और चेट्टियार बोला, और वो आज रात को ग्यारह बजे मरे को अपनी फैक्ट्री में आने को बोला। पवनीकर बोला, अकेले? चेट्टियार बोला, वो तो बोला चाहे हम तीनों आए। साई नागवानी बोला, वो उधर पुलिस को छुपा कर रखेगा, हम तीनों पकड़े जाएंगे, मैं अकेला उधर जाएंगा। पवनीकर बोला, वो तेरे को पकड़ लेंगे और फिर जबरदस्ती हमारे बारे में कुबुलवा लेंगे। वो ऐसी हिम्मत नहीं करेगा। वो मेरे को पकड़वाएगा को तो खुद फंसेगा। अपुन तुम्हारे को बोल के जाएगा कि अगर एक या दो घंटे में अपुन नहीं लौटता है तो तुम्हारे को उसको सीमा के मर्डर में फंसाने की कार्यवाही करना मांगता है।
तेरा उधर जाना क्यों जरूरी है? चेट्टियार बोला, फंसा हुआ वो है कि हम। वो बोलता है कि अपुन के उधर पहुंचने से ही उसको गारंटी होएगा कि अपुन सही आदमी है। लेकिन लॉकर वाला प्रोग्राम वो अब फेल हो गया है। वो अब मेरे को पहचान गया को है। वो नागवानी को पहचान गया है। वो रोज हमेरे सिर पर आ धमकने लगेगा तो तेरे को भी पहचान जाएगा। अपुन बोलता है, अब उससे सीधा डील करना जरूरी हो गया है। और तेरे ख्याल से चेट्टियार बोला, तुझे आज रात को वहां जाना चाहिए। क्या वांदा है? मालूम तो होएगा कि अपना बकरा क्या मांगता है। तू उसके साथ कोई अलग से खिचड़ी तो नहीं पका रहा? क्या? पवनीकर तिलमिलाकर बोला। मैं तेरे को एक सवाल पूछा, चेट्टियार अविचलित स्वर में बोला। तो मैं तेरे को जवाब में ये बोला कि मेरी जगह तू जा। चेट्टियार हड़बड़ाया। अच्छा है तू जाएगा तो उसे जो एक तीसरा आदमी रह गया है उसकी भी खबर हो जाएंगी। बरोबर। चेट्टियार खामोश रहा। या तू पवनीकर नागवानी से संबोधित हुआ। जाएगा। नागवानी ने व्याकुल भाव से चेट्टियार की तरफ देखा। अगर चेट्टियार कठिन स्वर में बोला, जाना जरूरी है तो तेरे को ही जाना चाहिए। मुझे वो अभी जानता नहीं और अपना सिंधी भाई एक बार भी अपनी जुबान से नहीं माना है कि यह हमारा साथी है। तू माना है इसलिए तेरे को ही जाना चाहिए। और तेरे को नागवानी बोला, उसी से यह भी पूछना चाहिए कि तेरे बारे में उसे कौन बोला। अगर वो बोले मैं बोला तो झूलेलाल सौ जूतों से मारना। ठीक है, पवनीकर उठ खड़ा हुआ, अब अपुन जाता है। कल तुम्हेरे को खबर करेगा कि क्या हुआ। फिर नागवानी भी उठ खड़ा हुआ। Asterisk asterisk asterisk. चेट्टियार ने निगाह भर कर बेडरूम में सोई पड़ी अनिता को देखा। उसके कपड़े अस्त व्यस्त थे, बाल बिखरे हुए थे, फिर भी वह निहायत खूबसूरत लग रही थी। नींद से उसे झिंझोड़ कर जगाया। क्या हुआ? अनिता हड़बड़ाए स्वर में बोली। अरे चार बज रहे हैं, क्या सारा दिन सोई रहेगी? मैं रात भर जागती रही थी। क्यों? हड्डियां तुड़ाती रही थी। मोटा बकरा मिल गया था।
हाँ। खूब मोटा। कितना मोटा? दो हज़ार का। क्या नाम था बकरे का? रणवीर राणा। वो कौन है? अनिता सकपकाई। तेरे को नहीं मालूम? नहीं। मालूम होता तो पूछती। वो सीमा का स्टेडी था। तेरे को मिल चुका है। अच्छा वो। मुझे उसका नाम नहीं मालूम था। वो रात को तेरे साथ था। नहीं। पोन्नू सत्यमासुलू। सच बोल। अरे बोला न नहीं। वह तो दिन में आया था। चार बजे के करीब। मुश्किल से दस मिनट ठहरा था। क्या चाहता था? वही जो सब चाहते हैं। लेकिन मैं पहले से बुक थी। मैं चलता कर दिया उसे। कहा क्या उसे? यही कि वो फिर कभी आए। मेरा मतलब है बताया क्या उसे? कुछ भी नहीं। क्या बताया था? आखिरी बार पूछ रहा हूँ। कहा न कुछ भी नहीं। वह अभी भी लेटी हुई थी। उसके सिर के नीचे जो तकिया था, चेट्टियार ने उसे एक झटके से खींच लिया। उसने वह तकिया उसके मुँह पर रखा और अपने दोनों हाथों से तकिए को दबाया। तुरंत सांस रुकने की वजह से अनिता छटपटाने लगी। उसने हाथ पांव पटकने आरंभ किए तो चेट्टियार उसकी छाती पर चढ़ गया और पूरी शक्ति से तकिया उसके मुँह के ऊपर दबोचे रहा। अनिता और ज़ोर से तड़फड़ाई। कुछ क्षण बाद जब उसका शरीर शिथिल पड़ने लगा तो टीआर ने किया एक ओर फेंक दिया और उससे परे हट गया। अनिता उठकर बैठ गई और झटकों में सांस लेने लगी। अब क्या कहती है? चेट्टियार क्रूर स्वर में बोला। मैंने उसे कुछ नहीं बताया, वह हांफती हुई बोली, बताने लायक मैं कुछ जानती तो होती। तू मुझे जानती है। तू मेरे दोस्तों को जानती है। मैंने कुछ नहीं बताया। उसने कुछ पूछा तो होगा। नहीं पूछा था। तो आया क्यों था? राइड मारने। मैं बोली मैं बुक थी। वो चला गया। वो सीमा का स्टेडी था। तेरे को मिल चुका है।
अच्छा वो। मुझे उसका नाम नहीं मालूम था। वो रात को तेरे साथ था। नहीं। पोनू सत्यमा सुलू। सच बोल। अरे, बोला न नहीं। वह तो दिन में आया था। चार बजे के करीब। मुश्किल से दस मिनट ठहरा था। क्या चाहता था? वही जो सब चाहते हैं। लेकिन मैं पहले से बुक थी। मैं चलता कर दिया उसे। कहा क्या उसे? यही कि वो फिर कभी आए। मेरा मतलब है बताया क्या उसे? कुछ भी नहीं। क्या बताया था? आखिरी बार पूछ रहा हूँ। कहा न कुछ भी नहीं। वह अभी भी लेटी हुई थी। उसके सिर के नीचे जो तकिया था, चेट्टियार ने उसे एक झटके से खींच लिया। उसने वह तकिया उसके मुँह पर रखा और अपने दोनों हाथों से तकिए को दबाया। तुरंत सांस रुकने की वजह से अनिता छटपटाने लगी। उसने हाथ पांव पटकने आरंभ किए तो चेट्टियार उसकी छाती पर चढ़ गया और पूरी शक्ति से तकिया उसके मुँह के ऊपर दबोचे रहा। अनिता और ज़ोर से तड़फड़ाई। कुछ क्षण बाद जब उसका शरीर शिथिल पड़ने लगा तो चेट्टियार ने किया एक ओर फेंक दिया और उससे परे हट गया। अनिता उठकर बैठ गई और झटकों में सांस लेने लगी। अब क्या कहती है? चेट्टियार क्रूर स्वर में बोला। मैंने उसे कुछ नहीं बताया, वह हांफती हुई बोली, बताने लायक मैं कुछ जानती तो होती। तू मुझे जानती है। तू मेरे दोस्तों को जानती है। मैंने कुछ नहीं बताया। उसने कुछ पूछा तो होगा। नहीं पूछा था। तो आया क्यों था? राइड मारने। मैं बोली, मैं बुक थी। वो चला गया। बस। बस। बास लाख का बकरा। चेट्टियार ने फिर तकिया उठ लिया। नहीं, तुरंत आतंक से अनिता के नेत्र फट पड़े, खबरदार। कोन्नू डुवेन। जान से मार डालूँगा। नहीं। सत्यमा सुलू। मैंने कुछ नहीं बताया। उसने पूछा ही नहीं। मेरा।
बकरा आने वाला था। मैंने उसे फिर आने को कहकर चलता कर दिया था। तू तू, मैंने जो सच है वो बोल दिया है। फिर भी मार डालना चाहता है तो मार डाल। मार डाल कमीने। वह रोने लगी, तेरे लिए मरी तो मैं पहले ही पड़ी हूँ। अब रही सही कसर भी पूरी कर दे, मार डाल मुझे। अनिता इस बार चेट्टियार नम्र स्वर में बोला, सच तू कुछ नहीं बोली। मेरा विश्वास कर कमीने। चेट्टियार ने तकिया हाथों से निकल जाने दिया और उसे अपनी बाहों में भर लिया। अनिता कसकर उससे लिपट गई। वह हौले हौले उसके कपोलों पर, होठों पर चुंबन अंकित करने लगा। सो जा सो जा मेरी जान, पोई थुंगू पोई थुंगू। वह उसके कान में फुसफुसाया, लेकिन पहले मेरी एक बात सुन ले। क्या? तूने उस आदमी से बात नहीं करनी। दोबारा उसे अपने पास भी नहीं फटकने देना। वो यहां आए तो दरवाजा तक नहीं खोलना। कहीं और मिले तो उसकी तरफ झांकना तक नहीं। ठीक ठीक। अनिता बुदबुदाई। शाबाश, अब समझ ले सब ठीक हो गया। Asterisk asterisk asterisk. निर्धारित समय पर पवनीकर चैम्बूर पहुंचा। उस घड़ी बकरे की फैक्ट्री में से दूसरी शिफ्ट के कर्मचारी बाहर निकल रहे थे। फैक्ट्री के फाटक से थोड़ा दूर खड़ा वह प्रतीक्षा करने लगा। कुछ क्षण बाद भीड़ छंटी तो वह फाटक की तरफ बढ़ा। वह करीब पहुंचा तो उसने बकरे को अधखुले फाटक पर खड़े पाया। आओ। राणा उसे देखकर बोला, मुझे बाद में सूझा था कि दरबान कहीं तुम्हें रोक न दे, इसलिए मैं यहां आ खड़ा हुआ था। अपुन के वास्ते। पवनीकर बोला, हाँ, तुम्हारे को गारंटी था अपुन के आने का। उम्मीद तो थी ही। आओ। राणा उसे अपने ऑफिस में ले आया। बैठो, वह बोला। पॉन्ट। पवनीकर झिझकता सा विशाल टेबल के सामने पड़ी कुर्सियों में से एक पर बैठ गया और संदिग्ध भाव से चारों तरफ देखने लगा। घबराओ नहीं, राणा आश्वासनपूर्ण स्वर में बोला, टाइम्स, यहां तुम्हारे और मेरे सिवाय कोई नहीं है। बढ़िया।
पवनीकर ने अनिश्चित भाव से उसकी तरफ देखा। कोल्ड ड्रिंक यही है, मैं पेश करता हूं। वह वहां से बाहर निकलकर रेखा वाले कमरे में पहुंचा जिसमें कि रेफ्रिजरेटर रखा था। उसने रेफ्रिजरेटर में से दो कैंपा कोला निकाले और उन्हें दो गिलासों में डाला। गिलासों को एक ट्रे पर रखकर उसने ट्रे उठाई और वापस अपने ऑफिस में पहुंचा। उसने एक गिलास पवनीकर के सामने रख दिया और एक खुद ले लिया। इसमें राणा बोला, विस्की डालना चाहो तो। नहीं। पवनीकर तत्काल बोला, नहीं, मर्जी तुम्हारी। अब यह देखो। राणा ने उसके सामने आंकड़ों से भरा एक लंबा कागज रखा। यह मेरे।